आदाब दोस्तों, मैं हूं Ghalib Kamal और आप मुझे यूट्यूब पे लाइव देख रहे हैं। I hope कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आज हमारा 286th live session है और I hope कि आपकी तरफ सब कुछ ठीक है और सब कुछ सही चल रहा है। अभी से इस वीडियो को लाइक कर दें, ये वन ऑन वन सेशन है, जिसने भी आना है वो आ जाए। मैं लिंक अभी से दे रहा हूँ, ठीक है। लिंक के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, आप आके मुझसे बात कर सकते हैं और आप अपने क्वेश्चंस रख सकते हैं, आप डिबेट कर सकते हैं। आए, अच्छे तरीके से बात करें। जिसने ऑपोजिट पॉइंट ऑफ व्यू भी रखना है वो भी ज़रूर आएँ, और बल्कि ज़्यादा उनको मैं welcome करता हूँ कि वो आएँ और बात करें। और आप लोग क्या कर सकते हैं, आके सारी बातचीत कर सकते हैं और अपने क्वेश्चंस को सिविल रखें। हम एथीज़म, फिलॉसफी, साइंस और बहुत सी और चीज़ों के ऊपर बात करते हैं यहाँ पे, और religion पे भी बात करते हैं, हम religion की हिस्ट्री पे भी बात करते हैं, हम लॉजिक पे भी बात करते हैं, हम हम और एवोल्यूशन एक हमारा बहुत बड़ा सब्जेक्ट है इस चैनल पे, हमेशा से रहा। आप लोग क्या कर सकते हैं, आप उस पर भी आके बात कर सकते हैं और आप सब लोगों को welcome है बात करने के लिए, ठीक है। हम आपसे बात करेंगे इस बारे में, जितनी भी बातें आप चाहेंगे करना उनके बारे में। और जो मकसद है वो ये है कि डायलॉग आगे बढ़े, चीज़ों को आगे बढ़ाया जाए। सबसे पहले आप लोग लाइक करते जाएं, सोशल मीडिया पर शेयर कर दें। सो, आप इस चैनल की जो सबसे बड़ी हेल्प कर सकते हैं वो हमेशा यही कर सकते हैं कि लाइक करें, सोशल मीडिया पे शेयर कर दें। और सोशल मीडिया पे शेयर करने के साथ साथ आप क्या कर सकते हैं, आप इस चैनल को सपोर्ट भी कर सकते हैं। सपोर्ट के कुछ तरीके मौजूद हैं, जिनमें एक तो है जी आपके पास, हाँ जी, तो एक तो आप पेपॉल के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा आप जो है बाय मी अ कॉफ़ी के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं, और तीसरा आप Patreon के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं। इन सब के लिंक्स जो हैं वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। और आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे मैं डाल भी रहा हूँ, पेपॉल का डाल दिया और बाय मी अ कॉफ़ी का भी मैं यहाँ पे लिंक डाल देता हूँ। जिसने भी सपोर्ट करना हो वो इन लिंक्स पर क्लिक करके इनके थ्रू भी कर सकता है, Superchats वगैरह के थ्रू भी आप सपोर्ट कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, बात करते हैं। अच्छा जी, तो पहले कॉलर आए हैं Ex-Tunni, इनसे बात करते हैं। हेलो, हेलो, मैं ठीक हूँ भाई, आप कैसे हो?
कैसे गालिब भाई? बस ठीक ठाक है गालिब, आपने तो सुना ही होगी एक न्यूज़ लेटेस्ट की जो Sadhguru है ना इंडिया का, जो लोगों को Spirituality Spirituality का मंजन खिलाता है पिलाता है, वो खुद ब्रेन surgery से अब रिकवर हुआ।
हाँ,
अब कहाँ गई उसकी साइंस, सॉरी उसकी Spirituality जो साइंस को दुत्कारता था।
और पूरी दुनिया में कहता है कि Ayurveda करो, अब Ayurveda किधर गई है भाई? Ayurveda क्यों नहीं बचा रही Sadhguru को?
<laughs> हाँ हाँ।
ठीक है, खुद जो है वो जाके इलाज कराता है, ठीक है, खुद जाके इलाज कराता है अमेरिका, उसका अमेरिका में हुआ है ना ऑपरेशन।
है ना?
सही बात है, हाँ, अमेरिका में।
खुद अमेरिका से कराता है ऑपरेशन और लोगों को कहता है कि जी आप जो हैं वो Ayurveda से इलाज कराएँ। तो अब बात तो ये है ना कि फिर हमें
सर गोरे कितने जाहिल है सर। सर वैसे एक बात है, गोरे कितने जाहिल है, मैं जब छोटा था ना तो मैं उनको सुपीरियर समझता था। मतलब सभी जाहिल नहीं है, लेकिन गोरा होना मतलब कोई इंटेलेक्चुअल बात नहीं होती।
हाँ।
वो भी बहुत जाहिल लोग हैं जो इस्लाम कबूल करते हैं, वेस्ट में हिंदुइज़्म कबूल करते हैं, Ayurveda ये गोबर और टुन्निज़्म और अला फला-फला। तो ये मतलब बिल्कुल अ, गलत बात है कि गोरा आदमी भी होशियार होता है। गोरे भी उतने ही जाहिल होते हैं, है ना?
हाँ।
जितना हमारे लोग जाहिल होते हैं।
एग्ज़ैक्टली, एग्ज़ैक्टली, एग्ज़ैक्टली हर देखें आप क्या समझते हैं कि क्रिश्चियन राइट विंग के गोरे जो हैं वो बड़े एनलाइटेंड हैं? नहीं एनलाइटेंड। ट्रंप के फॉलोअर्स अमेरिका में क्या बड़े एनलाइटेंड हैं? नहीं है ना यार, हमें पता है इस बात का। ठीक है, वो भी उतने ही जाहिल हैं जितने हिंदुत्व के फॉलोअर्स हैं या जितने हमारे यहाँ यूथी हैं या फिर तहरीक लब्बैक के फॉलोअर हैं। आपको पता है यहाँ पे अमेरिका में भी जिहादी तंजीमें बनी हुई हैं भाई, जो कहते हैं हम जीसस के नाइट्स हैं, जब हम भी तलवार उठाएँगे हम लड़ेंगे। ऐसी तंजीमें भी बनी हुई हैं अमेरिका के अंदर, ठीक है?
सही बात है।
अब ज़ाहिर बात है कि दुनिया को इस्लामी जिहाद का तो पता है, मगर क्रिश्चियन जिहाद का नहीं पता। क्रिश्चियन जिहाद किसी और तरह करते हैं, ठीक है? क्रिश्चियंस जो है ना वो देखें जैसे सऊदी अरब वाले खुद नहीं ना लड़ते, इस तरह क्रिश्चियंस को भी खुद लड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के थ्रू, पैसों के थ्रू दुनिया में बदअमनी फैलाते हैं। ठीक है? तो हर किसी का तरीका वारदात सेम नहीं होता।
सर तो एक बात है ये ये Spirituality का बहुत बड़ा फ्रॉड है सर, आप क्या मानते हो इस Spirituality क्या होता है ये बकवास मतलब मैं मैं तो कभी रियलाइज़ नहीं किया ज़िंदगी में कि फ्रॉड है बिल्कुल ये।
Spirituality फ्रॉड ही है। एक बात याद रखें कि Spirituality जो है ना वो सारे मज़हबों की माँ है। जो फ्रॉडिये हैं ना उनकी माँ Spirituality है।
हाँ।
तो Spirituality अगर Spirituality ना होती तो मज़हब ना होते। लोग कहते हैं नहीं, नहीं मैं I am not religious but I am spiritual. ये सबसे बड़ा फ्रॉड है, ठीक है? क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि Spirituality से ही तो religion निकले हैं। ठीक है? Spirituality ही वो गलतफ़हमी थी।
सर वैसे बड़ा मज़ा आता है सर।
हाँ जी।
सर Sadhguru को एक्सपोज़ होते देख बड़ा मज़ा आया सर हमें, बहुत मज़ा आया। अब तो भक्तों को मुँह पे एक चमाटे चपाट है, कुछ नहीं है।
हाँ, देखिए ना आप वो वो जाके अमेरिका में अपने ऑपरेशन करा रहा है।
हाँ।
वो कह रहा है कि ओ हो हो! ठीक है?
और सर इससे इससे क्रिश्चियन राइट विंग भी इससे क्रिश्चियन राइट विंग भी एक्सपोज़ हुए क्यों?
ये बात है।
क्योंकि क्रिश्चियन राइट विंग भी उसको सपोर्ट करते थे अ, Sadhguru को, जी Sadhguru आए हैं, Ayurveda, Spirituality और आला और फला। जाओ अब डूब मरो अपने साइंस में।
चलें ठीक है, और क्या बात करेंगे आप?
सर ये सैम हैरिस आखिरी सवाल है बस, आखिरी सवाल है। ये जो सैम हैरिस है, मैंने सुना है कि I don't know whether I am right और नॉ अ, रॉन्ग लेकिन किसी ने कहा था मुझे कि सैम हैरिस तो है इंटेलेक्चुअल लेकिन वो भी थोड़ा स्पिरिचुअल है। क्या ये बात में सच्चाई है?
अ, सैम हैरिस ऐसी बातें कर देता है ना जिसको फिर रिलिजियस डॉगमैटिक लोग पकड़ लेते हैं।
ठीक है, वो ये गलती बड़ी देर से कर रहा है या जानबूझ के कर रहा है क्योंकि वो ये करता रहता है ना।
सर उसकी किताब है।
वो बार-बार ऐसी बातें करता है जो कि जिनको ये पकड़ लेते हैं, ठीक है?
हम्म।
और ये
सर उसकी किताब है एक how science can determine your value sorry your life कुछ तो है इसे वो मैंने पढ़ी है आधी।
हुँ।
कुछ इतना सेटिस्फेक्शन नहीं है उसकी किताब को पढ़कर मुझे।
मैंने सैम हैरिस की सिर्फ़ 1 किताब पढ़ी हुई है या 2 पढ़ी हुई है, मुझे सही अब याद नहीं है, मैंने उसकी 2 किताबें या 1 ही पढ़ी हुई है, ठीक है।
उसकी एक किताब है ना माजिद नवाज़ के साथ Islam and the future of tolerance.
मैंने उससे ज़्यादा नहीं। हाँ, नहीं मैंने नहीं पढ़ी। ठीक है।
चलो गालिब भाई ठीक है, बहुत-बहुत शुक्रिया आपके सवालों का।
चलें सही है।
हाँ, हाँ।
चलें ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया आने के लिए।
अपना ख़्याल रखिए।
आप भी अपना ख़्याल रखें। चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया Ex-Tunni. अच्छा जी, या तुम कह रहे हैं गालिब तू फेक क्रिश्चियन। ओ यार मैं क्रिश्चियन मैंने किधर तुम्हें कहा कि मैं क्रिश्चियन हूँ? बेवकूफ़ आदमी। तो आप क्या करें, आपको अपने कानों का इलाज कराएँ। भाई I am not a Christian मैं कभी क्रिश्चियन था, ठीक है? मैं क्रिश्चियन नहीं हूँ। और दूसरी बात है कि मसला ये है कि भाई क्रिश्चियनिटी में भी उतना ही डॉगमा है ना जितना इस्लाम में है। सेकुलर ह्यूमनिस्ट ने कहा solar eclipse coming on coming up on April 8, how did Prophet Muhammad view eclipses? यार रसूल अल्लाह तो eclipse से बड़ा डर जाते थे, ठीक है? और सुना है कि एक दिन eclipse हुआ तो रसूल अल्लाह डर गए और फिर जाके मस्जिद में नमाज़ पढ़ाई, ठीक है? वो कुछ हदीसों में उसका ज़िक्र आता है। कई जगहों पे लिखा है कि डरे, कई जगह पे लिख, नहीं लिखा कि डरे, ठीक है? कई जगहों पे ये सिर्फ लिखा कि नमाज़ पढ़ाई, कई जगहों पे लिखा कि वो डर गए बड़ा जी, ठीक है? तो ये बात है। और ये बात याद रखेंगे, पुरानी तमाम सिविलाइजेशंस में ही सूरज ग्रहण को बड़ा बुरा समझा जाता था, ठीक है? हाँ, चलो ठीक, थैंक यू। आगे हम चलते हैं भाई, हम बात करते हैं Saim Ali से। हेलो। हेलो, वालेकुम सलाम।
अस्सलाम वालेकुम जी।
क्या हाल है, कैसे हैं आप?
जी ठीक, बिल्कुल खैरियत से। आप कैसे हैं गालिब भाई? ठीक हैं?
मैं ठीक हूँ। हाँ जी, क्या बात करेंगे?
आपको सर तीन चार साल से सुन रहा हूँ, बड़ा एजुकेट किया आपने, बहुत अच्छा लगा, मेरी जान छुड़ा दी आपने मज़ाहिब से।
बहुत शुक्रिया। हम्म।
आपका फ़ैन हूँ, आपको आ, बहुत प्यार करता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करने के लिए आपको कॉल की है, पहली बात ये।
हम्म।
और आ, फिर भी इसके बाद आ, मैं फंसा हुआ हूँ। मुझे लगता है कि मज़ाहिब से तो चलो जान छूट गई है, वो तो कंफर्म हो गया, I am sure कि ये सब फेक है, ये बकवासियत है सारी। लेकिन फिर भी ना कहीं ना कहीं मैं फंसा रहता हूँ अपने एहसासात आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि मुझे लगता है कि कोई ना कोई कोई कुछ है जिसने जो पीछे ये सारा कुछ ये चला रहा है या फिर उसने बनाया है, बेशक वो इससे ला ताल्लुक हो गया है, कोई कोई सुपर इंटेलिजेंस कुछ है, ऐसा लगता है।
हम्म।
बस बस मैं यही कहना चाहता हूँ, आप इस पे बात कीजिए प्लीज़।
देखें, इंसान को ना बहुत सी चीज़ें लगती हैं, कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है।
जी, जी।
जब हम छोटे थे तो हमें लगता था कि बिस्तर के नीचे पता नहीं कोई जिन छुपा हुआ है। लिटरली बच्चा जो है रात को अंधेरे में बिस्तर के नीचे देखने से बहुत डरता है, क्योंकि उसे पता होता है पलंग के नीचे अंधेरा है तो अंधेरे से बच्चा डरता है।
हुँ, हुँ। जी, जी।
ठीक है।
जी, जी।
तो हम भी समझते थे कि बिस्तर के नीचे या पलंग के नीचे कुछ है, बेड के नीचे कुछ है, डरते थे हम, ठीक है।
हुँ, हुँ।
अगर रात को अकेले उठे और बाथरूम में भी आप माँ के बगैर नहीं जा सकते, आपको माँ को जगाना पड़ता है कि वो मैंने टॉयलेट जाना है, माँ को बच्चे रात को 10 दफ़ा जगाते हैं। ठीक है? और वो उन्हें टॉयलेट रात को लेके जाती है, ठीक है?
जी, जी।
तो अब मसला ये है कि वो बातें भी तो सारी ऐसी थी ना कि हमें लगता था।
जी, जी। हाँ जी।
तो ये बात याद रखें कि कुछ ख़ौफ़ ऐसे थे जो आपके बचपन में जब आप बड़े हुए, आपका ब्रेन रैशनलाइज़ हुआ, उसने अपनी रैशनल जर्नी तय की, तो क्या हुआ उसके बाद वो फ़ियर्स खत्म हो गए। मगर कुछ ऐसे हैं जो कि अभी भी मौजूद रह रह जाते हैं।
जी, जी।
कैसे वो मौजूद रहते हैं? क्योंकि वो आपके दिमाग में इतने बचपन से तो डाल दिए गए थे।
जी, जी, बिल्कुल।
मगर आप उनका कुछ कर नहीं सके, ठीक है?
हुँ, हुँ।
इसलिए कि आगे पूरी सोसाइटी की कंडीशनिंग ऐसी है कि वो सब उन चीज़ों में मानते हैं। तो जो खुदा का कॉन्सेप्ट है ना, हर बच्चे को ये याद होता है कि वो कभी ना कभी माँ-बाप से ऐसे सवाल करता है।
हुँ, हुँ। जी, जी।
जैसे एक बड़ा कॉमन सवाल है जिसे आज लोग बड़ा Rational क्वेश्चन समझते हैं, जिसे लोग समझते हैं कि ओह!
हुँ, हुँ।
ये तो हमने हमें जब समझ आई हमने उसके बाद पूछा, मगर हर इंसान इसको याद करे। तो उसने कभी ना कभी अपने माँ-बाप से ये पूछा होता है।
हुँ, हुँ।
जैसे मुझे तो अच्छे तरीके से याद है कि मैंने अपनी माँ से पूछा हुआ है। माँ से पूछा कि सब कुछ किसने बनाया या माँ ने बताया सब कुछ खुदा ने बनाया।
हुँ।
तो ये सवाल मुझे खुद याद है।
हुँ, हुँ।
कि मैंने माँ से अपनी से पूछा हुआ है कि भाई खुदा को किसने बनाया? तो माँ आगे से कहती है जी नहीं किसी किसी ने नहीं खुदा को बनाया, खुदा खुद ही बन गया।
हुँ।
ठीक है, तो बच्चा जो है वो सोचता है कि अच्छा खुदा को किसने बनाया?
हुँ।
र उसका क्वेश्चन Rational और वैलिड है। मगर मसला ये है कि उस बच्चे को जवाब आगे से ऐसा दिया जाता है कि जिसका मतलब होता है कि अब तुमने ये सवाल नहीं पूछना।
जी, जी।
तो वहाँ से क्या होता है कि ये सवाल जब निकल जाता है ना आपकी उससे मेमोरी से या इक इवन कि आपकी मेमोरी में हो भी, तो आप उसे शन करना शुरू कर देते हैं।
हुँ, हुँ। जी, जी।
तो फिर क्या होता है जी
हुँ, हुँ।
वो सवाल जो है फिर वो क्या करता है, वो चलता रहता है आगे, ठीक है? तो बात सिर्फ़ इतनी सी है।
हुँ, हुँ।
सही है?
हुँ, हुँ।
हाँ।
ओके। ये मतलब बचपन की वो बातें हैं सारी जो अभी दिमाग से नहीं निकली।
हाँ।
ख़ैर मैं मैंने तो काफ़ी सफ़र तय किया है, मैं तो प्योर Okay, okay, I can understand.
हाँ जी, तो ये हमारी कंडीशनिंग है ये।
मैं तो अ, बहुत कट्टर
और फिर पूरी ज़िंदगी आपको ये दलीलें दी जाती हैं। आप किसी के पास बैठेंगे तो हर कोई आपको दलीलें देगा, ओह! दुनिया में कितनी खूबसूरती है, खूबसूरती खुद से कैसे आ सकती है? मसला ये है कि दुनिया की खूबसूरती और आपका दिमाग एक साथ इवॉल्व हुए हैं।
हुँ, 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 बिल्कुल।
ठीक है?
हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल, वो तो है। एवोल्यूशन तो जारी है, वो तो हो रही है हर चीज़ में।
ये दोनों एक दूसरे के साथ एडजस्टेड हैं, इसलिए चीज़ें आपको खूबसूरत लगती हैं।
हुँ।
खूबसूरती क्या है असल में? खूबसूरती आपको ये दिखाती है कि कौन-सी चीज़ की आपके बा- आपके लिए सर्वाइवल वैल्यू है, बस।
जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ।
ठीक है?
सही।
फूल खिले हुए हर तरफ लोगों को क्यों अच्छे लगते हैं, जंगली फूल भी खिले हों? क्योंकि फूल इस बात की निशानी है कि आपका जो इकोसिस्टम है, आपके आस-पास की एनवायरनमेंट है, वो हेल्दी है।
जी, जी, बिल्कुल।
उस एनवायरनमेंट के अंदर कीड़े-मकोड़े ज़्यादा होंगे, परिंदे ज़्यादा होंगे, फिर वो जानवर ज़्यादा होंगे जिनको आप अपनी खुराक बना सकते हैं।
हुँ, हुँ।
इसलिए फूल खिले हरियाली आपको अच्छी लगती है।
हुँ, हुँ, हुँ।
बंजर ज़मीन इंसान को इसलिए अच्छी नहीं लगती, क्योंकि उसमें उसकी खुराक का सामान बहुत कम है, इस वजह से।
हुँ। हुँ, हुँ।
ठीक है?
ओके, ओके।
ये बात है।
चलिए, ख़ैर मैंने काफ़ी काफ़ी सफ़र तय किया मैंने।
सही हो गया?
बस 1 सेकंड में बात करके बस ख़त्म करता हूँ। आपने लंबा सेशन करना होगा। मैंने अ, प्योर कट्टर शिया मज़हबी घराने में आँख खोली। मेरे अभी भी घर वाले सारे शिया हैं, कट्टर।
हुँ, हुँ।
फिर उसके बाद मैं देवबंदियों के साथ जाता रहा। अ, चिल्ले लगाए, अशरे लगाए, तबलीगी जमात के साथ। उसके बाद फिर करते-करते इंजीनियर साहब की तरफ आए, उनको सुना। फिर ऐसे ही एक दिन घूमते-घुमाते अ, हारिस भाई को सुना, आपको सुना और फिर now thanks to you uh, thanks to science के जान छूट गई इस बला से जान छूटी।
जान छूट गई, अच्छा है ना? <chuckles> अब आप कम से कम आपको कोई बेवकूफ़ तो नहीं बना सकता ना, जैसे मज़हबी लोगों को लोग बनाते हैं।
हाँ जी।
ठीक है, जैसे अभी Sadhguru की बात हो रही थी।
हाँ जी, बिल्कुल, अब वो हाँ जी, हाँ जी।
हाँ।
अब इमोशनली तो कोई चीज़ भी ऐसे ऐसा नहीं कर सकती वो, जैसे पहले होता था।
हाँ।
ख़ैर अभी हँसी भी आती है इन लोगों की हरकतें देख के और ख़ैर, आपका शुक्रिया।
हाँ।
आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लोगों को एजुकेट करते हैं। आप सलामत रहें, खुश रहें और एजुकेट करते रहें।
चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया।
ओके, Okay, thank you ji.
Thank you. अच्छा जी, तो लिंक यार मैं दोबारा दे रहा हूँ, लिंक स्टूडियो में जगह है, आप आ जाएँ और यहाँ पे कोई Rational के नाम से 1 सेकंड ठहरें ज़रा देख लेते हैं। Marconi साहब से पहले बात कर लेते हैं, इसके बाद Rational से करेंगे, Rational आपने जाना नहीं है कहीं। हेलो।
जी अ, आदाब अर्ज़ है, कैसे हैं? मेरी आवाज़ ठीक आ रही है?
हाँ, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
जी, जी, बहुत बेहतर। काफ़ी अरसे के बाद आपसे <laughs> बात हो रही है।
हाँ जी, हाँ जी। मुझे लगता है कि शायद 6-7 माह हो गए हैं।
तो बस जी, जी। मैंने कहा आपसे सलाम दुआ कर लें। तो बात ये है कि वाकई वैसे बड़ा टाइम लगा इसको बात को समझने के लिए।
हाँ, हाँ।
शुरू शुरू में तो मैं बड़ा एक रिएक्शन पैदा होता था। ज़ाहिर है कि आप बचपन से जिन ख़यालात में आपकी डेवलपमेंट हुई और जिसमें आप पले बड़े तीस, चालीस, पचास, साठ साल तक रहे, उसको डिलीट करना जो है वो इतना आसान नहीं होता। लेकिन मैं महसूस करता हूँ कि ये फालतू चीज़ें और इलॉजिकल बातें ज़हन से निकाल दी। जैसे किसी कंप्यूटर से कुछ एक्स्ट्रा उसकी जो प्रो प्रोग्राम्स होते हैं, जो उसमें मेमोरीज ऑक्यूपाई की होती है, वो कभी कभी उनको सारी फालतू चीज़ें निकाल दें, डिलीट कर दें ना, तो उसकी स्पीड भी तेज़ हो जाती है, उसकी फंक्शनैलिटी भी बेहतर हो जाती है। तो मैं समझता हूँ कि ये मज़ाहिब इतने ज़्यादा हमारे ज़हन में घुसे होते हैं कि वो जो लॉजिकल लाइफ है, जो रियलिटी है, उसको बड़ी थोड़ी स्पेस मिलती है ब्रेन में। तो बड़ा मैं वैसे रिलैक्स फील कर रहा हूँ, हर चीज़ क्रिस्टल क्लियर अब सामने नज़र आती है। अच्छा, लोग ये समझते हैं कि जो इस तरह बिलीव नहीं करते या कोई मज़हब को नहीं मानते, वो शायद अगर कोई खुदा है या कोई बनाने वाला है, वो शायद उसके खिलाफ है। हालांकि ऐसी बात नहीं है। अगर कोई है ऊपर और उसने पैदा किया है ये सारा कुछ, तो ठीक है, वो उसने अपने आप को वो अपने सामने नहीं लेकर आया इंसानों के, वो जब आ जाएगा सामने तो उसको ठीक है, तब मान लेंगे भाई ये है। तो मैं समझता हूँ कि बड़ा बंदा रिलैक्स हो जाता है मज़ाहिब से निकल के, ये तो मैंने महसूस किया है। और उसके अंदर जो गुस्सा, लड़ाई और अ, ऐसे ही बात बात पर गुस्से हो जाना और ऐसे ही बातें होनी, ये, ये वाकई वैसे बड़ा क्रिस्टल क्लियर, बड़ा रिलैक्स फील कर रहा हूँ। और यकीन करें हर चीज़ बड़ी अब लॉजिकल नज़र आती है, बड़ी क्रिस्टल क्लियर नज़र आती है। मैं देखता हूँ जो लोग कौमें मेहनत करती हैं, काम करती हैं, दिन रात रिसर्च करती हैं, वो तरक्की करती हैं। जो नहीं करती, अब मज़हब में रह कर ये था जी अल्लाह ताला वो मदद करेंगे, वो आएंगे, फरिश्ते उतरेंगे और वो वो, वो भी मदद करेंगे, बस दुआएं मांग लें और आपके सारे काम हो जाएंगे। ये ऐसे तो नहीं होता कि दुआएं मांगें और आपके सारे काम हो जाएं, तो काम के लिए तो काम करना पड़ेगा। तो ये मैं कुछ बातचीत करना चाहता था। वैसे मेरा एक सवाल भी है आपसे गालिब भाई, ये बताएं कि ये ये इतने सालों पहले जो मजहबी किताबें लिखी गई, वैसे इनके लिखने वाले उनकी थोड़ी उनको थोड़ा अप्रिशिएट करना पड़ता है कि उन्होंने किस तरीके से।
हाँ जी।
यानी इंसानी नफ्सियात को समझा कि इंसान हमेशा ज़िंदा रहना चाहता है, वो मरना नहीं चाहता। उसकी साइकोलॉजी को सामने रखते हुए जन्नत का तसव्वुर दिया और फिर जो लोग ज़ुल्म करते हैं या ज़्यादती करते हैं उनके लिए दोज़ख का तसव्वुर दिया। यानी वो लिखने वालों ने भी, मज़हब बनाने वालों ने भी इंसानी साइकोलॉजी को बड़ा इस्तेमाल किया और उसकी वो सारी ख्वाहिशात उसमें पूरी कर दी मज़हब के अंदर जो उनको वैसे नज़र नहीं आती। तो इस बारे में अगर आप कुछ कहना चाहें।
देखें असल में जिन्होंने किताबें लिखी हैं ना, आप उनके बारे में ये नहीं कह सकते कि उन्होंने ये नज़रियात ईजाद किए थे। नज़रियात ईजाद करने वाले दूसरे थे और नज़रियात I think कि किसी एक शख्स ने ईजाद भी नहीं किए। Afterlife का नज़रिया ये तो हम बड़ी अच्छे तरीके से जानते हैं, ये तो शायद पिछले पचास हज़ार साल पहले भी इंसान इसको मान रहा था। ठीक है? तो Afterlife का नज़रिया तो हमें उन कब्रों से मिल जाता है जो आज से पचास हज़ार साल पहले, चालीस हज़ार साल पहले, तीस हज़ार साल पहले, इवन के एक लाख साल पहले भी लोगों ने बनाई हैं, जिनके अंदर लोगों ने मुर्दों के साथ उनकी चीज़ें दफन की हैं, जिससे ये समझ में आता है कि ये अगली ज़िंदगी के लिए इनके साथ सामान रख रहे हैं, ये अगली ज़िंदगी में अपने साथ रख रहे हैं। Afterlife का नज़रिया तो तब से इंसान से साथ चला आ रहा है, क्योंकि देखें मज़हब एक बहुत बड़ी रीज़न है मौत से लड़ने की पुराने ज़माने में, मौत के खौफ से लड़ने की।
जी हाँ, जी।
मौत से तो ज़ाहिर बात लड़ाई नहीं हो सकती। तो मौत का खौफ क्या है असल में? कि इंसान जो है ना, देखें एक जानवर है ना, जब उसका कोई साथी मर जाता है, तो जानवर उसके ऊपर बहुत देर अफ़सोस नहीं करते। जानवर शेर के साथ दूसरा शेर मर जाए तो वो बस चंद दे देर उसकी लाश देखता है, वो उसे शायद जगाने की कोशिश करे, उसके बाद वो आगे चल पड़ता है। शायद समझ उनको भी होती है कि अब इसने नहीं उठना, ठीक है? मगर प्रॉब्लम यह है कि जब एक स्पीशीज़, एक कॉग्निटिव स्पीशीज़ के तौर पे इवॉल्व करता है, जैसे कि इंसान है, बंदर हैं, बहुत सी किस्म के, हाथी हैं, ठीक है, डॉल्फिन्स हैं और बहुत से व्हेल्स हैं, जानदार हैं जो कि इस तरह से फिर इवॉल्व कर गए हैं, जिनके अंदर समझ है। तो जैसे-जैसे शऊर की सीढ़ियाँ या कॉन्शियसनेस की सीढ़ियाँ जानदार तय करते रहे, सेल्फ अवेयर हुए, सेल्फ अवेयर होने के बाद वो उनको ये अवेयरनेस आई कि दूसरा साथी हमारा जो है वो भी मौजूद है। तो वहाँ से फिर ये बात शुरू होती है कि जहाँ पे उनको ये समझ आती है कि ये साथी हमारा मर गया और ये अब कभी वापस नहीं आएगा। और ह्यूमन स्पीशीज़ या निएंडरथल स्पीशीज़ या हमारे आसपास जो दूसरे होमिनिड स्पीशीज़ थे, उनमें ना सिर्फ थ्योरी ऑफ माइंड थी कि हम ये समझते हैं कि हम एग्जिस्ट करते हैं और हमारा एक वजूद है और हमारी एक ज़ात है, ठीक है? मगर हम ये भी जानते हैं कि हमारे साथ-साथ दूसरे लोगों की भी एक ज़ात है, वो भी बहुत सी चीज़ें समझते हैं, वो हमारी ज़िंदगी में कंट्रीब्यूट करते हैं, उनकी एक वैल्यू है। और हम ये बात याद रखिएगा कि इंसान अपने मरने से ज़्यादा ना अपने आसपास के लोगों से मर के मरने से डरता है।
ठीक है? कि मैं अकेला कैसे रहूँगा, मैं कैसे सर्वाइव करूँगा, ठीक है? वो इंसान जिसकी मेरी ज़िंदगी में इतनी वैल्यू है अगर वो ना हुआ, तो मैं कैसे सर्वाइव करूँगा? तो मौत एक ऐसी चीज़ है और फिर इंसान ये मानना नहीं चाहता कि जो मर गया उससे मैंने अब दोबारा कभी नहीं मिलना।
जी, जी।
ठीक है? इंसान ये सोचता है कि हाँ और दूसरी बात है कि पुराना इंसान तो उस बेचारे को तो पता ही नहीं था ना असल में, ठीक है?
जी।
ये मसला है। तो अब जो मेन चीज़ है वो क्या है कि इंसान ने मौत से लड़ने का एक मैकेनिज़्म बनाया Afterlife की शक्ल में। और मौत से से ये जो इंसान का नज़रियाती इख्तिलाफ़ है कि तू अटल नहीं हो सकती, ये है झूठा है।
जी।
मगर मसला ये है कि मज़हब की बुनियाद में भी यही पड़ा हुआ है। ये मत समझें कि वो मज़हब जो आज जुम्मा-जुम्मा 8 दिन हुए हैं, पैदा हुए हैं, वो हमें ये बता सकते हैं कि ये जो मौत के खिलाफ हमारा फ़लसफ़ा है, जो कि झूठा ही सही, मगर जो फ़लसफ़ा है हमारा मौत के खिलाफ वो कुछ वैल्यू नहीं रखता। वो मौत के खिलाफ जो फ़लसफ़ा है उसने पुराने इंसानों को लड़ने में बहुत मदद दी। मगर मसला ये है कि ये बात ये है कि झूठ चाहे जैसा भी हो, जितना भी खुशनुमा हो, जैसा भी हो, अल्टीमेटली वो नुकसानदेह होता है। ये बात आज हम समझ गए हैं। पुराना इंसान क्योंकि अपनी ज़िंदगी में पाए जाने वाले मुख्तलिफ मसाइल के असल हल नहीं पेश कर सकता था, तो वो इमेजिनरी हल पेश करता था। कई बार आपके पास जब अपने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता, तो आप इमेजिन कर लें कि सॉल्यूशन है, तो तब भी वो आपको कुछ हद तक हेल्प करता है, ठीक है? तो Afterlife जो है हमारे जवाब की वजह से आया। ठीक है? या हमारे ख्वाब की वजह से आया। और मरे हुए रिश्तेदार ख्वाब में आते हैं, वो हम बात हमेशा करते रहते हैं पहले भी, तो हमें लगता है कि यार वो ज़िंदा है कहीं।
हुँ।
ख्वाबों की बहुत बड़ी रीज़न है, ठीक है? समझ गए? ये बात।
बि- बिल्कुल सही, बिल्कुल सही फरमाया आपने। और इसमें मज़ाहिब पर यकीन करने का वो बुनियादी जो आपने बात की कि मौत का ख़ौफ़ जो है ना, ये इंसानों को ज़्यादा अ, वो इस तरफ माइल हो जाते हैं, मज़हब की तरफ माइल हो जाते हैं। हालाँकि अगर किसी ने पैदा किया है और अगर हो सकता है वो दोबारा पैदा कर दे, ये भी पॉसिबिलिटी है। य- ये पॉसिबिलिटी भी है कि वो ऐसी लाइफ़ पैदा कर दे जो आप हमेशा तो उसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है, उसमें उसके बारे वो जो होगा आगे फिर देखी जाएगी जिस तरीके से भी वो करना चाहेगा, उसने तो अपनी मर्ज़ी करनी होगी ना, उसने किसी से पूछना तो नहीं होगा। तो इसको भी हम नेगेट तो नहीं करते।
नहीं, मगर मसला ये है कि वो वो उस वो होगा तो तब ना, सबूत ही नहीं है जब तो कोई फिर।
हाँ, फ़िलहाल इस
और दूसरी बात है कि इंसान का ये भी फ़र्ज़ कर लेना कि किसी ने सब कुछ बनाया और इसके बाद वो हमारा इंसाफ़ करना चाहता है, ये भी तो बेवकूफ़ी की बात है भाई। क्यों आप क्यों समझते हैं कि वो इंसाफ़ करना चाहता है?
हाँ, एक स्पेकुलेशन है, एक इमेजिनेशन है।
और दूसरी बात है कि फिज़िकल फिज़िकल लॉज़ से जो बातें सामने आ रही हैं ना, देखें इंसाफ़ तो उसका होगा ना जिसके पास आज़ाद मर्ज़ी हो, हमारे पास आज़ाद मर्ज़ी नहीं है भाई।
आपकी और मेरी फ्री will तो है कोई नहीं है। आप इंसान जो बुराई करता है या अच्छाई करता है, वो उसकी अपनी मर्ज़ी से नहीं हो रही होती, वो उसके दिमाग की न्यूरो न्यूरोलॉजी या और उसके दिमाग की प्रोग्रामिंग है जिस वजह से हो रहा होता है।
जी हाँ।
ठीक है? तो इसलिए कोई ये नहीं कह सकता कि अगर किसी खुदा ने हमें बनाया और वो जानता है कि हमारी न्यूरोलॉजी और हमारी ब्रेन की जो प्रोग्रामिंग है वो हमारी अच्छाई और बुराई के लिए ज़िम्मेदार है और उस प्रोग्रामिंग पे आपका और मेरा कोई हाथ नहीं है, तो वो इंसाफ करना का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अगर मैं उसकी जगह होता, मैं कभी भी किसी को उसके किए हुए गुनाहों के लिए कसूरवार नहीं ठहरा सकता था।
हाँ, बिल्कुल।
क्योंकि ज़ाहिर बात है कि उसका थोड़े अपने कंट्रोल में है इंसान का।
बिल्कुल। बिल्कुल। और जो ज़िंदगी इंसान के पास है हाँ जी, जो ज़िंदगी इंसान के पास है उसको एन्जॉय करे, आगे देखा जाएगा जो भी होगा।
ठीक है? चलें सही है।
<laughs> चलें ठीक है, thank you very much sir.
हाँ, चलें ठीक है। Okay thank you, bye bye. ये जो एन्जॉय करने वाला लफ्ज़ है ना, मैं थोड़ा इससे भी डिसएग्री करता हूँ क्योंकि ये ना ब- मसले को ट्रिवियलाइज़ कर देता है। ये ऐसे साबित करता है कि यार आप तो बहुत ही ज़िंदगी को आप जब कई लोग कहते हैं ना कि ज़िंदगी में बस मौज-मस्ती करो, एन्जॉय करो, मैं समझता हूँ कि मुल्हिदों को ऐसे अल्फ़ाज़ नहीं बोलने चाहिए। क्यों? क्योंकि असल में मुल्हिद लोग जो है ना या फिर जो एथियस्ट हैं, वो ज़िंदगी को मज़हबी इंसान से ज़्यादा सीरियसली लेते हैं। वो अपने एक्शंस और उनके कॉन्सिक्वेंसेज़ की ज़्यादा ज़िम्मेदारी लेते हैं। वो ये समझते हैं कि इसी दुनिया में दूसरे इंसानों के साथ जो अच्छाई या बुराई की गई है, वही है। इसलिए कोई आगे आगे तो इंसाफ होना नहीं है, इसलिए ज़िंदगी को ही ज़्यादा सीरियस लेना पड़ेगा। उन लोगों की ज़िंदगी की वैल्यू को ज़्यादा समझना पड़ेगा। ठीक है? अब जैसे एक सिंपल सी बात है ना, एक मज़हबी शख्स है, अब अगर हम इसराइल का मसला देख लें, फ़लस्तीन का, मज़हबी लोगों के ज़हन में यह है कि खुदा ने ये ज़मीन इसराइलियों को दी थी, ठीक है, और फ़लस्तीनियों को क्रिश्चियन लिटरली ये बात करते हैं ना कि फ़लस्तीनियों को तो खुद ही अपनी मर्ज़ी से छोड़ के चले जाना चाहिए क्योंकि खुदा की किताब में, बाइबल में, ये ज़मीन खुदा ने इसराइल को दी थी। और जो फ़लस्तीन में पैदा हो जाता है वो अपनी मर्ज़ी से तो नहीं होता। जो गाज़ा में पैदा हो गया, मुझे आप ये बताएं कि उसकी मर्ज़ी है। मैं एक बच्चा होता अगर गाज़ा में पैदा हो जाता और मुझे मेरे घर से निकाला जा रहा है, मेरे आसपास रोज़ लड़ाइयाँ, बम धमाके, कभी इसराइल हमारे पे बम फेंक रहा है, कभी फ़लस्तीन से हमास उधर बम फेंक रही है, लड़ाई हो रही है, उस सब के बीच में मैं आया हूँ। मुझे बताएं मेरा क्या कसूर है कि मैं गाज़ा में पैदा हुआ? जितने ये आपके फजूल फ्राडिया किस्म के लोग हैं, ये पाकिस्तानी एक्स मुल्हिद, ये वो अपोस्टेट प्रॉफिट, ये सारे के सारे फ्राडिये जितने भी हैं, ठीक है, इनको एक इतनी सी बेसिक बात जो कि हर मुल्हिद को समझ आनी चाहिए वो समझ नहीं आती। आपको पता है क्यों नहीं आती? क्योंकि ये सब लोग फ्राडिये होते हैं, ये और ये जाहिल होते हैं असल में, ठीक है। अगर इनमें अकल मौत हो तो इनको वाकई समझ आ जाएगी कि ये बात नहीं है भाई। गाजा में पैदा होने वाला बच्चा अगर कल को बड़ा हो के इसराइल से लड़ रहा है तो आप उसके सर्कमस्टेंसेस तो देखें ना वो क्यों लड़ रहा है, ठीक है। एक शख्स का किसी ज़मीन पे हक ही नहीं है, वो उनको एक छोटा सा क्वार्टर दिया उसमें रहने के लिए और उस क्वार्टर में दुनिया भर का आप गंद डाल दें, ठीक है, और फिर आप ये एक्सपेक्ट करें कि वो लोग बड़े अच्छे लोग बनेंगे।
भाई लोग बीमार हैं, ठीक है, और बीमारों को गोली मारना इसराइल की स्टेट जो है वो अपना फ़र्ज समझ रही है। और दूसरी बात है कि कलेक्टिव पनिशमेंट क्या है वो भी हमारे सामने है कि अगर हमास के टेररिस्ट ने कोई दहशतगर्दी की है तो फ़लस्तीन का छः माह का दूध पीता बच्चा भी उसकी सज़ा भुगत रहा है, जो कि वो उसके घर ख़त्म हो गए, सब कुछ ख़त्म हो गया, बेसर सामान रफ़ा क्रॉसिंग के पास बैठा है, पता नहीं माँ का दूध भी आ रहा कि नहीं आ रहा, ठीक है। तो ये बातें हैं जो कि फ्राडिया लोगों को या जो कि सेडिस्ट और घटिया लोग हैं उनको समझ नहीं आती। ये सिर्फ ह्यूमन राइट्स का मसला है, ये आपका और मेरा मसला नहीं है, ये सिर्फ ह्यूमन राइट्स का इशू है। ये सिर्फ एक ऐसी बात है कि इंसान के बस में क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो जो मेन चीज़ है वो समझने वाली आखिर में ये है कि लोग ये समझते हैं कि खुदा ने ज़मीन किसी को दे दी है और दूसरे का उस पर हक नहीं है, जो उस पर बैठा है उसके ऊपर हक नहीं है उसका। कोई अपना मुल्क छोड़ के कहाँ जाए? मैं आपको बता सकता हूँ, आप क्या समझते हैं कि मैं पाकिस्तान से निकला था तो क्या श्रीलंका की ज़मीन पे मैं जाके अपना हक जता सकता था एज ए रेफ्यूजी रहते हुए वहाँ पे? नहीं जता सकता हूँ, ठीक है। असल में तो सबसे अच्छी बात यही थी कि मैं पाकिस्तान में ही अमन से रहता, वहाँ पे ही मुझे दुनिया की हर सहूलत मिलती, मैं अपना कॉन्शियस क्लियरली बोल सकता, मैं इख्तलाफ राय का हक रखता वहाँ पे, वहीं पे इतना अमन होता कि वहाँ पे दूसरे ओपिनियन को सुनने की भी वैल्यू होती, ब्लास्फेमी लॉज ना होते, ठीक है। मगर मसला यह है कि क्या मैं अपनी मर्ज़ी से पाकिस्तान में पैदा हुआ था? नहीं हुआ। क्या आप अपनी मर्ज़ी से पाकिस्तान में पैदा हुए? नहीं। मुझसे अगर कोई पूछता तो मैं कहाँ पैदा होना चाहता, तो शायद मैं पाकिस्तान का कभी भी नाम ना लेता, ठीक है। तो मेन बात यह है कि खुदा भी अगर कहीं हो ना तो वो किसी इंसान को कैसे सज़ा दे सकता है जबकि उसकी नेचर उसने बनाई, उसके जेनेटिक्स उसने बनाई, अगर वो आप उसके दावे को मान लें, उसकी सेटिंग उसने बनाई। गरीब माँ बाप, भूखे नंगे माँ बाप के घर अगर पैदा किया तो उसने पैदा किया। कल को भूख के हाथों मजबूर होकर अगर उसने चोरी की तो खुदा की वजह से की, और फिर खुदा क़यामत वाले दिन उसे कहेगा कि तूने चोरी की इसलिए कि वो गरीब के घर पैदा हुआ था, इसलिए वो चोरी करके खाना खाता था। मगर दूसरा जो कि बिल गेट्स के घर पैदा हुआ था उसे ज़िंदगी में अपनी कभी चोरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, उसके पास इतने पैसे थे, उसको तो कभी ज़रूरत नहीं पड़ी ना भाई, ठीक है। तो मसला जो मेन है वो क्या है कि आप किसी को ब्लेम नहीं कर सकते, ठीक है। खुदा होते हुए तो आप किसी को बिल्कुल भी ब्लेम नहीं कर सकते कि तुमने बुरा क्यों किया। भाई नेचर तुमने बनाई, सर्कमस्टेंसेस तुमने बनाए, गलत जगह पे तुमने पैदा किया, गलत मजहब में तुमने पैदा किया। अगर फर्ज करो कि खुदा का कोई सच्चा मजहब भी है तो गलत जगह मजहब में भी तो उसने पैदा किया ना। इस्लाम के मुताबिक देखो तो हिंदू के घर पैदा किया, गलत किया। हिंदुइज्म के मुताबिक देखो तो शूद्र पैदा किया या कास्टलेस पैदा किया तो अनटचेबल है, ठीक है। ब्राह्मण का क्या इम्तियाज है?
कि वो ब्राह्मण के घर पैदा हुआ। दुनिया में बहुत सी चीज़ें जो हम समझते हैं वो आपकी एट बर्थ सेट हो जाती हैं, और एट बर्थ ही दुनिया का सब कुछ। आप अफ्रीका में पैदा हो जाएं तो आप कभी भी फर्स्ट वर्ल्ड के सिटीजन तो नहीं बन सकते, या आप कभी भी उस लेवल की तरक्की नहीं कर सकते। आप जब फर्स्ट वर्ल्ड, थर्ड वर्ल्ड से फर्स्ट वर्ल्ड में आते हैं, आपको हर चीज़ दिखाई देती है और आपको एक बार फील होता है कि जब हम थर्ड वर्ल्ड में रहते थे हमारे साथ कितनी बड़ी नाइंसाफ़ी थी। दुनिया तो ये एंजॉय कर रही है, अपनी ज़िंदगी तो ये गुजार रहे हैं, जन्नत तो इन्होंने बना रखी है। आपको ये जब एहसास होता है तो आपको अच्छे तरीके से पता लगता है कि यार हमारे हाथ में तो कुछ नहीं था। ठीक है, आप हम जो इंडिया पाकिस्तान में रहते हैं और ट्रिवियल मैटर्स के बारे में इतना सोचते हैं कि ये चीज़ ऐसे होनी चाहिए, ये चीज़ ऐसे होनी चाहिए, हमारा खुदा फलां है और बड़ा अच्छा है, हमारा भगवान बड़ा अच्छा है, वो भाई ये सब फ्रॉड की बातें हैं। ठीक है, हाँ चलें Rational से बात करते हैं। और सुपर चैट आई थी, आज़ाद इंसान ने कहा गालिब भाई I want to share something, I am very sad. चलें आए ज़रूर शेयर करें। और दूसरे भाई थे गौरव ने कहा, ठहरे एक सेकंड, गौरव ने कहा गालिब भाई Saddam and Gomorrah Real?
हेलो।
भैया सदूम और अमूरा की कहानी जो है वो फॉल्स है, ठीक है, वो झूठ है। वहां आज भी भारी तादाद में सल्फर बॉल्स हैं। यार कोई बता ही नहीं सकता कि सदोम और गमोरा कहाँ हुई थी, ठीक है। और दूसरी बात है कि वो मुझे पता है एक क्रिश्चियन पादरी की डॉक्यूमेंट्री है जो अमेरिका से जाता है और उधर मिट्टी यूं उठा के हाथों में भुरभुरी कहता है वो देखो जी ये सारी जली हुई मिट्टी है। उस बेचारे को जियोलॉजी का जरा भी नहीं पता, ठीक है, सही है। और जो चीज, जिन चीजों को वो कह रहा है कि ये अल्लाह ने आसमान से आग बरसाई थी, ये उसका निशान है, भाई वो तो नॉर्मल जियोलॉजिकल फैक्टर्स हैं, वो दुनिया में सौ जगहों पे और फैला पाए जाते हैं, तो आप उनको कैसे एक्सप्लेन करेंगे अगर आप ये कह रहे हैं कि यहाँ पे सदूम और अमूरा हुआ था। ठीक है, तो लोगों को पता नहीं होता कि वो क्या बात कर रहे हैं। आपको जियोलॉजिस्ट बताता है कि ये असल में फलां फॉर्मेशन बनी है, फलां तरह के रॉक्स हैं, फलां तरह की सैंड है, तो वो वहां पे कैसे आई है, ठीक है, फलां तरह की क्ले है तो कैसे आई है। कोई शख्स हाथ में मिट्टी पकड़ के कहे कि जी ये तो आसमान से आग बरसी थी इसलिए ये मिट्टी ऐसी हो गई है, तो यार उसको पता ही नहीं है कि आसमान से आग बरसे तो मिट्टी कैसी होनी चाहिए। ठीक है, बात यह है। Gaurav that's all just lies, कोई सच्चाई नहीं है उसमें। हाँ जी Rational, क्या हाल है, कैसे हैं आप?
जी ठीक, आप सुनाएं गालिब भाई, आप कैसे?
जबरदस्त। हाँ जी, क्या बात करेंगे?
यही बात ये करनी है कि ये जो पाकिस्तानी एक्स मुल्हिद हैं, उनका जो आर्गुमेंट है मेन कि मुसलमानों को यूरोप से या वेस्ट से या अमेरिका से निकाल देना चाहिए, वो ये है, वो देते हैं जो रिसर्च पेपर के साथ, वो ये है कि इनका क्राइम रेट बहुत ज़्यादा है। तो उनसे ये सवाल है कि यही आर्गुमेंट आप फिर अफ्रीकन अमेरिकन के बारे में क्यों नहीं बोलते, जो कि गलत है, ऑब्वियसली नहीं बोलना चाहिए। तो अगर उनके बारे में नहीं बोलना, वो इसलिए नहीं बोलते, उनको पता है कि उसी टाइम टैग लग जाएगा रेसिस्ट का। तो यही यही आर्गुमेंट वो मुस्लिम के खिलाफ दे रहे होते हैं कि इनको निकाल देना चाहिए इधर से क्योंकि इनका क्राइम रेट जी सिक्सटी परसेंट है, प्रिजन इनसे भरी हुई हैं। तो ये बात करनी थी मैंने।
यार उस बंदे की जिसकी आप बात कर रहे हैं ना, वो बेचारे को लॉजिक बनानी भी नहीं आती, ठीक है।
बहुत पढ़ाया उस बेचारे को मगर उसे समझ नहीं आई। तो एक सिंपल सी बात है कि यार इस बंदे से पूछ लें तो मुल्हिद कब बना था, ठीक है, वो तो बताएगा कि मैं 1916 में मुल्हिद बना था, मगर वो झूठ बोलता है, वो इतना पुराना मुल्हिद भी नहीं है, ठीक है। क्योंकि जब मैं किसी से बात करता हूँ ना, मुझे अच्छे तरीके से अंदाजा हो जाता है कि वो कितना पुराना मुल्हिद है। जो पुराने मुल्हिद है ना, उनको सब्र आ गया होता है चीज़ों पे, वो समझ गए होते हैं, ठीक है। जितने भी पुराने मुल्हिद हैं ना, जिस मुल्हिद को 5 साल से ज्यादा हो रहे हैं ना, 7 साल से, 5 साल बड़ी हद है, 5 साल बाद उनको ठंड पड़ जाती है, वो फिर नफरत वाले सर्कल से निकल जाते हैं। दूसरी बात यह है कि भाई आप मुल्हिद हुए, ऑस्ट्रेलिया में रहते थे, उसके बाद आप मुल्हिद हुए, जितनी देर आप मुसलमान थे तो आपको भी फिर निकाल देना चाहिए था, ठीक है, क्योंकि फिर आप कहेंगे नहीं नहीं मैं तो वो वाला मुसलमान नहीं था। देखें ना, आप दोहरा मेयार और स्टूपिड लॉजिक यहाँ पे आपको बड़े अच्छे तरीके से नजर आ रही है, ठीक है, कि वो बंदा ये कह रहा है, ठीक है, कि जी जब मैं मुसलमान था तो मैं अच्छा मुसलमान था, तो भाई फिर तुम गारंटी दे सकते हो कि बाकी के अच्छे नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात है कि तुम आज मुल्हिद बन गए हो या अपने आप को मुल्हिद कहने लग गए हो, ठीक है, तो भाई कल को दूसरे जो वेस्ट में मुसलमान रहते हैं वो नहीं एथियस्ट बन सकते, वो इस्लाम नहीं छोड़ सकते। तो ये जो आर्ग्यूमेंट है इसमें बहुत ज्यादा फ्लॉज हैं और किसी इंसान की लॉजिकल इमेच्योरिटी दिखाई देती है ऐसी बातों से।
जी। जी, एग्ज़ैक्टली और ये फ्री विल की बात का जी, बिल्कुल अ, और ये दूसरी बात ये है कि अगर फ्री विल का हम आर्गुमेंट लें और जैसे मैंने सैम हैरिस को पढ़ा है।
यार ये बातें ये बातें तो छोड़ ही देना, कोई बंदा होता है ना जिसको ये बातें समझ आ सकती, ठीक है, तो वो उ, उ, उस बंदे के बस का रोग नहीं है ये बात, तो ऐसी बातें नहीं समझ आती।
<chuckles> ये तो अच्छा ये एडवांस लेवल की हो जाएँगी। <chuckles> ठीक।
थोड़ी सी आप टेक्निकल बात करें तो आगे बात खत्म हो जाती है बस, ठीक है, सही है।
बिल्कुल, बिल्कुल। चलें थैंक यू।
और कोई बात करनी है आपने?
हाँ। नहीं, नहीं, बाद में आएँगे, अभी मेरी मीटिंग है तो।
बात इतनी सी है सिर्फ, ठीक है, कि भाई अगर आप 10 साल ऑस्ट्रेलिया में मुसलमान के तौर पर रहे तो फिर उन 10 सालों में ही आपको पहले दूसरे साल निकाल देना चाहिए था आपको, ताकि आप वहां से चले जाते, ठीक है, क्योंकि आप तो क्रिमिनल मुसलमान थे ना।
हुँ, हुँ।
मगर आप फिर कहेंगे नहीं नहीं मैं तो क्रिमिनल मुसलमान नहीं था, दूसरे थे। भाई मसला ये है कि फिर सारी बात है कि दूसरे भी अगर आज कल आप क्रिमिनल मुसलमान नहीं थे और आज एथियस्ट बन गए हैं या मुल्हिद बन गए हैं, वैसे तो Tunni बन गए हैं असल में, तो आप सही भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये बातें हैं, ऐसे फ्रॉड होते हैं, ठीक है जी। अच्छा जी, आप लोग स्टूडियो में जिसने आना है वो अभी आ जाए, बाद में मौका नहीं मिलेगा। और मैं आपको बता रहा हूँ कि आज एग्जैक्टली 3 घंटे में मैंने स्ट्रीम खत्म कर देनी है। मैंने आधा घंटा शुरू भी पहले इसलिए किया क्योंकि मेरे पास मुझे कहीं बाहर जाना है, ठीक है, तो मैंने निकलना है, इस वजह से मैं पूरे 3 घंटे पे ख़त्म कर दूंगा। अभी 36 मिनट हुए हैं स्ट्रीम को, तो आपके पास 2 घंटे और 24 मिनट अभी मजीद है, ठीक है। तो जिसने भी आना है वो अभी आ जाए, टाइम नहीं मिलेगा एंड पे, ठीक है। हाँ जी, तीनों इनको याद दिलाते रहें बार बार, जिसने भी आना है वो स्ट्रीम यार्ड में अभी आ जाए, ठीक है।
अच्छा जी, Benaam से बात करते हैं। हेलो। हेलो। हेलो, अनम्यूट करो भाई Benaam. Benaam आप म्यूट हाँ जी, आ रही है, क्या हाल है?
अ, जी सर, हेलो। आवाज आ रही? जी, आवाज आ रही?
कैसे हैं आप?
आवाज आ रही सर?
आ रही है, आ रही है। क्या हाल है आपके? कैसे हैं आप?
हाँ जी सर। जी सर, मैं ठीक, आप कैसे हैं सर?
मैं भी ठीक हूँ भाई। हाँ जी, क्या बात करेंगे?
अ, अ, सर मेरा अ, ज़रा एथिज्म और एग्नोस्टिसिज्म से रिलेटेड क्वेश्चन।
हाँ जी। हेलो। हेलो। यार आप लोगों के कनेक्शन जो है ना थोड़ा सा स्टेबल होना चाहिए ताकि बात अच्छे तरीके से हो। अच्छा जी, Masihi Muslim, hello.
Hello Ghalib, how are you?
मैं ठीक हूँ भाई, आप कैसे हैं?
बस ठीक ठाक। अच्छा, ये अभी डिस्कस कर रहे थे कि वो कि मुसलमानों को भेज देना चाहिए वापस, डिपोर्ट कर देना चाहिए। ये तो इस खैर से इस हक में नहीं होना चाहिए किसी को भी। लेकिन what about of all Muslims living in the West and USA वो डिनाउंस करे इन राइटिंग द फिजिकल जिहाद। जो इस चीज को डिनाउंस नहीं करता in writing, he should be deported. क्या ख्याल है?
नहीं, मेरा ख्याल है ये भी कोई अक्लमंदी की बात नहीं है।
क्यों? फिजिकल जिहाद ही है ना जो प्रॉब्लम है सबसे बड़ा इस्लाम में।
आपको क्या पता कि वो फिजिकल जिहाद के बारे में क्या समझ रहा है शख्स, उसकी डेफिनेशन को गामदी वाली हो फिर।
नहीं तो आपको डिफाइन करना होगा फिजिकल, you नो
और दूसरी बात है, मुझे आप एक बात बताएँ कि क्या क्रिश्चियंस इस बात में बिलीव नहीं करते कि एक या दूसरे मौके पे तलवार उठाई जा सकती?
किस मौके पे?
जब हुकूमत दे तो उठाई जा सकती है तलवार।
नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है। मतलब
नहीं, क्यों नहीं है? क्यों नहीं है? You don't know your Bible then.
नहीं, वो देखें, बात सुने।
और मुझे बात आप एक बात बताएँ कि आज अमेरिका में इसराइली भी ऐसे बैठे हैं जो ये बिलीव करते हैं कि सब फ़लस्तीनियों को मार देना चाहिए।
बा, हम्म।
क्या आप समझते हैं कि उनको भी निकालना चाहिए?
अमेरिका में फ़लस्तीनियों के साथ जो है वो ये जो फ़लस्तीनियों को मार देना चाहिए जो है।
नहीं, नहीं, एक मिनट मेरी बात सुनें। नहीं, नहीं, आप मेरी बात को अब बदलने की कोशिश कर रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ अमेरिका में ऐसे इसराइली और क्रिश्चियंस बैठे हैं जिनके ख़्याल में आज गाज़ा के ऊपर गाज़ा में रहने वाले सब लोगों पर न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा देना चाहिए। आप समझते हैं कि उन्हें निकालना चाहिए अमेरिका से?
देखिए, वो you are talking of फ़लस्तीन, you are talking, stick to the country you are living in, ठीक है।
नहीं, नहीं, क्यों? मियाँ 1 मिनट।
भी अगर एक फलस अगर कोई फ़लस्तीन में रहते हुए ये सोचे तो उसको निकाल दो।
नहीं, नहीं, अगर कोई अमेरिका में रहते हुए देखें जिहाद के बारे में तो ग्लोबल जिहाद के बारे में बात कर रहे हैं ना आप। तो अगर कोई फ इसराइली ये समझे क्योंकि बहुत सारे इसराइली मतलब मेरे ख़्याल में मिलियंस में ऐसे इसराइली और शायद टेन्स ऑफ मिलियंस में ऐसे इवेंजेलिकल क्रिश्चियंस रहते हैं अमेरिका में, जिनके उतने ही एक्सट्रीम आइडियाज़ हैं जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं।
हाँ लेकिन
मगर अब आप क्या कर रहे हैं, आप अब उस क्वेश्चन से भागने की कोशिश कर रहे हैं सिर्फ़ और सिर्फ़ क्योंकि बात है नहीं, नहीं ठहर जाए ना यार।
नहीं नहीं मैं बिल्कुल नहीं भाग रहा मैं why are you applying मैंने तो कहा living in the USA and West ठीक है
हज़रत ठहर जाओ ना मियाँ। क्योंकि आप भी अब मियाँ आपने भी बात वही की है कि अगर जिहाद अगर जिहाद पाकिस्तान में इंडिया के खिलाफ होता है तो कोई पाकिस्त कोई कोई मुसलमान अमेरिका में बैठ के या वेस्ट में बैठ के ये समझता है कि ये जिहाद ठीक है। तो आप कह रहे हैं कि उसको वेस्ट से निकाल देना चाहिए। मगर कोई इसराइली या कोई रेडिकल जाहिल यहूदी जो कि बहुत सारे वहाँ पे हैं, जो कि रेडिकल इवेंजिकल इवेंजेलिकल क्रिश्चियन जो कि बहुत सारे अमेरिका में और वेस्ट में रहते हैं, वो ये लिटरली मानते हैं कि फ़लस्तीन के एक-एक शख्स को गोली मार देनी चाहिए, वो भी वहाँ रहते हैं। क्या आप उनके बारे में वो बात कहेंगे जो आप मुसलमानों के बारे में कह रहे हैं? मेरा सिर्फ़ आपसे इतना सा सवाल है। और यहाँ पे आप अगर अगर आप इस सवाल को अवॉइड कर रहे हैं तो आप हिपोक्रेसी कर रहे हैं।
नहीं मैं उनके मैं जो मैं नहीं अवॉइड कर रहा तुम उसको कंफ्यूज कर रहे हो इश्यू को। अगर एक फल कोई भी शख्स एक
मैं कैसे कन्फ्यूज़ कर रहा हूँ भाई? मैं तो आपको लॉजिकल इक्विवेलेंस दिखा रहा हूँ और आप उस लॉजिकल इक्विवेलेंस से भाग रहे हैं।
नहीं लॉजिकल इक्विवेलेंस ये है कि people living in Palestine if if an Israeli of any person living in Israel in Palestine कहता है कि इनको मार दिया जाए तो उसको डिपोर्ट करो पैलेस्टाइन से। ये नहीं कि जो अमेरिका में रह रहा है अगर वो सोच रहा है उसके बारे में ही उसको मतलब that's another thing. लेकिन अगर कोई ये सोचे कि प- मुसलमान ये सोचे कि फिजिकल जिहाद यहाँ पे भी चलेगा लिविंग इन the West
तो यार ये भी तो physical जिहाद है ना कि गाज़ा वालों के ऊपर एटम बम गिरा दो, ये भी तो फिज़िकल जिहाद ही है। हम बात सोच की कर रहे हैं, हम किसी कंट्री की नहीं कर रहे।
नहीं ये नहीं ऑफ कोर्स उसको डिपोर्ट करने
और आप मुझे बताओ 1 मिनट, आप मुझे बताओ, आप ब्राउन बंदे क कौन से कंट्री में अमेरिका में रहते हो ना आप?
जी जी।
आप ब्राउन बंदे अमेरिका में रह रहे हो, ठीक है? और आप गोरों के भी बाप बन रहे हो। ठीक है?
जी हाँ।
आप तो आप तो इतने हेटफुल तरीके से बातें कर रहे हो कि व्हाइट सुप्रीमेसिस्ट इतनी नहीं करते। तो यार थोड़ा-सा ना एक बात समझें, कि थोड़ा-सा कोई इंसानियत को भी हाथ मार लें। ठीक है? लोगों को सिर्फ़ देखें क्राइम करने के बारे में और कुछ बुरा करने के बारे में बहुत से लोग बहुत बार सोचते हैं। मगर क्राइम तब माना जाता है जब कोई वो काम कर गुज़रता है। सिर्फ़ नज़रियात की बेस पे लोगों को मॉब लिंच नहीं किया जाता। आप हैं तो पाकिस्तानी क्रिश्चियन हैं, मगर है आप अंदर से तहरीक लब्बैक वाले हैं, क्योंकि तहरीक लब्बैक वाले भी ये समझते हैं कि अगर कोई ख़त्म नबूवत पे यकीन नहीं रखता ना, तो उसे मॉब लिंच होना चाहिए। तो I am sorry to से मेरे प्यारे भाई, आपको अपनी सोच बदलने की ज़रूरत है, ठीक है?
ओ भाई जब you are diverting the whole thing.
मैं तो डाइवर्ट नहीं कर रहा, मैंने तो आपको एक लॉजिकल इक्विवेलेंस दिखाया जिसमें आप हंड्रेड परसेंट फेल हो गए हैं और आपकी हँसी से नहीं ठहर जाएँ, आपकी हँसी से आपकी हिपोक्रेसी दिखाई दे रही है कि अब आपके पास जब जवाब नहीं है तो आप आर्ग्यूमेंट को बिलिटल करने के लिए सिर्फ हंसने की कोशिश कर रहे हैं।
यार नहीं
तो भाई मेरे, ये आप एक बात समझें कि दुनिया में ऐसे यहूदी भी हैं जो कि समझते हैं कि सारी दुनिया पे उनकी हुकूमत होनी चाहिए, जो ये समझते हैं कि दुनिया में उनके हर दुश्मन को कत्ल कर देना चाहिए, उस पर न्यूक्लियर वेपन गिरा देना चाहिए। ऐसे क्रिश्चियंस भी हैं जो ये समझते हैं कि हर फ़लस्तीनी को काट डालना चाहिए ताकि खुदा की, यानी उस क्रिमिनल खुदा की जिसको आपने अपनी किताबों में लिख रखा है, उसकी बात पूरी हो जाए और इसराइल की ज़मीन सिर्फ और सिर्फ यहूदियों को मिल जाए। ठीक है, इस तरह के एक्सट्रीमिस्ट आइडियाज क्रिश्चियंस भी रखते हैं, यहूदी भी रखते हैं, हिंदुत्व भी रखती है। मगर मसला यह है कि आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के मुंह में ये आर्ग्यूमेंट्स पता किन्होंने डाले हैं? आपके मुंह में ये आर्ग्यूमेंट्स उन्होंने ही दिखा डाले हैं जो कि क्रिश्चियंस को भी बेवकूफ बना रहे हैं असल में। ठीक है, तो इतनी सी बात है।
लिसन it I said क्या है डिनाउंस इन राइटिंग आइडियोलॉजी क्या कह रही है क्या कर रही है इसकी बात नहीं मैं कर रहा।
तो यार क्या आप यहूदियों से यहूदियों से गाजा में जो स्लॉटर हो रहा है, जो जेनोसाइड हो रहा है, उसे करवाएंगे डिनाउंस इन राइटिंग?
आप करवाओ ना और जो नहीं करेगा तो ठीक है करो उस पर अप्लाई करो फिर।
<laughs> चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया। तो यार ये आपको मैं क्रिश्चियंस की भी हिपोक्रेसी दिखा रहा हूं कि ये बंदा क्रिश्चियन है और ये समझता है कि हर मुसलमान पे ये लाजिम होना चाहिए कि दुनिया में आलमी जिहाद जो हो रहा है, और फिर उसने क्या किया, उससे अपनी बात को कंट्री स्पेसिफिक कर रहा है जो कि उससे वो भी नहीं हो रही। ठीक है, तो आप ये देखें कि ये भी जिहादी मेंटालिटी है असल में, ये भी ये भी घटिया मेंटालिटी है जो मैं आपको दिखा रहा हूं सामने। लोग समझते हैं कि इन लोगों में वो नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि असल में ये सिर्फ और सिर्फ बात को अपने एंगल से देखते हुए ये कहते हैं कि आप देखो दुनिया में हर मुल्क में मुसलमान रह रहे हैं, हर मुल्क में यहूदी रह रहे हैं, हर मुल्क में क्रिश्चियन रह रहे हैं। क्या आप जो चीज एक कम्युनिटी से डिमांड कर रहे हैं आप हर दूसरी कम्युनिटी से डिमांड कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना। और आपको किसने कहा कि दुनिया वेस्ट में रहने वाला हर मुसलमान जो है जिहादी है? ये हिंदुत्व की और क्रिश्चियन राइट विंग की वो गलीज जुबान है जो ये लोग बोलते हुए जरा भी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी और शर्मिंदगी इनको जरा भी नहीं आती। ठीक है, ये ब्राउन गोरे, ठीक है, ये जो ये जो उधर जाके बन जाते हैं, यार आप ब्राउन रंग के सिर्फ गोरों के बूट ही बन सकते हैं मेरे भाई, आपको जूता जूते की नोक पे ही वो रखते हैं, इसके अलावा आपको कुछ नहीं समझते वो। आप ये समझ रहे हो कि वो आप उधर पहुंच गए और आप क्रिश्चियन हो तो आप गोरे बन गए हो, नहीं हो यार, आप सिर्फ बेवकूफ बन गए हो भाई। इस नफरत की जुबान को या इस नफरत की बात को सोचना बंद करो। बात सिंपल सी है कि मुसलमान भी वेस्ट में रहते हैं, सब वेस्ट में रहते हैं, वो भी अपनी जिंदगियां पीसफुली गुजार रहे हैं। हाँ जिहादी उधर भी होंगे, मैंने आपको बताया ना अमेरिका में क्रिश्चियन जिहादी गैंग है भाई, सही है, बने हुए हैं। जो ये सोचते हैं कि हम लड़ेंगे यीशु के लिए, वो ये सोचते हैं, वो समझते हैं हम यीशु के नाइट्स हैं, हमने तलवार भी उठानी है, हमने गन भी उठानी है। बहुत बड़ी बड़ी मलेशियाज हैं जिन्होंने गन्स रखी हैं, वो ये समझते हैं कि हमने यीशु के लिए लड़ना है, हमने ट्रंप के लिए लड़ना है। जिहादी वो भी हैं, मगर जाहिर बात है कि उनको वहां पे नौबत नहीं पहुंचती जहां पे उनको गन वाकई चलानी पड़े। और हमें नजर आ रहा है कि अब तो वो भी भाई, तो आप क्या समझते हैं जो इतनी स्कूल में जाके शूटिंग्स कर देते हैं, इधर उधर और जगहों पे शूटिंग्स कर देते हैं, आप क्या समझते हैं कि वो क्रिश्चियन मोटिवेटेड नहीं होते? वो भी होते हैं। जिस तरह मुसलमान डिनाई करता है कि हमारी किताबों में फलां चीज नहीं लिखी, इस तरह क्रिश्चियन भी करता है। लिखी होती है, इंटरप्रिटेशन का फर्क है। कुछ लोग ये कहते हैं कि यीशु कहता है कि मैं दुनिया में सुलह नहीं कराने आया बल्कि तलवार उठाने आया हूं, ये मेटाफोरिकल है, मगर कुछ इसको वाकई लिटरल लेते हैं क्रिश्चियन भी। ये हमारे बहुत से क्रिश्चियन हैं वो मानेंगे नहीं, मगर उनको पता नहीं है ना, वो पाकिस्तान जैसी या हिंदुस्तान जैसी कंट्रीज में रहते हैं जहां पे वो माइनॉरिटी है, वहां पे उनको भी इन चीजों को लिटरल लेने की जरूरत नहीं है। मगर अमेरिका में आप चले जाएं, आपको ऐसे गैंग्स मिल जाएंगे जो लिटरली इस बात में बिलीव करते हैं। ठीक है, ये बात है। अच्छा जी, चलें हम आगे चलते हैं जी। शोशन ने कहा request to all viewers don't forget to like and share. हाँ जी, लाइक और शेयर कर दें बिल्कुल। सैयद कामरान के नाम से कोई आए हैं। हेलो,
हेलो।
हाँ जी, क्या हाल है, कैसे हैं आप?
हाँ, बिल्कुल ठीक ठाक। गालिब भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं?
मैं ठीक हूँ। हाँ जी, क्या बात करें?
आ, मैं एक दो बातें करूंगा, ज़रा जल्दी जल्दी ताकि टाइम आपका ज़्यादा ना लगे।
हम्म हम्म।
आ, पहली बात तो ये एक ज़िमनी बात पहले कर लूँ। आ, हमारा जो भी पॉइंट ऑफ व्यू हो तो आ, चाहे हम मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे क्रिश्चियन हो, तो एक तो हमें आ, एक जनरल मैसेज देना चाह रहा हूँ कि हमें हर बंदे की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और हमारा लहजा हमेशा रिस्पेक्टफुल होना चाहिए। ये एक जनरल अवेयरनेस मैसेज है। अच्छा, दूसरा अब आपसे सवाल ये है कि आप कहते हैं ना कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लिए एक रूल बनाया कि वैसे तो चार शादियां हैं लेकिन ग्यारह शादियां उन्होंने अलाउ किया। तो मेरा इसमें एक सवाल है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शादी की, मेरी आवाज़ आ रही है?
हाँ जी, हाँ जी, आ रही है।
तो उन्होंने 25 साल की उम्र में एक शादी की एक बेवा खातून से, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, और जब तक वो हयात थी उन्होंने दूसरी कोई शादी नहीं की। तो नौज़ुबिल्लाह हम तो ज़ाहिर है हमारे लिए तो हर, हर एक रिस्पेक्टेबल है, अपने पैगंबर तो बिल्कुल रिस्पेक्टेबल है। तो फ़र्ज़ करें अगर वो पॉइंट आपका मान लिया जाए for the sake of argument कि उन्होंने अयाशी के लिए ऐसा किया था, तो क्या आपको नहीं लगता कि अयाशी तो 25 साल की उम्र में होनी चाहिए थी? और फिर तकरीबन मेरे ख्याल से if I am not wrong, जब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फौत हुई तो उनकी उम्र शायद 50 साल थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो क्या ये एक आपके उस पॉइंट ऑफ व्यू से, या जो आपका तो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन जो एथियस्ट का पॉइंट ऑफ व्यू है उससे ये डिफर नहीं करती ये चीज़?
चलें आप मुझे फिर एक सवाल का जवाब दे दें।
जी, जी।
क्या अय्याशी 40 साल की उम्र के बाद नहीं हो सकती?
बिल्कुल हो सकती है, क्यों नहीं हो सकती? लेकिन अ, देखें ये तो आप भी मानेंगे हमें Rational होना पड़ेगा। अ, ये तो आप भी मानेंगे कि अगर अ, मैं अय्याशी करूँगा तो मैं अ, जवानी में मेरा ज़्यादा ज़ोर होगा ना अय्याशी का।
और अगर जवानी में मेरे पास पैसे ही ना हो अय्याशी करने के तो फिर मैं अय्याशी कर सकता हूँ?
अ, नहीं अ, ये तो आप ठीक कह रहे हैं कि ऐसा
और अगर मेरे पास जवानी में देखें जवानी में 25 साल की उम्र में तो मैं भी बड़ा गरीब था भाई, मैं तो कोई गर्लफ्रेंड भी नहीं बना सकता था, ठीक है? तो अगर अब 50 साल की उम्र में मेरे पास मिलियंस ऑफ डॉलर्स आ जाएँ और मैं 10-12 गर्लफ्रेंड्स भी बना लूँ या मैं प्रोस्टिट्यूट्स के पास फिरना शुरू कर दूँ या फिर ऐसे कंट्री में रह लूँ जहाँ पे 10 शादियों की इजाज़त हो।
<laughs>
तो फिर फिर आप क्या कहेंगे?
अच्छा।
फिर तो ये वाली वाला केस ही अप्लाई नहीं होता ना।
अ, हाँ, ये आप ठीक कह रहे हैं, तो आपके कहने का मकसद ये है कि उस वक़्त अ, वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे, ये कहना चाह रहे हैं आप?
यार आप मुझे खुद बता दें कि अगर आप हदीस या इस्लामी तारीख़ या सीरत कहीं ये बता दें कि हज़रत मोहम्मद 25 साल की उम्र में 10 शादियाँ अफोर्ड कर सकते थे, तो डेफ़िनिटली आपकी बात वैलिड हो जाएगी। मगर आपको फिर ये बताना पड़ेगा कि वो 25 साल की उम्र में 10 शादियाँ अफोर्ड कर सकते थे।
चलें, ठीक है, हम Rational चलते हैं। 40 साल की उम्र में उनको नबूवत मिल गई थी और नबूवत मिलने के अ, साल 2, 3, 4, 5 साल यानी हम 45 तक ले लेते हैं चलें, for the sake of argument तो फिर भी उन्होंने 5 साल मज़ीद वेट किया, तो
नहीं, बात ये क्वेश्चन वो नहीं बनता, क्वेश्चन अब 25 साल पे ही बनेगा ना। आप मुझे बताएँ 25 साल में क्या नहीं, नहीं ठहर जाएँ।
नहीं, नहीं, नहीं। सब जी, जी।
हम वो बात नहीं, वो बात हो जाएगी। आप क्या इस बात को कंसीड करते हैं कि 25 साल की उम्र में हज़रत मोहम्मद के पास मॉनेटरी या फिर इतना पैसा ही नहीं था कि वो 10 औरतों से शादी कर सकते?
मैंने मैंने देखें मैंने अ अ, क्योंकि अभी मेरे पास डेटा नहीं है तो मैं फ़िलहाल आपका डेटा मान लेता हूँ।
नहीं, डेटा तो मैं आपको अभी डेटा पॉइंट भी दे दूँगा कि हज़रत मोहम्मद के पास 25 साल में क्या था।
अब आपके ठीक है, okay, okay, okay for the sake of argument हमने मान लिया। अब चले जाते हैं 45 साल पे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी
नहीं चलें अब 25 साल पे हम डेटा पॉइंट भी लोगों को बता देते हैं ना क्योंकि डेटा पॉइंट सिर्फ़ अपने अपने पेट में रखने के लिए तो नहीं है ना, डेटा पॉइंट भी बता देते हैं।
जी, जी, ज़रूर। ज़रूर, ज़रूर। ज़रूर, ज़रूर।
बुखारी की ही हदीस है और और सीरत में भी इस बात का ज़िक्र किया गया कि रसूल अल्लाह ने ठीक है? रसूल अल्लाह ने हज़रत ख़दीजा से शादी करने से पहले उम्मे हानी का हाथ माँगा था, हज़रत अली की बड़ी बहन, अबू तालिब की बड़ी बेटी का।
जी, जी।
और अबू तालिब ने क्या कह के इनकार किया था आपको पता है?
जी, जी। नहीं, मुझे नहीं पता ये।
तो देखिए ना, आपको तो डाटा पॉइंट का भी नहीं पता ना कि हज़रत मोहम्मद की फिज़िकल या माली हालत क्या थी। आपको पता है कि हज़रत अबू तालिब ने कहा था कि तुम्हारी और हमारी माली हालत में इतना फ़र्क है कि मैं तुम्हें ये रिश्ता नहीं दे सकता।
जी, जी।
उम्मे हानी को हज़रत मोहम्मद बचपन से पसंद करते थे, इस बात का सीरत में हमें ज़िक्र भी मिल जाता है।
ठीक है, ठीक है।
ठीक है? और हदीसें इस बात को कन्फर्म भी करती हैं, मेराज भी उम्मे हानी के घर घर से हुई थी मक्के में।
ठीक है।
ठीक है? हज़रत मोहम्मद जो है ताइफ़ से वापस आए थे मार खाए हुए और मेराज की रात वो हज़रत उम्मे हानी के घर सो रहे थे और वहीं से मेराज हुई थी, ठीक है?
अच्छा, ठीक, ठीक। हम्म।
और हज़रत उम्मे हानी जो थी फिर हज़रत और दूसरी बात ये भी हदीसों में कन्फर्म है कि बाद में फिर हज़रत उम्मे हानी की जो है वो क्या हुई थी, वो बेवा हो गई थी तकरीबन कोई 60 साल की उम्र के करीब, ठीक है?
जी, जी, जी। जी, जी।
वो हज़रत मोहम्मद से भी कोई 1-2 साल बड़ी थी या छोटी थी, ये मुझे याद नहीं बात सही तरह से, ठीक है?
ठीक है।
तो वो बेवा हो गई, तो हज़रत मोहम्मद ने हज़रत मोहम्मद के पास कोई उस टाइम 9 बीवियाँ थी। हज़रत मोहम्मद ने उम्मे हानी को रिश्ते का पैगाम ब- भेजा और उन्होंने कहा कि भाई मैं भी बहुत बूढ़ी हूँ और आप भी बहुत बूढ़े हैं, तो अब इस बात को रहने ही दें, ठीक है? तो बात ये सोचें कि आप ये कह रहे हैं हज़रत हज़रत मोहम्मद को तो उम्मे हानी जिसको वो पसंद करते थे, उसका रिश्ता अपने चचा ने इसलिए नहीं दिया कि उनकी माली हालत ऐसी थी, तो वो 10 शादियाँ कहाँ कर सकते थे।
हुँ, हुँ।
अगर वो आप समझते हैं कि 10 शादियाँ वो कभी उनका करना मकसद ही नहीं था, तो भाई उनके पास कभी हैसियत नहीं थी, मकसद तो शायद पहले भी हो। तो आपकी जो बात है, जो आपका एतराज़ है, उसकी ज़ीरो वैल्यू हो जाती है इन बातों की रोशनी में जो कि खुद सीरत में और हदीसों में लिखी गई हैं।
सही, ठीक है।
अब बाद वाली के ऊपर आप जितनी मर्ज़ी बहस कर लें कि हाँ जी, 40 साल की उम्र में उन्होंने 1 की थी और 45 की में 2 की थी और 54 की में 10 की थी, that does not matter at all.
चलें मैं अ हुँ, हुँ। नहीं, नहीं देखें आप आप आप
पहली शादी जो उन्होंने की थी, वो की थी उन्होंने सौदा से, ठीक है? पता है ना सौदा कौन थी?
हुँ, हुँ।
ठीक है?
हुँ, हुँ।
सौदा जो थी वो काली रंगत की जो कि खुद हदीसों में लिखा रख लिख रखा है। लंबी-चौड़ी एक खातून थी जिसका रिश्ता हज़रत मोहम्मद को दिया गया था, ठीक है? और वो पहले लौंडी थी, आज़ाद की हुई लौंडी थी।
जी, जी।
उसके साथ हज़रत मोहम्मद ने शादी की और हिजरत के वक़्त रसूल अल्लाह की सिर्फ़ 1 बीवी थी, वो थी सौदा।
सही।
फिर हिजरत के बाद 53 साल की उम्र में हज़रत मोहम्मद ने क्या किया, दूसरी शादी की आके आयशा से। आयशा के बाद फिर आहिस्ता-आहिस्ता मैमूना, जवेरिया फिर और जितनी भी बाकी की थी, वो सब की सब जो हैं वो आहिस्ता-आहिस्ता फिर उनसे शादियाँ रसूल अल्लाह की हुई, ठीक है? और ये कहना कि रसूल अल्लाह जो हैं वो I think कि इ- इस बात को अगर आप समझते हैं कि सिर्फ़ एतराज़ अय्याशी वाला है, तो ये आप लोगों की कम समझी है, जिसकी वजह से आप ऐसे समझ रहे हैं। मेरे ख़्याल में रसूल अल्लाह के ऊपर उ- उससे ज़्यादा बड़ा एतराज़ ये बनता है कि रसूल अल्लाह ने एक इंतहाई बैड एग्ज़ाम्पल सेट की है।
जी, जी।
सिर्फ़ बैड एग्ज़ाम्पल नहीं सेट की, बल्कि एक ऐसी एग्ज़ाम्पल सेट की है जिसके मुताबिक हमें ये नज़र आता है कि अगर एक आम मुसलमान इस्लाम ये समझता है कि 4 औरतों में गुज़ारी- गुज़ारा कर सकता है और 4 औरतों से उसकी सेक्सुअल ज़रूरत पूरी हो सकती है, ठीक है? उसमें इतनी बर्दाश्त होती है कि 4 से ज़्यादा की उसको ज़रूरत नहीं है, तो हज़रत मोहम्मद ये साबित कर रहे हैं कि उनमें इतनी बर्दाश्त भी नहीं है।
जी, जी।
मगर आपको मैं एक और भी बात बता देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद का अगर हम ये समझ लें तो असल मसला हज़रत मोहम्मद का मुकम्मल तौर पे कुछ और है।
ठीक है?
हम्म।
आपकी बात को एंडोर्स भी किया जा सकता है कि हो सकता है उनका अय्याशी मकसद ना हो, मगर बैड एग्ज़ाम्पल तो है।
हाँ हाँ।
मगर दूसरी बात एक और बात है कि नरीना औलाद की ख़्वाहिश भी 10 शादियों की वजह है, क्योंकि हज़रत मोहम्मद को कोई औलाद पैदा नहीं हो रही थी। ठीक है? फिर ये बात डीप से डीप होती जाएगी, हज़रत मोहम्मद का साइको एनालिसिस होता जाएगा कि ये बात क्यों थी, ये बात क्यों थी, ये बात क्यों थी? और आप और मैं पूरी रात बहस करते रहेंगे, तो तब भी बात खत्म नहीं होगी।
चलें ठीक है, मैं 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 चलें for the sake of argument अगर मैं आप
ठीक है? तो हज़रत मोहम्मद को नरीना औलाद का बहुत शौक था, जो कि नहीं पैदा हो रही थी। फिर एक लौंडी से न नर बच्चा पैदा हुआ, ठीक है? वो मर गया बेचारा और हज़रत मोहम्मद आपको पता है कि हज़रत मोहम्मद की खुद हदीसें हैं इस बारे में कि उनकी ज़िंदगी में कुछ ग़म बहुत बड़े-बड़े हैं।
जी जी।
एक हज़रत ख़दीजा की मौत, ठीक है? फिर कासिम की मौत जिसके हिसाब से अबुल कासिम कहा जाता था, हज़रत अबू तालिब की मौत, हज़रत हमज़ा की मौत और इन सब सदमों में ख़दीजा की मौत के बाद अगर कोई सबसे बड़ा सदमा कहा जाता है हज़रत मोहम्मद की ज़िंदगी में, तो वो हज़रत इब्राहीम जो कि उनके बेटे थे, उनकी मौत, ठीक है?
हम्म। जी जी।
समझ गए आप? तो ये बातें हैं।
अच्छा अच्छा, एक अब मैं इस आर्गुमेंट को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा, ज़्यादा डिटेल अगर बहस होगी तो फिर हम उसको बेशक कट कर देंगे। मैं अगर आप ये देखें, हमें Rational बढ़ना है ना, आप ही की ये वो है रैशनैलिटी, वैसे भी Rational होना चाहिए इंसान को। अगर हम ये मान लेते कि 25 साल में की उम्र में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पैसा नहीं था, तो फिर मेरा दू- दूसरा क्वेश्चन अब आ जाता है, क्या 45 साल की उम्र में भी पैसा नहीं था? क्योंकि देखें हम इस आर्गुमेंट पे बढ़ रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करना चाह रहे थे लेकिन पैसा नहीं था, तो फिर हम इसी को लेके चलें।
बताएँ हिजरत कितने साल की उम्र में हुई? हिजरत कितने प 45 साल में तो पैसा नहीं था, हिजरत कितने साल में हुई?
हाँ, नहीं तो तो 40 साल में उनको नबूवत मिल गई थी और फिर ज़ाहिर है उनके पास तो फिर तो सहाबा भी थे और सहाबा।
45 साल में उनको जो नबूवत मिली थी, उस नबूवत का तो ऐलान भी नहीं हुआ था ना।
जी जी। हाँ हाँ, लेकिन लेकिन नबू
बताएँ 50 साल तक नबूवत का ऐलान हुआ था?
अ, नहीं, नबूवत का ऐलान तो नहीं हुआ था, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो काफी फिर लोग आ गए थे उस वक्त, और मतलब सहाबा तो आपको पता है कि उनको फिर जान।
यार मुझे आप ये बताएँ इस्लाम इस्ला नबूवत के पहले 10 साल में कितने लोग मुसलमान हुए थे? बताएँ चलें।
ये एग्जैक्ट डेटा तो मेरे पास नहीं है, टू बी ऑनेस्ट।
मेरा ख़्याल है कि शायद नंबर 20 से भी कम था, टू बी एग्ज़ैक्ट शायद 13 लोग मुसलमान हुए थे सिर्फ़।
अच्छा अच्छा, ठीक है, ये मैं इन डेट
और हज़रत मोहम्मद ने मक्के में एलानिया तबलीग सिर्फ़ 3 साल की है। 10 साल तक तो ऐलान-ए-नबुव्वत ही नहीं किया था भाई, क्या बात कर रहे हो आप?
ओके ठीक है, मैंने आपके दो, दो
पता है आपको 10 साल तक तो ऐलान-ए-नबुव्वत ही नहीं किया था। क्या बात आप कर रहे हैं? हज़रत मोहम्मद की एलानिया नबुव्वत सिर्फ़ 13 साल की है भाई।
जी जी बिल्कुल, तो ठीक है, मैंने आपके ये दो डेटा पॉइंट्स ले लिए, मैं इन पे मजीद रिसर्च कर लूंगा और फिर इसको देख लेंगे।
हाँ, तो आप रिसर्च करें और फिर आगे ज़रूर बात कीजिएगा। देखें, आप लोग आगे मुझसे सवाल करते हैं तो पहले भाई कुछ किया करें, आप अपने आप लोगों ने अपने नंबर नहीं कैलकुलेट किए और आप मुझसे बात कर रहे हैं।
ठीक है?
अ, नहीं, ये मैं इससे इससे मैं एग्री करता हूँ कि हम जब बहस करें तो हमारे पास पूरा डेटा होना चाहिए।
हाँ।
लेट मी अच्छा, एक और चीज़ जो मैंने बहुत फील की है, अ, ये लास्ट वन है ताकि फिर दूसरे लोगों को मौका मिल सके, वो ये है कि देखें, हम मैं बार बार रैशनैलिटी की बात करता हूँ क्योंकि मैं खुद भी रैशनल सोचता हूँ और आप भी रैशनैलिटी की बात करते हैं। तो मुझे ये बताइए कि भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ में, इस्लाम में कोई एक चीज़ भी पॉजिटिव नहीं है जो आप कह सके कि भाई ये चीज़ इस्लाम ने बड़ी पॉजिटिव लेके चले हैं, या ये चीज़ पॉजिटिव है, या ये चीज़ पॉजिटिव है, या हुजूर कोई एक चीज़ भी देखें, हम रैशनल, हमारी कोई दुश्मनी नहीं है, मेरी मेरी किसी से दुश्मनी नहीं है, किसी क्रिश्चियन से नहीं है, किसी एथियस्ट से नहीं है, और आपकी भी उम्मीद है कि नहीं होगी, और ना किसी नबी से दुश्मनी है, ना किसी से भी नहीं है।
यार देखें
तो क्या हमें रैशनल, मैंने मैंने मैं एक हमेशा बात करता हूँ, थोड़ी लंबी हो जाएगी बात, लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ मैंने दुनिया में अनबायस बंदा नहीं देखा जो है हो तो इथियस्ट, लेकिन कहे कि नहीं यार ये चीज जो है ना मुसलमानों में या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में या इस दीन में बड़ी अच्छी है। तो ये ये एक मैं मेरा
आपको वैसे मेरे मुँह से इस्लाम की तारीफ़ सुन के क्या कोई ऑर्गेज़्म होना है?
<laughs> नहीं, देखिए आप रैशनैलिटी की और अनबायसनेस की बात करते हैं ना, तो उसका प्रूफ भी देना, उसका प्रूफ भी देना, फिर सिर्फ कहना तो नहीं होता ना, करना होता है ना, अमल करना होता है ना।
हाँ, मगर ठहर जाएँ ना, ठहर जाएँ। अब आप हज़रत हाँ, मेरे भाई, इसी चैनल पे अब मैं आपके सामने आपकी मज़हब की तारीफ़ नहीं करूँगा और दूसरी बात है कि मैं हज़रत मोहम्मद को कोई आइकन ऑफ मोरालिटी नहीं समझता, बल्कि मैं समझता हूँ कि वो आम इंसान से कम मॉरल थे और उ मॉरल स्टैंडर्ड उनका आम इंसान से बहुत कम था। मगर हज़रत मोहम्मद की कुछ बातें मैं करता हूँ इस चैनल पे, कई बार की हैं। जब टुन्नी मेरे पास आके कहते हैं कि हज़रत मोहम्मद ने फलां-फलां चीज़ें की, ठीक है?
हम्म हम्म
और राम और आयशा राम और मोहम्मद का जब कंपैरिज़न होता है, तो मेरी पिछली से पिछली स्ट्रीम में ये बात बड़ी डिटेल से हुई थी, एक हिंदू आ गया था और मैंने उसे कहा था यार मोहम्मद तुम्हारे राम से अच्छा है।
हम्म हम्म, जी जी।
क्यों? क्योंकि उसने आयशा को बख्श दिया था, बल्कि आयशा को बचा लिया था। दूसरी बात ये है कि इस चैनल पे कई बार ये भी बात हुई है कि मोहम्मद की 4 बेटियाँ थी ना, हज़रत मोहम्मद की।
जी जी। जी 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 जी।
4 में से एक बे जब ह हज़रत मोहम्मद खुद मक्के हिजरत कर गए ठीक है?
हम्म हम्म हम्म
तो क्या हुआ जी कि 2 बेटियाँ फ़ातिमा और दूसरी बेटी का नाम मेरे उम्मे कुलसूम थी शायद। वो दोनों मदीने हिजरत करने के लिए निकल रही थी और एक ऊँट के ऊपर वो दोनों बैठ गईं और एक बंदे ने उस ऊँट को बिदका दिया।
हम्म हम्म हम्म,
ठीक है? ऊँट बिदक गया और वो जो उम्मे कुलसूम थी वो ऊँट से नीचे गिर गई। अब ज़ाहिर-सी बात है वो ऊँट से ऊँट से नीचे गिरी, वो ज़ख्मी हो गई, मगर वो हिजरत करके पहुँच गई। ठीक है?
जी।
मगर पहुँचने के 10 दिन बाद या 15 दिन बाद वो मर गई। हज़रत मोहम्मद ने फिर ये कसम खाई कि उस बंदे को मैं नहीं छोड़ूँगा।
सही।
और जब मक्का फ़तेह मक्का हुआ तो उन 6 लोगों में वो बंदा शामिल था जिसने ऊँट को बदकाया था और वो जाके का काबे के ग़िलाफ़ों के साथ कुछ कुछ रिवायतों के मुताबिक, काबे के ग़िलाफ़ों के साथ लिपट गया और मोहम्मद ने वहाँ भी उसे कत्ल कराया।
हम्म हम्म
किसी ने जाके रसूलुल्लाह को बताया वो जी वो तो काबे के ग़िलाफ़ों के साथ लिपटा है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
रसूलुल्लाह ने कहा ऐसी की तैसी कर दो कत्ल, कर दिया कत्ल।
हम्म।
मगर मसला ये है कि ये कोई ये कोई म नेल्सन मंडेला लेवल का की अच्छाई नहीं है भाई।
जी।
ठीक है, अगर आप समझे कि अगर हज़रत मोहम्मद नेल्सन मंडेला से बड़े हैं कि छोटे हैं मुझे बताएँ?
नहीं देखें मैं यहाँ इट्स not about comparison
नहीं ना, आप इस क्वेश्चन का जवाब दें ना, मैं आपसे बहस नहीं करना चाह रहा, मैं अब आपसे आगे जाना चाह रहा हूँ। आप सिर्फ़ मुझे ये बता दें कि हज़रत मोहम्मद नेल्सन मंडेला से बड़े हैं कि छोटे हैं?
नहीं इंसान इन, इंसान मैं मेरा इसमें पॉइंट ये है कि इंसानों को आप कंपेयर नहीं कर सकते कि यार ये ज़ाहिर है मेरे तो पैगंबर है मैं तो खुद खुद उनको बड़ा कहूंगा लेकिन।
चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका जवाब हो गया, मैं इस बात पे अब आपसे बहस नहीं कर रहा, ठीक है? मसला ये है कि मुसलमानों के मुताबिक हज़रत मोहम्मद नेल्सन मंडेला से बहुत बड़े हैं, दुनिया के सबसे अच्छे इंसान हैं। काम तो ये नेल्सन मंडेला के लेवल का नहीं है ना भाई। ठीक है? नेल्सन मंडेला होने के लिए तो फिर कुछ और करना पड़ता है ना। ठीक है? तो बात सिंपल सी है कि हज़रत मोहम्मद की जो अच्छाइयाँ हैं, वो आपकी और मेरी अच्छाई का भी मुकाबला नहीं कर सकती। मेरा आर्ग्यूमेंट हमेशा से ये रहता है कि आप जिसको नबी मान रहे हैं, यार वो आपके मेरे मॉरल स्टैंडर्ड पे नहीं पूरा उतर रहा, तो हम क्या करें? ठीक है, ये बातें हैं। तो ये बार-बार मुझसे ये कहते हैं जी आपने कभी कोई बात नहीं की अच्छाई की, ये नहीं की, कोई नहीं की। यार कंपैरेटिवली हज़रत मोहम्मद में भी कुछ अच्छी बातें होंगी, ये कौन-सा इतना बड़ा मसला है? और एक अच्छी बात किसी इंसान में निकल आए तो इसका मतलब है फरिश्ता बन जाता है या खुदा बन जाता है, नहीं बनता भाई। आप अगर ये समझते हैं कि मैं हज़रत मोहम्मद की किसी मौके पे एक बात को कहूँगा कि वो ठीक है, तो इसका मतलब है कि मैं हज़रत मोहम्मद को अच्छा कह रहा हूँ। यार ये बहुत लो स्टैंडर्ड है। आप लोग कितने ईगर हैं मेरे मुँह से इस्लाम की तारीफ़ सुनने के लिए। सोचो यार खुद, ठीक है? हाँ। अच्छा जी, आगे चलते हैं। अच्छा जी, हम आगे चलते हैं, हक बरेलवी से बात करते हैं भाई।
हेलो, गालिब भाई आवाज़ आ रही है?
आ रही है भैया, क्या हाल है? कैसे हो आप?
ठीक ठाक, आप सुनाएं कैसे हैं?
ज़बरदस्त। हाँ जी, क्या बात करेंगे?
हाँ हाँ, गालिब भाई मेरा एक ना बड़ा सिंपल सा सवाल था, वो ये था कि ये जो स्ट्रीम यार्ड पे जो आप ये स्ट्रीम करते हैं और अब जैसे आपके पास जैसे मैं कोई गेस्ट आया हूँ तो अ, आपके पास मतलब ये तरीका होता है कि आप पता लगा सकें गेस्ट कहाँ से है या कुछ भी इसके हमारे बारे में?
हाँ। नहीं यार, कोई तरीका नहीं होता।
अच्छा मतलब अगर मैं किसी की भी स्ट्रीम में जाता हूँ जैसे वो कैसर राजा वगैरह होते हैं तो उनमें मतलब
हाँ, ये है कि आप जिस जिस फेसबुक या यूट्यूब मतलब नेम से लॉगिन करते हैं, वो नज़र आ सकता है।
अच्छा तो उसके लिए अगर मैं अपना मतलब दूसरा फेक अकाउंट बना लूँ।
हाँ, मगर वो किसी मुसलमान के पास आप इस तरह ना जाएँ कि वो आपको पता चल जाए, उसको आपका रियल फेस भी नज़र आ सकता है। अगर वो थोड़ी
नहीं नहीं मैं नया बिल्कुल नया अकाउंट बनाऊं और कैमरे पे भी टेप लगा दूं।
हाँ, तो फिर तो कुछ नहीं होता।
फिर पक्की बात है ना कुछ नहीं होता?
हाँ, फिर नहीं होता कुछ। हाँ।
ठीक है मैं उस अकाउंट पे किसी को ऐड भी नहीं करूंगा किसी बंदे को भी।
आपने अगर लॉगिन करना है तो आप फिर फेसबुक, यूट्यूब से ना करें लॉगिन। आपने स्ट्रीमयार्ड को अलाउ नहीं करना फेसबुक, यूट्यूब का एक्सेस। आपने विदाउट दैट जाना है, फिर ठीक रहेंगे आप, फिर आपको नहीं पकड़ सकेगा।
अच्छा।
फिर हो वरना हो सकता है कि उसको आपकी कुछ इन्फॉर्मेशन चली जाए। और आप ये बात याद रखिए, जिन हज़रात का आपने नाम लिया है वो कुछ एथियस्ट को ब्लैकमेल भी कर चुके हैं, वाजदी कर चुके हैं। ठीक है?
<laughs> मैंने भी उनकी स्ट्रीम पे जाके उनको ब्लैकमेल किया था।
हाँ।
कैसर कैसर साहब को।
भाई ब्लैकमेल करना कोई अच्छी बात तो नहीं है ना यार।
नहीं नहीं ब्लैकमेल नहीं किया मतलब मैंने उन्हें कहा था कि ना तुम ये मतलब सऊदीया पे क्यों नहीं बोलते ना तो उसने सऊदीया पे कुछ बोला तो मैंने उसके यहाँ मैंने उन्हें कहा था कि आप यहाँ तो बड़ा बोलते हैं, एमबीएस पे क्यों नहीं कुछ बोलते?
आवाज़ आपकी नहीं आ रही यार।
तो वो कुछ बोलने लगे ना, तो मैंने उन्हें कहा कि ज़रा ध्यान से बोलना, ये ना तुम हज करने जाओ और पकड़े जाओ।
चलें ठीक है। <laughs> खैर।
चलें, thank you Ghalib भाई।
चलें सही है, ठीक है, ओके बाय बाय। अच्छा जी। आगे चलते हैं हम। यूनस खान, हेलो। अनम्यूट करो भाई। हेलो। हेलो।
जी, जी, गालिब भाई कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ भाई, आप कैसे हैं?
बस बढ़िया भाई, आप बताइए? मैं ये कह रहा हूँ मैं कह रहा हूँ भाई अगर कोई मतलब मोमिन भाई आए हैं तो उनके लिए मैं आया हूँ, अगर आप परमिशन दें तो।
ज़बरदस्त, क्या बात? क्या हो?
अगर कोई मोमिन भाई आए तो उनके लिए मैं आया हूँ, अगर कोई आए तो आपकी स्ट्रीम पर थोड़ा परमिशन देंगे तो फिर मैं आप रोक सकते हैं आप मुझे स्ट्रीम में।
यार ये तो सोलो सेशन है भाई, मैं किसी को भी नहीं रोकता इसमें, ठीक है? सही है, तो आप चलें, बहुत शुक्रिया फिर आपका, thank you.
Thank you भाई।
यार ये क्वेश्चन प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे मैं लोगों के मलाखड़े तो नहीं कराता, ठीक है? हाँ जी। अच्छा जी, आगे चलते हैं। आज़ाद इंसान से बात करते हैं। हेलो। हेलो।
हेलो गालिब भाई, आपको मेरी आवाज आ रही है?
आ रही है, मगर अपने मुंह से माइक थोड़ा दूर करें, बहुत ही ज़्यादा आ रही है।
आ रही है?
हाँ जी, आ रही है। क्या बात करेंगे?
ओके। ओके। अच्छा गालिब भाई, अम, अ, मैंने आपसे कुछ ये शेयर करना था कि अ, ये मुसलमानों में अ, इतनी एक्सट्रीमिज्म क्यों है कि हम अगर हम में से कोई या फैमिली में कोई अगर अपना दीन छोड़ देता है या कुछ इस्लाम से हट जाता है तो पूरी की पूरी फैमिली आखिर उसको क्यों छोड़ देती है? मैं इस बात पे काफ़ी परेशान था, तो मैंने देखा एक, एक मुझे आयत मिली, इसमें कुरान की एक आयत है कि अ, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। तो कि तुम नेकी तक उस वक्त तक नहीं पहुंच सकते जब तक कि तुम अ, किसी ऐसी चीज की कुर्बानी ना करो जो तुम्हें सबसे ज्यादा अजीज हो, समथिंग लाइक that. तो अ, बस मैं ये आपसे शेयर करना चाहता था कि मेरी फैमिली को जब मेरे बारे में पता चला ना, तो क्योंकि मैंने एक जगह पे इंटरव्यू दिया था, वो इंटरव्यू मैंने फॉरवर्ड किया, आपको भी मैंने खैर ईमेल्स की थी, तो मुझे रिस्पॉन्स तो नहीं मिला, लेकिन what happened कि ऐसे मेरी फैमिली ने मुझे छोड़ा है, तो मुझे लगता है शायद उन्होंने भी नेकी हासिल करने के लिए मुझे भी छोड़ दिया है। तो I was very devastated, very बहुत परेशान था आज मैं इस चीज़ को लेके कि अ, मज़हब एक प्राइवेट मामला होना चाहिए।
आप पाकिस्तान में तो नहीं है ना?
एक सॉरी?
पाकिस्तान में तो नहीं हैं आप?
आपकी आवाज़ नहीं आई गालिब भाई। नहीं, नहीं, मैं गालिब भाई मैं पाकिस्तान में नहीं हूँ, मैं यूरोप में होता हूँ।
मैं कह रहा हूँ आप
<clears throat> मैं यूरोप में होता हूँ। तो अ, उम, जब उन्हें पता चला कि
तो ये आप बात याद रखेंगे, आपने बता तो दिया है मगर फैमिली वाले फिर दुश्मन भी बन जाते हैं ना, आप पाकिस्तान जाएँ, आपको आपको पता है कि आपकी तरफ कनेक्शन का कुछ इश्यू है।
हेलो?
चल रहा। हुँ।
मैं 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 अब सही सुन पा रहा हूँ आपको। अब ठीक है आवाज़ अब ठीक है आवाज़।
तो अपनी पाकिस्तान जाते हुए अपनी सेफ्टी भी ध्यान में रखें, ये ना हो कि आपको फैमिली में से कोई कर ले, ठीक है? कि आपने इस्लाम के खिलाफ फलाँ चैनल पे जाके बातें की थी, तो ये भी आप तो ब्लास ब्लास्फीमर हैं, तो आपको ब्लास्फीमर कराया हो।
जी, जी, जी।
ये भी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। ठीक है? तो ये बात तो है मगर बात अब इस बारे में हम क्या कह सकते हैं क्योंकि पाकिस्तान में या इस्लामी मुल्कों में लोगों की अपब्रिंगिंग ऐसी की जाती है। अभी कल मैं एक क्रिश्चियन का इंटरव्यू सुन रहा था जो कि अमेरिका में क्रिश्चियनिटी को क्रिटिसाइज़ करता है। उसकी फैमिली ने तकरीबन सारी ने उसे छोड़ा हुआ है। तो ये चीज़ें सब मज़हबों में होती हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं होती। आपको पता है कि इंडिया में जब कोई हिंदू जो है, जो कि हिंदू बैकग्राउंड से होता है, वो सिर्फ़ कास्ट से बाहर शादी कर ले, तो उसका भी हुक्का पानी लोग बंद कर देते हैं, ठीक है? तो हर मज़हब कुछ ना कुछ चीज़ को टैबू समझता है और इस्लाम का टैबू ये है कि आप इस्लाम छोड़ दिया आपने जी, आप काफ़िर हो गए हैं, तो काफ़िर से तो जी हम दोस्ती नहीं रख सकते क्योंकि कुरान में आयतें हैं। तो ये बातें हैं और मैं अगर आप मुझसे पूछते तो मैं तो यही कहता कि आप अपनी वीडियो अपने रिश्तेदारों को मत भेजें, ठीक है? फैमिली को और इस चीज़ को थोड़ा-सा डिफरेंट कर लें तो बेहतर होता है, ठीक है? ये बात है।
अ, जी, गालिब भाई वो मेरे कनेक्शन का कोई प्रॉब्लम हो गया था।
हुँ, हुँ।
अच्छा, तो अ, ख़ैर आपकी ये ये मैं बीच में चूँकि ऑफ़लाइन हो गया था तो मैं मैं दोबारा से सुन लूँगा आप आपने जो इसका रिस्पॉन्स दिया है।
हुँ।
अ, मैं ज़रा रिफ्यूट करना चाहता हूँ ये जो आपके पहले कॉलर आए थे जिन्होंने ज़िक्र किया था कि मोहम्मद साहब ने 50 साल की उम्र के बाद ज़्यादा शादियाँ की थी, क्या उस पे मैं कुछ कमेंट कर सकता हूँ?
हुँ। हाँ जी, कर लें।
अच्छा, thank you. हाँ, उम, मैं समझता हूँ कि जो मोहम्मद साहब की शादी थी ना ये हज़रत ख़दीजा से, that was totally financially dependent और अ, because वो बहुत बड़ी बिज़नेस वुमन थी और उनसे जो बेनिफिट्स हुए रसूलुल्लाह को उसकी वजह से उन्होंने शादी की थी और वो चलाई भी उस वक़्त तक जैसी उनकी जब डेथ हुई है हज़रत ख़दीजा की, उसके बाद से शादियों की लाइन लग गई है। तो जब because she was very strong woman उसकी वजह से उनकी ज़िंदगी तक उन्होंने कोई दूसरी शादी नहीं की, कोई तीसरी शादी या 10वीं शादी नहीं की। तो मैं टोटल ये समझता हूँ कि इसकी रीज़न ये है कि अ, अ, उनका फाइनेंशियल डिपेंडेंट होना वाज़ the reason कि उन्होंने उनकी एज तक अ, उनकी ज़िंदगी में कोई शादी नहीं की। इसके बारे में आप क्या कहते हैं?
ये आपकी बात पार्शियली ठीक है, मैं इसको मैं यही तो मेरा वो है ना कि ये बात है।
क्योंकि यहाँ पे ना गालिब भाई, काफ़ी पाकिस्तानी लोग हैं जिन्होंने अ, यूरोपियन लड़कियों से शादी करके ना पीआर ली हुई है और जब ये इस चीज़ का अथॉरिटीज़ को पता चलता है इवन पीआर रिवोक कर रहे हैं अब ये लोग। ये अ, जो गोरे हैं ये पीआर को रिवोक कर रहे हैं, अगर इन्हें पता चल जाए कि इन्होंने पीआर ली, शादी की और एक यूरोपियन लड़की के साथ इतना अरसा रहे और फिर रेज़िडेंसी रिक्वायरमेंट पूरी करने के बाद जब भी उन्हें पीआर ग्रांट होती है, तो साथ ही वो लोग तलाक दे देते हैं और फिर पाकिस्तान से बुला के या इंडिया से बुला के
यार ये काम पाकिस्तानियों से ज़्यादा मतलब ये और भी लोग करते हैं, ये छोड़ दें आप बात।
मैं आपको बात कह रहा हूँ।
ये बात कहीं और चली जाएगी। हमारे पंजाबियों ने अक्रॉस the border भी कोई हमारे पंजाबियों ने अक्रॉस the border से भी कोई कम तो नहीं लूट मचाई हुई ये वाली।
नहीं, सुन तो लेना। <laughs> वो आपकी बात सही है।
ठीक है?
मैं अब इंडिया की भी मैं कहा है ना कि इंडियन भी
चढ़ता पंजाब ते लहंदा पंजाब इस बारे में बराबर हैं, बल्कि चढ़ता पंजाब तो कुछ मुझे लगता है ज़्यादा ही आगे निकला हुआ है इस मामले में, पंजाबियों ने तो भाई अंत मचाया हुआ है ये।
आप आ आ आ <laughs> आप तो सही कह रहे हैं कि जब इनको पता चलता है कि इन्होंने ब
वो सिर्फ़ पाकिस्तानी मुसलमान को ना कहें, ये इंडिया से भी बहुत लोग ये काम करते हैं और
बहुत है, मैंने मैंने अगर आप मेरी बात सुने ना दोबारा से, मैंने यही कहा, गालिब भाई मैंने यही कहा कि पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश से, अफ़गानिस्तान से ऐसे जितने भी लोगों ने गोरियों से शादियाँ करके पीआर ली हुई है, उनकी पीआर रिवोक हो रही हैं अब।
इंडियन ज़्यादा कर रहे हैं। हाँ।
ठीक है ना? तो हुज़ूर पाक स स हुज़ूर पाक ने भी तो बेनिफिट लेने के लिए वो शादी की थी जो कि फिर 25 साल चलाई, डेथ होना ये उनकी उनके अ, एक क्रेडिट है उनके पार्ट पे कि उन्होंने फिर भी 25 साल चला ली शादी। और वो चूँकि वो सारा पीरियड बेनिफिट का था ना, जब वो चली गई तो उसके बाद फिर लाइन लग गई। <laughs> तो अ
देखें, असल में ना ये भी इसके बहुत एंगल्स हैं हज़रत मोहम्मद की ज़्यादा शादियों के। पुराने ज़मानों में जो कोई ट्राइब्स के लीडर्स होते थे, बड़े-बड़े आदमी होते थे, वो अपने आप को ये भी जताने के लिए कि इसकी इतनी बीवियाँ हैं, ये भी एक ज़्यादा स्टेटस सिंबल भी था। ये सिर्फ़ यही नहीं है कि सिर्फ़ इसका सेक्स से ताल्लुक था। ये स्टेटस सिंबल भी था कि एक आदमी की इतनी लौंडियाँ और इतनी बीवियाँ। बादशाहों की 100-100 होती थी। दाऊद की 100 बीवी थी, सुलेमान की 1000 बीवी थी।
हुँ, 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 हुँ।
लिखा हुआ है इन्होंने।
सही।
चलें उनकी हिस्ट्री झूठ है, सच है, जो भी है, मगर बनी इसराइल के जितने भी बादशाह नीचे आते थे, उनकी बीवियाँ बड़ी-बड़ी होती थी। कोई उन्होंने उर्दन से की होती थी, कोई उन्होंने फ़लस्तीनी से शादी की होती थी, कोई किसी से की होती थी। बड़ी-बड़ी औरतों से शादियाँ करते थे।
बिल्कुल, सही है।
ये एक सिंबल ऑफ पैट्रियार्की भी है, ज़्यादा शादियाँ करना।
लेकिन फिर भी अ, पॉज़िटिव सेंस में तो नहीं नाम कह सकते, है तो नेगेटिव ही ना।
नहीं, पॉज़िटिव सेंस में तो हम बिल्कुल भी नहीं कह रहे हैं, हम तो ये बात कर रहे हैं कि हज़रत मोहम्मद ने बाद में शादियाँ इसलिए की कि वो बाद में एक ट्राइबल चीफ टाइप की चीज़ बन गए थे।
हुँ।
ठीक है?
ब बिल्कुल, बिल्कुल।
पहले वो एक आम इंसान थे।
बिल्कुल सही। हुँ, सही बात सही बात है। तो चलें गालिब भाई बहुत-बहुत शुक्रिया।
ठीक है?
वैसे आज दिल थोड़ा उदास था तो I thought कि मैं आपसे शेयर करूँ अपनी ये वाली बात कि फैमिली में कैसे
मैंने आपको कहा है ना मैं हर हर अपने दोस्त से ये कहूँगा चाहे वो एक्स मुस्लिम हो, एक्स क्रिश्चियन हो, चाहे एक्स हिंदू हो। जब आप मज़हब छोड़ते हैं तो ये फ ये कि अपनी फैमिली को बताना है ये एक बड़ा सोच समझ के करने वाला फैम म मसला है।
हुँ।
2 साल बाद में मेरी फैमिली को समझ आई थी कि मैं मज़हब छोड़ चुका हूँ। ठीक है?
हुँ।
दो 2 ढाई साल बाद, क्योंकि मुझे ये बात याद है शायद 2012 में
गालिब भाई मेरा भी 2 साल बाद ही पता चला, अंदा अंदाज़न हो गया मुझे।
शायद 2012 में या 11 के एंड पे जाके पता उनको चला था कि मैंने मज़हब छोड़ दिया। मुझे ये भी कहा जाता था तुम चर्च नहीं जा रहे, मैं कई बार बीच में चला भी जाता था, ठीक है? तब मैं ज़रा इतना कोई वो नहीं था। फिर आहिस्ता-आहिस्ता फिर मैंने हिम्मत बंधाई, फिर मैं नहीं जाता था, ठीक है? तो ये चीज़ें चलती रही हैं ज़िंदगी में, ठीक है? तो ये मेरे ख़्याल में आपने जल्दी की है
हुँ। हुँ।
कि आपने अपनी फैमिली को बताया, आपको सोचना चाहिए था।
ओके
ऐसे मत करें आप लोग कि अपनी ज़िंदगी को दाँव पे लगाएँ। ये मैं सबसे कहता हूँ, हमेशा। ठीक है?
गालिब आप ठीक कह रहे हैं मैं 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 100% एग्री करता हूँ बट आप अ, क्या क्या फैमिली को छोड़ना चाहिए था?
ये बात याद रखें कि मज़हब मैंने छोड़ा है।
फैमिली के पार्ट पे अगर आप देखें क्या
मतलब मैंने छोड़ा है ना तो इसका मतलब ये नहीं है कि हर इंसान उन रीज़न्स को समझ जाएगा जिस वजह से मैंने छोड़ा है। ये बात मैं हमेशा करता हूँ। ठीक है?
ओके, सही, सही।
ये बात।
ठीक है गालिब भाई, thank you very much आप फिर आगे चलें।
ये आप ये नहीं समझ सकते कि आप ये बात मत समझें कि आपने जो मज़हब छोड़ा था वो आपको एकदम आपने एक चैनल पे वीडियो कर दी तो आपको कर देना चाहिए था। ठीक है? ये नहीं करना चाहिए था। आपको सोचना चाहिए था। Give it some time, think. अ, ये बात याद रखें, नया एथियस्ट ये खुद नहीं समझता कि उसके मज़हब छोड़ने के रिपरकशंस क्या होने हैं। मैं आपको एक बात बता दूँ, मुझे तकरीबन-तकरीबन कोई 14-15 साल हो रहे हैं मैं एथियस्ट हूँ। ठीक है? और अगर मैं ये सोचूँ ना कि पहले 5 साल में कुछ चीज़ें डिफरेंट हो सकती तो मैं लिटरली अगर मुझे दोबारा रिलिव करने का मौका मिले, तो बहुत सी चीज़ें ऐसी होंगी जो कि मैं वैसे करूँगा ही नहीं, जो जैसे हुई हैं मेरी ज़िंदगी।
हुँ, हुँ। ओके।
ठीक है? अगर मेरे पास कोई Ghalib Kamal मुझे उस टाइम मशवरा देने के लिए होता ना कि हाँ जी, मैं ये करने लगा हूँ, करूँ या ना करूँ? तो मैं अपने आप को जो मशवरे देता ना वो बड़े डिफरेंट होते, ताकि मैं ज़िंदगी में बहुत से मसलों से बच जाता। ठीक है? ज़रूरी नहीं है कि आप मुल्हिद होने की प्राइस पे करें। नो। मैंने की है, मगर क्या मुझसे कोई पूछे कि जी आप वाक़ई करना चाहेंगे वो प्राइस दोबारा भी पे? नहीं, मैं नहीं करना चाहूँगा। मैं चीज़ों को वाइज़ली करूँगा कि काम भी हो जाए और लाठी भी ना टूटे।
तो आप लोगों का एटीट्यूड ये होना चाहिए। अब कोई शहादत नहीं चाहिए, कोई आपको सवाब नहीं मिलना लोगों को बता के कि आपने आप एथियस्ट बन गए। कोई लोगों से बहस करके आपको कुछ नहीं मिलना। और ये बात याद रखिएगा कि ये एक तारीख का धारा है। जो बातें मैं कर रहा हूँ सोशल मीडिया पे वो आपकी फैमिली तक भी पहुंचनी है। आज नहीं पहुंचेंगी तो कल पहुंचेंगी। मैं आपको एक सिंपल बात बताता हूँ। आपके भी बहन भाई होंगे, मेरे भी बहन भाई हैं, रिश्तेदार हैं, आपके भी मेरे भी हैं। आप अपने किसी बहन भाई से, अपने माँ बाप से बात करेंगे ना कि आपने मजहब छोड़ दिया, तो ऐसा शदीद रिएक्शन आएगा कि आप सोच भी नहीं सकते।
जी, जी।
ठीक है, वो आपको एकदम शैतान बना देगा, वो कहेगा तुम बेवकूफ हो, तुम गधे हो, तुम फलां हो, तुम ढिमका हो, ऐसी बहुत सी बातें कर देगा आपके साथ। मगर आपके वही बहन भाई तीन तीन चार चार बच्चे पैदा करेंगे। और ये बात याद रखिएगा कि कल को उन्हीं बच्चों में से कोई ना कोई मुल्हिद निकलेगा, क्योंकि वक्त अब उधर को जा रहा है। और वही लोग, ये मेरी बात आप लिख लें आज, जितने भी मुल्हिद सुन रहे हैं, एथियस्ट सुन रहे हैं, मेरी बात लिख लें, आपकी वो बहनें, आपके वो भाई, साले सालियां, आपकी बीवी, आपके और बहुत से आसपास के लोग जिनको आपका एथियस्ट होना एक आंख नहीं भाता, कल को जब अपने बच्चे एथियस्ट निकलेंगे ना तो वो खुद एक्सक्यूज देंगे कि नहीं जी हम अपने बच्चों को छोड़ तो नहीं सकते, हमें तो कोएग्जिस्ट करना सीखना है। मेरी आंखों के सामने ये हुआ है। वो लोग जो अपने बहन भाइयों को की होमोसेक्सुअल टेंडेंसी को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, आज उनके अपने बच्चे जब होमोसेक्सुअल निकले हैं ना तो वो बर्दाश्त करते हैं। आज मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो कि साठ साल की उम्र में जाके सिर्फ अपने बहन भाइयों को रिजेक्ट करते थे कि वो एथियस्ट हैं, ठीक है, आज अपने बच्चों की वजह से खुद एथियस्ट बन चुके हैं। उन्होंने इमामत अपने बच्चों को दे दी है। क्यों? तो ये बात याद रखें कि लोग आपको रिजेक्ट सिर्फ इसलिए नहीं करते कि आप उनके नजरिए से इख्तलाफ करते हैं, लोग आपको इसलिए भी रिजेक्ट करते हैं कि वो सेल्फिश हैं। ये समझने की बात है, बहुत बड़ी समझने की बात है कि लोग आपको रिजेक्ट इसलिए भी करते हैं कि वो सेल्फिश हैं। उन्हें लगता है कि आप उनके वजूद के लिए, उनके सर्वाइवल के लिए खतरा हैं। आप उनकी बेटियों को, उनकी बहनों को, उनकी बीवियों को कुछ ऐसी बात सिखा देंगे जो जिनकी वजह से उनकी अथॉरिटी में कमी होगी, उनके बच्चों को कोई ऐसी बात, आप उनके बच्चों पे बैड इन्फ्लुएंस बन सकते हैं। हालांकि कल को वो बच्चा खुद एथियस्ट निकल आए तो फिर ये लोग जो है ना वो उस इन, वो उनको बर्दाश्त करेंगे, उनकी बात से एथियस्ट बनेंगे। ठीक है, तो ये बातें आप अच्छे तरीके से समझ लें।
ठीक है, जो आपको आज नहीं बर्दाश्त कर पा रहा ना, कल उनके अपने बच्चे इस तरह होगा उनके साथ। क्योंकि दुनिया अब ऐसी ही है। जिनके बच्चे नहीं हैं उनके पोते होंगे। ये हो ही नहीं सकता कि आज से 30 साल बाद जो लोग आज आपको रिजेक्ट करते हैं उनकी फैमिली में कोई और एथियस्ट ना निकले। ये नहीं हो सकता। दुनिया में जो फिनोमेना सबसे ज्यादा बढ़ रहा है वो इररिलीजन है। लोग मजहब छोड़ रहे हैं, इस्लामी दुनिया में भी छोड़ रहे हैं। इस्लामी दुनिया आज से 50 साल बाद बहुत ऐसी सिचुएशन में होगी जहां पे दुनिया आग लगी होगी, हर तरफ मुल्हिद फिर रहे होंगे और इनको बर्दाश्त करना पड़ेगा। ठीक है, ये नहीं होगा कि ये तब भी लोगों को मॉब लिंच कर सकेंगे। जब 20-25% 30% लोग एथियस्ट होंगे तो फिर ये उनको मॉब लिंच नहीं कर सकते। फिर फिर सोसाइटी के पास सिर्फ एक ही चारा होता है कि वो एक्सेप्ट कर ले। ये बात याद रखिए।
हाँ, गालिब मैं एक बात छोटी-सी करना चाहता हूँ, जब मैं ज़्यादा अब टाइम नहीं लूँगा, बिल्कुल मुझे समझ आ गया आपने बहुत अच्छे से मुझे एक्सप्लेन किया, I am very thankful to you. अ, मैं काफ़ी देर से बोला नहीं तो मुझे बताएँ कि आवाज़ आ रही है ना मेरी?
आ रही है, आ रही है।
अ, गालिब पता है आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि मुझे मैंने मैंने जल्दी कर दी। मैं ब- बहुत ज़्यादा तंग आ गया था। आपको पता है पाकिस्तान से हर मौके के ऊपर कोई ना कोई आती है। हाँ भई, ये कुर्बानी की ईद आ रही है, कुर्बानी करनी है तुमने। फिर ब- डिफरेंट तरीके के सवाल कि ब- कि अपने बच्चे को कुरान की तालीम दे रहे हो, उसको किसी वहाँ पे इस्लामिक सेंटर में भेजा है, यूरोप के किसी इस्लामिक सेंटर में भेजा है, कोई इस्लामी तालीम क्या दी है, कितनी सूरतें याद करवाई हैं। आप अ, ब- जो है अकाउंटेबल होते हैं पीछे अपनी फैमिली को when when it comes to religion. ऐसा आप आज़ाद तो है नहीं, आप जितने भी चाहे यूरोप में चले जाएँ, दुनिया के किसी भी मुल्क में चले जाएँ, तो आप you are always accountable. तो ये रीज़न थी मेरे ओपन अप होने की और अ, इसीलिए मुझसे हुई ये गलती आप आप कह रहे हैं कि I I committed a mistake but मैं तंग आ गया था, मैं कितना अरसा और जीता अ, इस बोझ को अपने सर पे लेके। तो that was the reason Ghalib भाई कि मैं थोड़ा ओपन अप हो गया। तो या
चलें अब आपने जो करना था वो आपने कर दिया, मगर मैं बाकी लोगों को नहीं चाहता कि वो यही करें।
हाँ।
तरीके से, ठंडे दिमाग से सोचें, आपने कहाँ तक रिवील करना है, कहाँ तक नहीं करना।
और
क्लोज़ेटेड एथियस्ट होने में कोई बुराई नहीं है, कुछ नहीं है, आपको कोई सवाब नहीं मिलना यार।
और स्पेशली जो पाक स्पेशली जो पाकिस्तान में है वो तो बिल्कुल भी खामोश रहे, वो तो बिल्कुल ही भी ना बोले। हम लोग चले निकल आए हैं बाहर तो चले हम लोग अ, ज़िंदगी तो हमारी सेफ है ना, जो वहाँ पे है वो तो बिल्कुल ना बोले।
हाँ। चलें ठीक है फिर, सही है। चलें फिर, ओके।
चलें गालिब भाई, thank you very much आप आप काफ़ी तसल्ली दी आपने मुझे। Thank you very much.
चलें ठीक है, ओके, बाय बाय। अच्छा जी, हम आगे चलते हैं भाई। हम्म।
लाइक करते रहें यार, आप लोग super chat, super thanks channel memberships के थ्रू, पेपाल, Patreon इनके थ्रू भी सपोर्ट कर सकते हैं। अब्बास आगा से बात करते हैं। हेलो।
जी, आवाज़ आ रही है आपको मेरी?
आ रही है, क्या हाल है? कैसे हैं आप?
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएँ कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ भाई, क्या बात करेंगे?
अ, मैं वैसे अ, कुछ एक बात आपसे क्लैरिफ़ाई करने आया था, उससे पहले मैं एक ज़रा कमेंट करना चाहता हूँ आपकी बात पे। आपने कहा कि एथियस्ट की औलाद में से उनकी पोते-दोते भी ए अ, सॉरी मुसलमानों की अ, एथियस्ट निकलेंगे। तो ये तो चलता रहता है। कभी हक अ, ऊपर आता है, कभी बातिल ऊपर आता है, तो होता रहता है। आज के दौर में आप देख लें एथियस्ट के अ, औलादें मुसलमान बन रही है या ईसाई बन रहे हैं, जो पहले से एथियस्ट थे। तो ये चीज़ चलती रहती है, इससे हमें ये नहीं होना चाहिए डरना
नहीं, आप इसे हक-ओ-बातिल का मसला बना रहे हैं, ये इंसानी इंसानियत का मसला है। और मसला आप इसे मसला भी समझ रहे हैं, मसला भी नहीं है।
नहीं, मैं नहीं समझ रहा मसला। मैं कहूँ मैं ये कह रहा हूँ
ठीक है और दूसरी बात ये बात याद रखें कि दुनिया में इर्रिलिजन जो है ना, मज़हब छोड़ना वो बढ़ रहा है। आप इस बात को ये कहें ना कि अगर कि हाँ, इतने लोग फलाँ तरफ जा रहे हैं, इतने इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता और आप भी इस रियलिटी को जानते हैं कि इल्हाद बढ़ रहा है। पाकिस्तान में रहते हैं ना आप?
I agree I I agree with you in historically atheism तो कोई चीज़ ही नहीं थी।
आपके आस-पास ही बढ़ रहे हैं। हाँ।
पैंथिज्म चीज़ थी।
हाँ, मगर अब तो है ना, अब तो दुनिया में आपको पता है कि अगर देखा जाए तो इस वक़्त दुनिया में मुल्हिदों की तादाद बहुत ज़्यादा है और बड़ी बढ़ रही है और दुनिया उस तरफ जा रही है कि जब दुनिया मज़हब को असल में एक एक रेमिनेंट ऑफ the past समझ के छोड़ देगी। दुनिया जा रही है उस तरफ।
जी, जी, मैं मैं आपकी बात
आपको पसंद आए या ना पसंद आए, हकीकत ये है कि दुनिया मज़हब छोड़ रही है।
जी, मैंने मैंने हक और बातिल की बात इसलिए की थी कि किसी ने खूब कहा है कि truth is a truth even if you are a minority of one कि पूरी दुनिया भी एक साइड पे हो जाए ना, जो हक होता है वो हक ही रहता है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
बिल्कुल, ये बात तो इल्हाद के बारे में बिल्कुल सच है।
<laughs> ठीक है, मैं मैं religion के बारे में कहूँगा।
हुँ।
एनीवे आपसे मैं बात जो करने आया था
religion तो माइनॉरिटी बना नहीं है ना अभी मगर बन जाएगा। क्यों? क्योंकि ये बात याद रखें कि दुनिया में साइंसी तरक्की ठीक है? इस बात की ज़मानत देती है कि लोगों ने उस जहालत को छोड़ना है जो कि साइंस की तरक्की के रास्ते में हज़ारों साल तक रुकावट बनी रही और उस जहालत का नाम मज़हब है, हम जानते हैं।
जी अ, मैं समझता हूँ एज़ ए मुसलमान ऐसा Islam is not against science at all. मैं हम कहते हैं कि revelation is a word of God and science is a work of God. तो we are
चलें वो एक अलहदा बहस है मगर मसला ये है कि आप ये कह रहे हैं ना कि रुकावट नहीं है। मगर अगर हम ज़मीनी हक़ाइक़ को देखें, तो पूरे इस्लामी मुल्कों में जो साइंस का हाल है एक ही चीज़ डिफरेंट है इस्लामी मुल्कों में और गैर इस्लामी मुल्कों में, वो इस्लाम है।
Science mean you mean science?
मतलब एक ही चीज़ डिफरेंट है जो इस्लामी मुल्कों में और गैर इस्लामी मुल्कों में है, वो वो इस्लाम है और इस्लामी मुल्क साइंस में बहुत पीछे हैं। अब बाकी की कड़ियाँ आप खुद मिला सकते हैं, लोग खुद मिला सकते हैं।
जी। जी, एक ज़माना था जब कि इस्लामी मुल्क सबसे आगे थे दुनिया में साइंस के ऊपर सबसे आगे थे।
वो मुतज़िला आगे थे, मुसलमान आगे नहीं थे।
अ, जो जी, जी, जी। नहीं, नहीं मुज़िल्ला तो ए एक जनरेशन रहे हैं। वो अब अब्बासियों का दौर
तो आप मुझे बताएँ कि मुतज़िला के बाद कब मुसलमान आगे थे? चलें बताएँ आप मुझे।
मुतज़िला तो वो एक जनरेशन ही थे, वो खलीफा मामून तो
हाँ, तो आप मुझे बताएँ ना मुतज़िला के बाद कब मुसलमान आगे थे?
बाद जितने भी आए हैं ये 250-300 साल तक चली है अब्बासियों की।
यार किसके दौर में मुसलमान साइंस में आगे थे बताएँ ना मुझे।
पूरे अब्बासियों के दौर में, सारा अब्बासियों का दौर।
तो अब्बासियों के दौर में तो मुतज़िला ही थे ना भाई।
नहीं, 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 आप गलत सुन रहे हैं, मुतज़िला सिर्फ़ एक ही खलीफा था, अल-मामून जो हारून रशीद का बेटा था, वो ही उसी ने मुतज़िला को सपोर्ट किया।
मेरे भाई मुतज़िला एक मिनट, फॉल ऑफ बगदाद तक मुतज़िला जो है ना, जब तक हलाकू खान ने आगे बगदाद की ईंट से ईंट नहीं बजाई, मुतज़िला और यहूदी भी थे उधर, ठीक है? बगदाद में तो यहूदी और क्रिश्चियन भी थे। आपको पता है कि बगदाद की लाइब्रेरी में किताबें ट्रांसलेट कौन करता था? यूनानी से।
इब्ने इब्ने इसहाक करता था।
नहीं, नहीं, यूनानी से और इब्ने इसहाक को किसने यूनानी से अरबी में ट्रांसलेशन करनी सिखाई थी?
नहीं, नहीं, इब्ने इसहाक ही ब ब मल्टी लिंग्विस्टिक था और उसी ने बहुत सारी
अच्छा, यानी सारी बगदाद की लाइब्रेरी में किताबें वो अकेला ट्रांसलेट करता था।
वो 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 हेड था, Ibn Ishaq was the head of of
मेरे मेरे प्यारे भाई आपको पता है दारुल हिकमत का जो असल में इंचार्ज था तो वो तो एक यहूदी था, ठीक है? और यहूदी बड़ी देर इंचार्ज उसके रहे। आपके इमाम गजाली ने आके दारुल हिकमा के बारे में जो फतवे जारी करने शुरू किए, ठीक है? जिस गजाली के इस्लाम को आज आप फॉलो कर रहे हैं, वही इस्लाम था जिसकी वजह से मुतज़िला को मारा गया, जिसकी वजह से यहूदियों के खिलाफ बातें की गई, जिसकी वजह से क्रिश्चियंस को मारा गया। और आप क्या समझ रहे हैं? अभी एक बात मैं आपको बता दूं, अब्बासियों के दौर तक यहूदी और ईसाई बहुत बड़ी आबादी थे बगदाद की, ठीक है? और आपकी इस्लामी सल्तनत की भी। आपको पता है डोम ऑफ द रॉक किसने बनाया था?
अ, जी नहीं, मुझे उसका नहीं मालूम, लेकिन मैं उससे पहले आपको ब रिफ्यूट करना चाहता हूँ, आप यार 1 सेकंड आप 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 बहुत आगे जा रहे हैं, आप आपने गलत बातें बहुत सारी कर रहे हैं, मुझे उनको रिफ्यूट करने दीजिए एक-एक करके, मैं वही इसलिए आया था।
आपको पता है कि डोम ऑफ द रॉक जो है, जो आपका कुबातुल खिसरा है, हजरत ठहर जाओ। मैं गलत बातें नहीं कर रहा भाई, मैं तारीखी तौर पे करेक्ट बातें आपको बता रहा हूँ।
जी, जी, मैं आपको बता रहा था, आपने कहा मुतज़िला आपने कहा मुतज़िला जो से हैं, वो जब तक वो मंगोल नहीं आए, मुतज़िला इंचार्ज थे, आप बहुत गलत हैं यहाँ पे। मुतज़िला सिर्फ़ एक जनरेशन तक रहे हैं, वन जनरेशन ओनली। इमाम
आपने मुतज़िला की हिस्ट्री नहीं पढ़ी, आप जरा दो किताबें पढ़ लें मुतज़िला पे, फिर मुझसे आगे बात करना।
सर मैंने सर मैंने पढ़ी है, आपको मैं चैलेंज कर रहा हूँ कि आप साबित कर दें कि मुतज़िला एक जनरेशन से ज़्यादा रहे हैं।
हजरत आपके एक मिनट यार, एक मिनट, और ये मियाँ आपके साथ जो है ना, एक मिनट, मैं क्रॉस टॉक नहीं करूंगा। और दूसरी बात है कि आप सिर्फ ये कह देंगे मेरी बात गलत है, उससे गलत नहीं हो जाती। प्रॉब्लम ये है कि अब्बासियों की पूरी हुकूमत में गैर मुस्लिम और मुतज़िला एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्शन थे जो कि उनकी उनकी हुकूमत को चलाने का काम करते थे। उनके वजीर आजम जो थे वो गैर मुस्लिम होते थे। आप क्या बात कर रहे हैं? ठीक है, तो ये बातें, इस तरह की बातें यहाँ नहीं चलती। ठीक है, आप फेंकते जाएँगे और मैं मानता जाऊँगा, ऐसे नहीं होता। और दूसरी बात यह है कि बहस इस बात की थी कि क्या इस्लाम साइंस का दुश्मन है? तो हाँ, इस्लाम साइंस का दुश्मन है। गजाली ने जब मुतज़िला को और उन लोगों को जो कि दारुल हिकमा चलाते थे गलियों में घसीटना शुरू किया, इवन के फॉल ऑफ बगदाद से पहले बगदाद का जो डिक्लाइन है साइंटिफिक वो शुरू हो चुका था और उसके बाद मुसलमान दुनिया में कुछ नहीं कर सके, ठीक है। और ये बात याद रखें कि उस टाइम मुसलमान बेहतर इसलिए दिखते थे क्योंकि क्रिश्चियन वर्ल्ड खुद ब्लैक थी सारी की सारी, वो डार्क एजेस में गई हुई थी, इसलिए मुसलमान बेहतर लगते थे। तो बातें ये करना कि जी वो हम दुनिया के लीडर थे, वो भाई जब आप दुनिया के लीडर थे दुनिया में साइंटिफिक काम सिर्फ चाइना में हो रहा था और चाइना से आपका कोई कॉन्टैक्ट नहीं था, ठीक है। तो बात सिंपल सी है कि इस्लाम साइंस का दुश्मन तो है, ये तो हम जानते हैं। आज भी आप लोग अगर साइंस के थ्रू एक बम बनाते हैं जो कि चोरी करके आप बना लेते हैं पाकिस्तानी, उसके बाद आप कहते हैं कि जी ये इस्लामी बम है, ठीक है। तो इस्लाम ने तब भी जो साइंस होती थी उसके ऊपर सिर्फ लेबल इस्लामी लगा दिया था और उसको इस्लामिक साइंस का नाम दे दिया था। इस्लामिक साइंस कुछ नहीं होती भाई, साइंस साइंस होती है, साइंस का कोई मजहब नहीं होता, ठीक है। और इस्लाम साइंस का दुश्मन है, हम ये बात जानते हैं अच्छे तरीके से। इसके मंदर, मंदरजात पे बहुत लंबी चौड़ी बहस हो, सक, हो सकती है। इस्लाम कुरान खुद साइंस के खिलाफ है, आप क्या बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बातें सिर्फ बातें फेंक देने से कुछ नहीं होता, ठीक है, इतनी सी बात है।
अब मुझे अब कुछ कहने कहने की इजाज़त दीजिए। अ, पहले तो बात है आपने पूरी तहकीक आप कर लीजिए, मुतज़िला की जो आपने बात की है, गलत बात की है। मुतज़िला को तो सज़ा दी गई थी, तभी तो इमाम अहमद बिन हम्बल उनके ऊपर हावी हो गए थे। इमाम अहमद को सज़ा देते थे मुतज़िला फिर जब
इमाम अहमद ने साइंस में क्या किया था उन पे हावी होने के बाद?
नहीं, 1 सेकंड 1 सेकंड मैं मुतज़िला की बात कर रहा हूँ, आप इधर से उधर ना जाएँ, एक बात पे रहें। आपने मुतज़िला की बात की है फिर
मैंने आप बात को मुतज़िला तक महदूद करना चाहते हैं, मैंने मुतज़िला की सिर्फ बात नहीं,
चलें मुतज़िला को छोड़ें, मैं जो बात करने के लिए आया था वो आपने अर्लियर एक बात की थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 साल तक नबूवत का ऐलान
यानी अब इस बात को छोड़ के भाग जाएं इसलिए कि ये बात जो है इसमें कुछ बनना नहीं है हमसे।
मैं मुतज़िला की बात कर रहा हूँ तो आप कहते हैं मुतज़िला पे छोड़ें आप।
मियाँ मैंने मुतज़िला की बात ही नहीं की थी ना। आपका मसला यह है कि आप हठधर्मी से जानबूझ के मेरी बात का सिर्फ एक एलिमेंट पकड़ने के चक्कर में हैं जिससे आप कुछ साबित नहीं कर सकते।
आप
ये मैं आपको दोबारा अर्ज कर रहा हूँ।
बा बा भाई मेरी बात ये है कि आप फेंक रहे हैं ब चीज़ों को, आप विदाउट एनी सोर्स you आप फेंक रहे हैं चीज़ों को। जब मैंने
यार मैं तो आपको किताब भी बता सकता हूँ जो कि मेरी अपनी किंडल में मौजूद है मुतज़िला पे। क्या आप बात कर रहे हो
जी, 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 किताब का रेफरेंस दीजिए, बताइए उसमें आप ये बताइए कि उसमें जब तक मंगोल नहीं आए मुतज़िला इंचार्ज थे। आई चैलेंज
भाई? मैंने तो ये कहा ही नहीं है। मैंने आपको दस बार कहा है कि दारुल हिकमत का इंचार्ज यहूदी था। आपको मैंने कहा है मुतज़िला इंचार्ज है।
नहीं आपने आ आपने कहा जब तक मंगोल नहीं आए सैक ऑफ बगदाद।
आप जानबूझ के मेरे मुंह में बातें ना डालें। ओ मियाँ, मैंने जो बात नहीं की ना उसको करके हीरो मत बनो। सिंपल सी बात है अब्बास आगा, आप जो वो बात कर रहे हो जो मैंने कही नहीं है।
मगर एक बात याद रखना कि आपके सारे बैरूनी, ठीक है, इब्न हैसम, ये सब के सब जिनके नाम की किताबें आज जिनकी आपने पाकिस्तान की फिजिक्स के और बायोलॉजी के कोर्सेज में लगाया ना मुसलमान साइंटिस्ट, वो मुतज़िला थे सारे के सारे, ठीक है, जिनके आप नाम लेते हो ना वो मुतज़िला थे सबके सब, ठीक है। और जिसका अहमद बिन हम्बल और गजाली का नाम ले रहे हो वो गलीज मौलवी थे जिन्होंने असल में उन लोगों के लिए जो कि बगदाद में कोई ऐसा काम कर रहे थे जो कि साइंटिफिक था, उनके लिए जिंदगी तंग की हुई थी, उनको गलियों में घसीटा था। ये बात मैं कर रहा हूं, आप ये बात जो कर रहे हो उसका इस बात से कोई ताल्लुक ही नहीं है। मैं एक प्राइमरीली डिफरेंट बात कर रहा हूं और आप एक खुद से एतराज बना के उसका जवाब दे रहे हो जो मेरा एतराज ही नहीं है। लोगों के सामने, आंखों के सामने आप आंखों में धूल झोंकने की कोशिश कर रहे हो। इंसान को इतने डिसऑनेस्टी से बात नहीं करनी चाहिए, ठीक है। मैंने ये कहा ही नहीं है कि सिर्फ मुतज़िला इंचार्ज थे, आपको किसने कहा ये? दस बार मैं, मैं बात रिपीट कर चुका हूं, मगर आप इतने डिसऑनेस्टी से बात कर रहे हो कि बार बार उस बात को कर रहे हो जो मैंने की नहीं है। मैंने तो ये बात की नहीं, कोई वीडियो पीछे जाके देख लेगा, उसे पता चल जाएगा। तो यही बात, ये बात साफ जाहिर करती है कि आपकी कोई बेसिस नहीं है, क्योंकि आप अपनी बातें मेरे मुंह में डालने की कोशिश कर रहे हैं जो मैं डाल भी नहीं रहा, और फिर उनका जवाब दे के हीरो बन रहे हैं। भाई मैं वो बात ही नहीं कर रहा जो आप जवाब दे रहे हो। जब मैंने वो बात की होगी ना तो फिर उसका जवाब दे के हीरो बनना, मैंने वो बात ही नहीं की है, ठीक है। मगर आप लोगों का प्रॉब्लम ये है कि इस्लाम को आप सिर्फ और सिर्फ मेंढक की फुदकनियों से डिफेंड करते हो, वही कर रहे हो आप। मैंने वो बात ही नहीं की जो आप कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो? तो थोड़े ऑनेस्टी का मुजाहरा करें
यार ये कोई तरीका है अब आपका बात करने का बार-बार म्यूट कर देते हैं, जब मैं बोलना शुरू कर
यार। अब आप मेरे नहीं, एक मिनट ठहर जाओ। अब आप मुझे ये तरीका ना बताओ, जब इतनी देर से आप जानबूझ के मुझे मेरे मुंह पे मेरी बातों को मिसरिप्रेजेंट कर रहे हो तो उसका आपको फिर एक रिएक्शन तो मिलेगा। अब उस रिएक्शन पे मुझे मोरालिटी का या अखलाकियात का लेक्चर या बात कैसे करते हैं उसका लेक्चर देने की कोशिश मत करो।
तो आप ये नहीं उम
आप एक तो इंतहाई डिसऑनेस्टी से बात कर रहे हो और ऊपर उस पर डबल बेशर्मी का मुजाहरा कर रहे हो।
बिल्कुल डिनो डिसऑनेस्टी से बात नहीं कर रहा, आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा
अगर कोई बंदा वीडियो रिवर्स करके देखेगा तो उसे खुद पता चल जाएगा कि ये बंदा उस बात पे लड़ रहा है जो बंदे ने कही नहीं है।
आपने मुतज़िला का ब ज़िक्र किया था कि मैंने किया था ज़िक्र? मैंने तो नहीं किया।
भैया मुतज़िला का जिक्र मैंने किया है, बिल्कुल किया है, मगर मुतज़िला का जिक्र मैंने इसलिए किया कि जितनी इस्लामी साइंस आप आज बताते हो ना, वो सब जिन्होंने जो वो साइंस पेश की थी वो सारे मुतज़िला थे।
क्यों किया था? यही आपने कहा ना जो आप जब मैंने बात की ना कि इस्लाम था, साइंस में बहुत आगे था।
यार फिर एक मिनट अब्बास आगा, एक मिनट, यूं नहीं चलेगा आपकी। मैं आपको पहले कह रहा हूं ना कि ये डिसऑनेस्ट बातें यहां पे नहीं चलेंगी। फिर आप मुंह पे झूठ बोल रहे हो। भैया मैंने जो बात कही वो यही थी कि जितनी इस्लामी साइंस आप आज पेश करते हो, जो आप अपने बच्चों को पढ़ाते हो कि फलां मुसलमान साइंसदान था, फलां मुसलमान साइंसदान था, वो तो मुसलमान थे ही नहीं, वो मुतज़िला थे। आपके मुताबिक तो काफिर थे, वो तो हदीस को नहीं मानते थे, वो तो कुरान की अपनी ऐसी इंटरप्रिटेशन करते थे, वो तो ये नहीं मानते थे कि अल्लाह अर्श पे है।
ठीक है? वो तो ये नहीं मानते थे कि जो कुरान है वो अल्लाह का कलाम है, वो ये भी नहीं मानते थे। वो ये समझते थे कि कुरान जैसा कलाम प्रोड्यूस किया जा सकता है, ये मुतज़िला थे। ठीक है? ये बात है। तो आप जो मर्ज़ी कहें, मेरी बात अपनी जगह पे सही है।
हो गई आपकी बात सर? जी, फिर अगेन अच्छा अगेन
हाँ जी, कहें आप अपनी बात, मैं आपको बात करने से मना नहीं कर रहा, मगर मैं आपको वहाँ पे फैक्ट चेक करूँगा जहाँ-जहाँ आप झूठ बोलेंगे।
अगेन मैंने जो बात की थी, मैंने कहा इस्लाम में साइंस के खिलाफ बिल्कुल नहीं है। आपने यहाँ पे आके बात की मुतज़िला की, आपने फिर ये कहा जब तक सैक ऑफ इराक नहीं हुआ, बगदाद नहीं हुआ, मुतज़िला इंचार्ज थे।
मुतज़िला वाक़ई मौजूद थे तब तक, इसमें तो कोई शक नहीं है, मुतज़िला खत्म तो नहीं हो गए थे?
नहीं, आप नहीं। आपने कहा था वो इंचार्ज आपने कहा था वो इंचार्ज थे, मैंने कहा वो इंचार्ज नहीं थे।
बताएँ आप हुए थे खत्म?
उनका दौर था वो एक
मैंने तो इंचार भाई ऐसे ही आ, खामख़ा फिर वही बात कर रहे हो।
जी, मुझे आप बोलने की इजाज़त देंगे? आप बोलने नहीं दे रहे मुझे।
मसला ये है कि आप मेरे सा मुँह पे मेरी बातों को झूठ मे मेरे मुँह में झूठ डाल रहे हो, ठीक है?
चलें अ, अच्छा मुतज़िला को आप छोड़ें, पहली बात तो मैं आपको ये कह दूँ कि मैं उन मुसलमानों क्योंकि आप आप बात करने नहीं दे रहे हैं आप बात करने नहीं दे रहे हैं।
फिर छोड़े ना इसीलिए क्योंकि आपको जब आपकी बात को पकड़ लिया जाए तो आप लोग फिर भागना शुरू कर देते हो।
आप बात कर मैं नहीं भाग रहा, आप भाग रहे हैं, बार-बार म्यूट कर रहे हैं और मुझे बोलने नहीं दे रहे हैं।
मैं भाग नहीं रहा भाई, मैं तो अभी भी उसी बात पे खड़ा हूँ कि आप डिसऑनेस्टी का फिर वही बात।
अगर आप में हिम्मत है हिम्मत है तो मेरी बात को
फिर वही डिसऑनेस्टी का मुज़ाहिरा कर रहे हो मियाँ, मेरी बात जो मैंने की है उसका मकसद यही है कि जितने मुसलमानों की आप साइंस बताते हो आज वो तो मुज़िल्ला थे, यहाँ तो बता दो मुझे कोई गज़ालियन स्कूल ऑफ थॉट का ऐसा साइंटिस्ट बता दो या हम्बली का बता दो, तो फिर बात कर लेते हैं। जब थे वो सारे मुतज़िला जिनके आप नाम ले रहे हो आज, तो फिर आप ये क्यों मानने से इनकार कर रहे हो कि जिनके अंडर ज़्यादा साइंस हुई वो सारे मुतज़िला थे, बल्कि सारी साइंस ही उनके गिर्द कोई एक बता देना गज़ाली को मानने वाला एक साइंटिस्ट बता दें, बताएँ यार नाम बता दें आप इस्लामी तारीख से, गज़ाली स्कूल ऑफ थॉट का एक साइंटिस्ट, हम्बली का एक साइंटिस्ट बता दें चलें प्लीज।
जी, जी। पहली बात तो ये है कि मैं मुतज़िला को काफ़िर नहीं समझता। मैं नहीं मैं उनसे कुछ किसी चीज़ में डिसएग्री नहीं
तो इतनी देर आपको ये स्टेटमेंट देने में लग क्यों गई फिर?
नहीं, नहीं, आप आपने यार आप मुझे बोलने क्यों नहीं दे रहे यार?
और इतनी देर से फिर आप उनका कातिल, उनके कातिल गज़ाली और हम्बल को क्यों डिफेंड कर रहे हैं?
आप मुझे क्यों नहीं बोलने दे रहे? क्या प्रॉब्लम क्या है आपको यार?
मसला ये है ना कि आप बता दें ना फिर आप उनके कातिलों को क्यों डिफेंड कर रहे हैं?
अगर आप में दूसरे की बात सुनने की हिम्मत नहीं है, तो फिर इसका मतलब आप
मियाँ मेरे अंदर हिम्मत है मगर आप बार-बार बात को टॉपिक से डाइवर्ट करते हो।
आप मुझे आप मुझे मेरा स्टेटमेंट कंप्लीट नहीं होने दे रहे, आप बीच में टोक देते हैं बार-बार। मेरा प्लीज़ मुझे बार मेरा
हाँ, तो मैंने आपसे जो सवाल पूछा आप उसका जवाब दे रहे हैं?
जी, क्या स सवाल कीजिए दोबारा से।
मुझे बताएँ कि आप फिर हम्बल और गज़ाली जो उनके कातिल थे, आप मुतज़िला को अगर मुसलमान गैर मुस्लिम नहीं समझते, तो हम्बल और वो जो जो गज़ाली हैं जो उनके कातिलीन में से थे, आप उनको अच्छा क्यों समझ रहे हैं?
देखिए जी, वो लोग परफेक्ट नहीं थे, कोई भी परफेक्ट नहीं था। हर ज किसी चीज़ में वो गलत हो सकते हैं, किसी में सही हो सकते हैं। जो मुस मुसलमान हम समझते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परफेक्ट थे, ठीक है? आपने आपने जो बात की ना साइंस की और इल्म की, कुरान तो बार-बार कहता है, काला रब्बी ज़िदनी इल्मा, कहो कि अल्लाह मेरे इल्म में इज़ाफ़ा कर। अल्लाह ने फिर कहा है कुरान में कि इल्म वाले और बगैर इल्म वाले भी एक जैसे नहीं हो सकते। तो आप कैसे कह सकते हैं कि
उस इल्म से मुराद साइंस है।
ए एव ऑल नॉलेज, एवरी नॉलेज आप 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 साबित कीजिए कि इस्लाम ने कहा
नहीं। ना। उस इल्म से अगर मुराद साइंस है तो मुझे बता दें कुरान से साइंस की डेफिनेशन निकाल के बता दें।
नहीं, आप ये बताइए ना फिर आप ये बताइए कि कुरान साइंस के खिलाफ है या हदीस में लिखा है कि आप साइंस के खिलाफ हैं?
साइंस क्या होती है? हाँ, तो कुरान तो साइंस के खिलाफ है, मैं अभी आपको बता दूँगा, वो तो मसला नहीं है।
जी, बताइए आप साइंस कुरान साइंस के खिलाफ है, बताइए।
हाँ, तो मसला ये है कि कुरान कुरान तो साइंस के तब खिलाफ है जब कुरान 100 साइंस गैर साइंसी बातें करता है।
नहीं, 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 आप ये बताएँ कि कुरान ने कहा हो कि आप साइंस को फ़ॉलो ना करें, ल इल्म को फ़ॉलो ना करें, लॉजिक को फ़ॉलो ना करें। ये कुरान ने या हदीस ने कहाँ कहा है? कहीं नहीं कहा। तो जो मुसलमान फ़ॉलो करता है, इल्म हासिल करता है, वो बिल्कुल इस्लाम के ऊपर रह सक रह कर अच्छा मुसलमान होके एक अच्छा साइंटिस्ट भी हो सकता है। इस्लाम इसके खिलाफ नहीं है।
चलें आप एक अच्छे साइंटिस्ट और एक अच्छे मुसलमान का नाम बता दें मुझे।
जो वो जितने भी अब्बासियों के दौर के जितने भी साइंटिस्ट थे, वो मुसलमान मैं उनको मुसलमान समझता हूँ, वो मुसलमान थे।
वो तो मुतज़िला थे भाई।
बिल्कुल
आप भाई वो तो यही नहीं मानते थे कि कुरान जो है वो अल्लाह ने उतारी है, वो तो समझते थे कुरान मोहम्मद का कलाम है, मुसलमान कैसे हो गए?
अब आप ये कह रहे हैं अब आप कह रहे हैं अल-बैरूनी जो-सा था वो मुतज़िला था, ठीक है? या अल ख़ अल-ख़्वारिज़्मी मुतज़िला था, ठीक है जी?
हाँ जी। हाँ जी, मुतज़िला थे सारे।
जी, जी, ये ये पहले तो ये आप साबित कीजिए कि वो मुतज़िला थे। साबित
यार वो तो फिर <laughs> तो, तो वो तो जो एक बात आँखों के सामने है वो आपको नहीं मान रहे आप उसको तो आप क्या करें?
नहीं, आप आपने कहाँ ये पढ़ा है कि अल-बैरूनी और अल-ख़्वारिज़्मी जो से थे वो मुतज़िला थे, आपने कहाँ पढ़ा है?
क्योंकि देखें, आप ये बात जो कर रहे हैं ना कि वो मुतज़िला नहीं थे, ये तो फिर आप सबूत दें ना इस बात का कि नहीं था।
नहीं, आप कह रहे हैं कि वो मुतज़िला थे। आप कह रहे हैं वो मैं चा मैं चाहता हूँ साबित कीजिए कि वो मुतज़िला थे।
यार सारे कत्ल हुए, गज़ाली ने कत्ल कराए, काफ़िर कह के कत्ल कराए, मुतज़िला कह के कत्ल कराए, आप क्या बात कर रहे हैं?
यानी कि वो 400 साल का दौर जो साइंटिस्ट का था, वो सारे ही मुतज़िला थे। क्या बात है!
400 साल, आप पहले खुद कह रहे हैं कि 400 साल का नहीं था।
अब्बासियों का दौर 400 साल का तकरीबन 400-500 साल का था। मुझे एग्ज़ैक्ट नहीं डेट
हाँ, तो बात ये बताएँ ना, बाकी के आखिर के 200 साल में तो गज़ाली सामने आ चुका था और आपको पता है कि जब बगदाद के ऊपर आया, जब हलाकू आया तो बगदाद में तो आपका तो आपका तो जो खलीफा था वो ये मान के बैठा था कि अगर बगदाद फतह हुआ तो ज़मीन क़यामत आ जाएगी बस। ये कोई साइंटिफिक टेम्परामेंट तो नहीं था ना।
नहीं, उस वक़्त तो अब्बासी अब्बासी तो ब ब 100 साल से बहुत वीक हो चुके हुए थे। वो मातहत थे।
हाँ, तो वो वो पहले आप फिर खुद कह रहे हैं कि पहले 100 साल और फिर कह रहे हैं 100 साल बाद वो वीक हो चुके थे।
नहीं, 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 जो 400-500 साल का दौर था, मैं उनकी हुकूमत जो सी है वो वीक हो चुकी थी।
मतलब क्या बातें कर रहे हैं? चलें आप मुझे एक बात बताएँ ना कि उसके बाद फिर मुसलमान साइंस में क्यों नहीं तरक्की कर सके?
देखिए ये ये मुसलमानों की अपनी ही ये गलती है कि वो इल्म से दूर हो गए, ठीक है? वो कुछ ज कुछ मौलवियों के
इल्म के करीब कैसे हो सकते हैं मुसलमान?
नहीं, ये ये साइंस वगैरह से दूर हो गया, कुछ मौलवियों ने उनको ये पढ़ा दिया कि तुम आखिरत पे ख़ौ अ, गौर व फ़िक्र करो।
तो हाँ, तो गज़ाली मौलवी ही तो था ना, आप जिस हम्बल की बात कर रहे हैं वो भी मौलवी था।
नहीं, मैं ये अ, देखिए मैंने ग़ज़ाली को ज़्यादा नहीं पढ़ा, मुझे अ अ, टू बी ऑनेस्ट मैंने ज़्यादा नहीं पढ़ा, लेकिन वो बहुत वो वो बहुत बड़े इमाम थे, इमाम ग़ज़ाली बहुत बड़े इमाम थे और
तो अहमद बिन हम्बल क्या मौलवी नहीं था? मौलवी नहीं था वो?
आलिम थे बहुत बड़े, खाली जिस हम जिस आज आजकल के दौर में जो हम मौलवी कहते हैं, वो हम उनको वो नहीं कहेंगे कि वो हम ये कहते हैं बहुत बड़े आलिम थे।
तो मौलवी था ना यार, सीधी बात करें।
उनको इल्म बहुत ज़्यादा था, फ़िक़्ह का इल्म था, हदीस का इल्म था, कुरान का इल्म था। अ, लेकिन यह बात
हाँ, साइंस का इल्म तो नहीं था ना।
I don't know उन्होंने कीमी की हिकमत कीमिया हिकमत को किताब लिखी है, उसमें साइंस की बहुत सारी बातें की हैं। अ, कीमिया सादत कीमिया सादत उन्होंने किताब लिखी है, उसमें तो साइंस की बहुत सारी बातें की हैं इमाम गज़ाली ने। तो लेकिन एनीवे टॉपिक जो है इमाम गज़ाली का नहीं है, बाद में जो करने आया था, ये तो मैंने
नहीं नहीं, इमाम गजाली का क्यों नहीं है टॉपिक यार? इमाम गजाली ने मुतज़िला को कत्ल कराया, ठीक है? तो आप कह रहे हो कि इमाम गजाली साइंस का दुश्मन नहीं था, क्योंकि मुतज़िला तो साइंटिफिक टेम्परामेंट को मानते थे ना।
नहीं, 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 उनका जो जो डिसएग्रीमेंट थी ना, वो ये थी कि मुतज़िला जो से थे ना, वो कहते थे कुरान
यार क्या मुतज़िला ने गजाली को कत्ल कराया, मुझे बताएं।
नहीं, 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 गज़ाली इमाम गज़ाली ने आप कह रहे हैं इमाम गज़ाली ने कत्ल करवाया मुतज़िला।
यार मुझे बताएं ना, हाँ इमाम गजाली ने कत्ल कराया था ना, ये तो आपकी तारीखी इस्लाम की किताबें बड़ी भरी पड़ी हैं।
आप ये कह रहे हैं उन्होंने इसलिए कत्ल करवाया कि वो साइंस फॉलोअर्स थे और इमाम गज़ाली साइंस के खिलाफ थे।
बिल्कुल मुतज़िला साइंस फॉलोअर्स थे, और आप जिन लोगों को कह रहे हैं कि वो मुतज़िला नहीं थे, वो मुतज़िला थे।
जी। नहीं, जो इमाम अहमद बिन हम्बल का जो डिसएग्रीमेंट था ना, उनसे ये था।
यार फिर इधर से उधर छलांग, फिर जानबूझ के। देखो मैं बात गजाली की कर रहा हूं और आप छलांगे मार रहे हो अहमद बिन हंबल पे। गजाली ने मुतज़िला को बगदाद की गलियों में ढूंढ ढूंढ के घोड़ों के पीछे बांध के घसीट के मरवाया। ये आपकी इस्लामी किताबों में बातें लिखी हैं। इमाम गजाली ने मुतज़िला के अकायद के खिलाफ किताबें लिखी, ये भी हमें पता है, ठीक है। इमाम गजाली के स्कूल ऑफ थॉट के लोगों ने मुतज़िला को ये कहा कि वो काफिर हैं, ठीक है, और मुर्तद हैं। इवन के उन्होंने तो फिर बाद में ये इस तरह का रिजिड इस्लाम निकाला जिसकी वजह से मुसल इस्लाम जो है जिसका डिक्लाइन हुआ। अहमद बिन हम्बल अहमद बिन हम्बल करते जा रहे हो मियाँ, उसका मसला नहीं है। मसला यह है कि इस्लाम जब अपनी आबोताब में आया ना तो साइंस की मौत हो गई। जैसे क्रिश्चियनिटी जब अपनी आबोताब में आई थी ना तो साइंस की मौत हो गई थी। उससे पहले लैटिन्स और ग्रीक्स जो थे ना वो भी बड़ा साइंटिफिक टेम्परामेंट रखते थे, उन्होंने बड़े बड़े जबरदस्त माइंड्स प्रोड्यूस किए थे। रोमन एम्पायर जो थी उसने बहुत साइंटिफिक एडवांसमेंट की थी। इसी तरह अब्बासियों की एम्पायर या आले उमैया की एम्पायर, जब तक वो नहीं इस्लाम प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हुआ था, जब तक इस्लाम लिखा नहीं गया था प्रॉपर, हदीस की किताबें फलान कहाँ, तब तक इस्लामी दुनिया तरक्की कर ली कर रही थी। जैसे ही हदीस लिख ली, जैसे फिका लिख ली, जैसे ही आप लोगों ने तफसीर लिखी और तारीख लिखी, उसके बाद आप देख लें जैसे जैसे बुखारी और जलालैन, इब्न कसीर, ठीक है, ये सब के सब जैसे जैसे ये किताबें सामने आती गई, उसके बाद आप मुझे ढूंढ के दिखा देंगे मुसलमानों ने कोई काम की किताब भी साइंस पे लिखी हो। जितनी लिखी गई हैं उससे पहले या उस दौर के अंदर लिखी गई हैं। जब ये किताबें आई और इस्लाम अपनी मुंजमिद हालत में सामने आ गया, जब अकायद पक्के हो गए, उसके बाद आपकी साथ ही साइंस की मौत हो गई और इस्लामी दुनिया सारी अंधेरे में डूब गई। और फिर फिर फॉल ऑफ बगदाद हो गया। शायद कोई उम्मीद होती कि दारुल हिकमा की वजह से, बगदाद की बड़ी बड़ी लाइब्रेरियों की वजह से मुसलमान दोबारा साइंटिफिक टेम्परामेंट की तरफ आ जाते। उधर से हलाकू आ गया, हलाकू ने आके सत्यानाश मचाया और उसके बाद मुसलमानों के पास सिर्फ वही इस्लाम रह गया जो कि आज मौजूद है। और मुसलमानों ने साइंस के में कुछ भी नहीं किया। आप जितनी मर्जी रोते रहें, पिटते रहें, कुछ भी नहीं किया आप लोगों ने साइंस में।
आपने आज एटम बम भी बनाया था, चोरी करके बनाया, ठीक है? पूरी हर चीज़ आप चोरी कर रहे हो और तो कुछ कर नहीं सकते आप, ठीक है? तो ये बात है, इस्लाम वजह है scientific decline of Islamic world की वजह है। आप दुनिया में कोई एक ऐसा इस्लामिक कंट्री बता दें जिसकी साइंस में कोई अचीवमेंट हो। आप मैं आपसे जितनी भी बात इस पे करूंगा आप इधर उधर भागते रहोगे, जवाब आपके पास नहीं है, क्योंकि कुछ है ही नहीं, आप बताओगे कहां से। <clears throat> तो अगर इस्लामी दुनिया में इस्लाम है और गैर इस्लामी दुनिया में इस्लाम नहीं है, और इस गैर इस्लामी दुनिया आगे जा रही है और इस्लामी दुनिया और पीछे जा रही है, बल्कि पाकिस्तान जैसे मुल्कों का तो और सत्यानाश हो रहा है। भाई इस्लाम और साइंस का निफाक आप कहते हैं ना कि नहीं है, ठीक है? एक बात है जो कि साबित करने के लिए काफ़ी है कि इस्लाम और साइंस दोनों आपस में दुश्मन है, कि साइंस और दुनिया की हिकमत आज ये कहती है कि कम बच्चे पैदा करो, और इस्लाम कहता है कि नहीं जी बच्चे ज़्यादा पैदा करो, ठीक है? तो ये जो बातें हैं ना, ये साफ एक दूसरे के खिलाफ हैं, इतनी सी बात है। चलें ठीक है, मैंने आगे जाना है अब, बस मैं आगे चलता हूँ अब।
जी, मुझे कुछ कहने की इजाज़त है?
हाँ जी, आपको मैं थोड़ी सी थोड़ा सा टाइम देता हूँ, मगर टाइम मेरा इस शर्त पे कि आप मेरा टाइम ज़ाया नहीं करेंगे।
बड़ी मेहरबानी। बड़ी मेहरबानी आपकी। अ, बात ये है कि आप कुछ भी साबित कर देंगे, ग़ज़ाली साहब ने ये किया या किसी ने ये किया। ग़ज़ाली साहब हमारा इस्लाम है, अल्लाह और उसका रसूल, ठीक है? कोई भी स्कॉलर गलती कर सकता है। मैं किसी स्कॉलर का मुक़ल्लिद नहीं हूँ। आपने ये साबित करना है कि कुरान और अल्लाह का रसूल जो है और अल्लाह वो साइंस के और इल्म के खिलाफ हैं। और मैं आपको ये कह रहा हूँ कि वो इस्लाम साइंस के खिलाफ नहीं है। मुसलमानों ने गलतियाँ की, हम उनको डिफेंड करने के लिए यहाँ पे नहीं है, ठीक है? तो ये आप बेसिक जो मिस ए अ, मिस्टेक कर रहे हैं, वो आप ग़ज़ाली को इस्लाम बना रहे हैं, ठीक है? पहली तो
चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया।
ठीक है?
ठीक है, चलें बहुत शुक्रिया, thank you. आप जो बेसिक मिस्टेक कर रहे हैं वो आप इस बात को नज़रअंदाज कर रहे हैं कि जब कुरान एक बेसिक नज़रिया रखता है कि ज़मीन और आसमान ऐसे बने, ठीक है? जब वो बताता है कि हमने ज़मीन ऐसे बनाई, आसमान ऐसे बनाया, इंसान को मिट्टी से बनाया, फलां ढमकां बनाया, ये साइंस की मुखालफत ही है। क्योंकि साइंस ये कहती है कि इन सब चीज़ों में रिसर्च होनी चाहिए, एविडेंस आना चाहिए और फिर सामने रखना चाहिए। दूसरी बात है, मैंने बीच में इस भाई से पूछा था कि क्या आप साइंस की डेफिनेशन कुरान से निकाल के दे सकते हो? नहीं दे सकते ना। ये कुरान साइंस के खिलाफ इसलिए है कि कुरान हर एक चीज के बारे में एक मुंजमद या स्टैटिक नजरिया पेश करता है जिसे बदला नहीं जा सकता। इस वजह से कुरान साइंस के खिलाफ है और इस्लाम साइंस के खिलाफ है। और हज़रत मोहम्मद भैया, जब आप ये बिलीव करेंगे कि फलां मोजज़े हो सकते हैं, फलां मोजज़े हो सकते हैं, तो आप साइंस के खिलाफ हैं। जब आप ये बिलीव करेंगे कि इंसान मिट्टी से बनाया, अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया, फलां किया ढमका किया, तो यार ये साइंस की मुखालफत ही है ना। क्योंकि साइंस तो इन सब चीज़ों में उससे हंड्रेड परसेंट ऑपोजिट बातें रखती है जो कुरान कहता है। तो आप फिर ये कहेंगे कुरान और साइंस अलाइन करते हैं, I think बड़ी स्टूपिड बात है, ठीक है। और रेहान ने कहा Ghazali did not get them killed because they were science enthusiasts, बस because they thought he thought they were using science in an evil way.
और दूसरी बात है कि सेकेंडली वो ये भी समझता था कि ये कुरान के ऊपर इनके नजरियात बड़े डिफरेंट हैं। मुतज़िला अपने आप को मुसलमान समझते थे, ये बात आप याद रखिएगा। वो ये समझते थे कि कुरान की इंटरप्रिटेशन रैशनल बेसिस पे होनी चाहिए, ठीक है? कुरान की इंटरप्रिटेशन रैशनल बेसिस पे होनी चाहिए बजाय के हदीसों की और रवायतों की रोशनी में। वो ये समझते थे कि अगर कुरान अल्लाह का कलाम है तो अल्लाह की के कलाम की सबसे अच्छी इंटरप्रिटेशन रैशनल बेसिस पे हो सकती है, और वो कुरान की अपनी इंटरप्रिटेशन करते थे। वो कुरान की ट्रेडिशनल इस्लामिक इंटरप्रिटेशन जो ये मुल्ले करते हैं आज, उसके हंड्रेड परसेंट खिलाफ थे। इसलिए गजाली उनके खिलाफ था। गजाली ये समझता था कि हमारे पास एक एंशंट नॉलेज है जो रसूल से चलता हुआ आ रहा है, और वो ये समझते थे कि हमें इस एंशंट नॉलेज की बिल्कुल जरूरत नहीं है, इसे हम ठुड्डा मारते हैं, ठीक है। वो तो ये सवाल करते थे कि अगर लोहे महफूज में कुरान लिखा हुआ था, ठीक है, अगर लोहे महफूज में कुरान लिखा हुआ था तो भाई फिर फलां फलां ऐसी बातें कुरान के अंदर, क्योंकि वो ऐसी आयतें निकाल लेते थे जो कुरान कुरान के अंदर रसूल अल्लाह की पर्सनल जिंदगी पे थी। ये सबसे पहले मुतज़िला ने शुरू किया था। और फिर वो ये कहते थे कि यार फिर ये बातें भी लोहे महफूज पे लिखी हुई हैं, ये उन्होंने बातें शुरू की थी, ठीक है। और ये क्वेश्चंस जो थे वो गजाली को और इसके स्कूल ऑफ थॉट के लोगों को जितने भी थे उनको बहुत ज्यादा तंग करते थे, <clears throat> इस वजह से ये उनके दुश्मन थे। और उनको, और फिर दूसरी बात यह है कि मुतज़िला क्योंकि ज्यादा साइंटिफिक टेम्परामेंट रखते थे, साइंस को मानते थे, वो ज्यादा यूजफुल थे अब्बासियों के लिए, वो इसलिए उनके क्लोज रहते थे। इसी तरह यहूदी और क्रिश्चियन भी उनके क्लोज रहते थे। मैंने इस भाई से पूछा था ना कि डोम ऑफ द रॉक किसने बनाया था या मस्जिद अक्सा किसने बनाई थी। डोम ऑफ द रॉक जो है ना वो एक चर्च या फिर एक बिजेंटीन आर्किटेक्चर में बना हुआ है। डोम ऑफ द रॉक किसने बनाया था? लोग कहेंगे अब्दुल मलिक और मुसलमानों ने बनाया था, मगर मसला यह है कि जो उस इमारत के बनाने वाले थे, जो उस इमारत के नक्शे बनाने वाले थे, वो क्रिश्चियन थे, इसीलिए उन्होंने अपने बिजेंटीन क्रिश्चियन स्टाइल में बनाया था। आया सोफिया का जो स्टाइल है वही डोम ऑफ द रॉक का स्टाइल है, ठीक है। तो ये बात अनकॉमन नहीं थी कि एक हुक्मरान ऊपर मुसलमान हो और नीचे काम करने वाले सारे ऐसे लोग हों जो उसके मजहबी अकीदे से एग्री नहीं करते, क्योंकि कोई दुनिया का हुक्मरान ऐसे नहीं चल सकता जो कि सिर्फ अपने मजहब के लोगों से बात करे, क्योंकि एक सिंपल नॉलेज होता है, ठीक है। नॉन कन्फर्मिस्ट आए हैं, क्या हाल है नॉन कन्फर्मिस्ट?
हेलो गालिब, मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ, सुनाए क्या हाल है?
जी, मैं थोड़ा सा कुछ इस पे ऐड करने आया हूँ। You tackled it very well. आपने जो डिस्कशन की, uh, मैं इसमें एक नया एंगल देना चाहूंगा इस बात में जो a lot of people actually value the golden age of Islam जिसके कहते हैं। तो भाई ये एरिया तो मेसोपोटामिया का एरिया है। ये यहाँ पर जो भी invention, it's an oldest civilization of the world जो 6000 साल पहले थी। यहाँ पर आर्किटेक्चर था, यहाँ पर आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स था।
हम्म।
One of the biggest religions की यहाँ बर्थ हुई है। इनके पास लॉज थे, इनके पास सिस्टम ऑफ गवर्नेंस थी, पॉटरी, You know, um, they had domestication of animals. Um, you name it, they had it. तो हम इसको सेटलमेंट नहीं कहते, हम इसको एक प्रॉपर सिविलाइजेशन कहते हैं, which was advancing and it was quite ahead of its time. लेकिन अगर आप फिर ये कहें कि जो गोल्डन एज ऑफ इस्लाम जो कि सीरिया में, इराक में, फिर आप you see you know some philosophers in Iran, Egypt की तरफ, तो आप फिर क्रेडिट देते हो इस्लाम का क्योंकि Islam ended up invading this these areas. It doesn't mean कि यहाँ पर पहले कोई इंटेलिजेंस नहीं था, यहाँ के लोग कोई तरक्की नहीं कर रहे थे। वो शुरू से ही it was known as the cradle of civilization this area.
Cradle of civilization.
आप ये बताएं कि uh, कोई भी फिलोसोफर, कोई भी साइंटिस्ट, कोई भी someone who has contributed to any field of science has come from Hijaz region, तब हम मानेंगे कि इस्लाम की कोई गोल्डन एज थी। हिजाज रीजन जहां पर बर्थ हुई है इस्लाम की, वहां से आप कोई ऐसा कोई बड़ा फिलोसोफर और थिंकर दिखाएं जो कि उस लेवल का है, जो जिस जो कि गोल्डन एज के जो philosophers and scientist के एट पार हो। जब आपके पास आप I think they try to take credit for the achievements of these individuals जिसमें religion का कोई नहीं है। You're saying that your religious book is not against science, चलें आपकी बात मान लेते हैं, but still it is a religious book. ये एक थियोलॉजी है, ये subject doesn't touch on physics, it doesn't touch on cosmology, it doesn't touch on biology. आज जो हम लोग एडवांस कर चुके हैं साइंसेस में, we know that the earth does not, um, the sun does not revolve around the earth, हमें theory of evolution पता है, we know, you know, uh, uh, the speed of light, all these achievements that have come about, no religion has ever played any role in, in any of these scientific revolutions. So आप उन few individuals जिनकी yes contributions uh, बजाय, you know, they have made a difference to the scientific world. You cannot say कि उस, उनको religion सिखा रहा था. You cannot say, we will not give, let you give credit of those individuals to your religion. क्योंकि आपकी book में it's not a science-based book. It doesn't teach any of the sciences that these people um, developed और जो scientific theory, scientific procedure, इसके बारे में कोई guidance नहीं आपके religion में। किसी religion में ऐसी कोई guidance नहीं है। हिजाज के region में Islam took birth. We have no evidence of any big names, any big scientists or philosophers from that side of the world. अगर होते then we could have said ठीक है, maybe your religion had some role to play. लेकिन फिर भी scientific achievement किसी individual की achievement होती है, उसमें theology का कोई रोल नहीं होता। जी काबिल, ये बस मैं थोड़ा पॉइंट ऐड करना था।
चलें ठीक है, सही है। अच्छा और विपुल रै विपुल Rational ने कहा जितना सभी धर्म मज़हब ने दुनिया में शांति, भाईचारा ख़त्म किया, उतना किसी आइडियोलॉजी ने नहीं किया।
चले मैं
Lots of love from India sir. बहुत शुक्रिया विपुल आपका, thank you. और कुछ कहना चाहेंगे नॉन कन्फर्मिस्ट आप?
नहीं गालिब, मैं चलता हूँ, मैं बस ये ऐड करने आया था। I think जो भी गोल्डन एज को इतना प्रोपोगेट करता है, ठीक है, you can call it the golden age, but don't call it the golden age of Islam. It was the golden age that was that started 6000 years ago.
and it continued. अभी डाउनफॉल इस एरिया में, but you can not give credit to Islam. There were many religions before that और ये लोग पॉलीथीस्टिक टाइम से बहुत अच्छा फेयर कर रहे थे। They were doing they were they were developed civilization. जी गालिब, चलिए आप कैरी ऑन करें।
और दूसरी बात ये है कि अ, इनके बारे में इनके बारे में एक और बात थी कि जब अब्बासी आए ना हुकूमत में, तो इनको अफ़सोस हुआ उन सारी लाइब्रेरीज़ और उन सब कल्चरल और साइंटिफिक एंटरप्राइज़ेज़ का जिनके जिनको इनसे पहले तबाह किया गया था।
ओके जी जी
तो इसलिए दारुल हिकमा इन्होंने इसलिए खोला था वहाँ पे।
हम्म ट्रू
ये समझ ये गए थे कि यार हम दुनिया से पीछे रह रहे हैं साइंस वगैरह में और इन्होंने ये काम शुरू किया था असल में। इसके ऊपर बाकायदा बहुत कुछ लिखा गया है कि क्यों अब्बासी जो थे वो ये सोचते थे कि वो हमें साइंस को आगे लेके जाना चाहिए। ये बात है। चलें नॉन कंफर्म इसमें आगे चलता हूँ, ठीक है?
जी ठीक चलें okay I see you on Saturday okay bye bye.
Thank you. Okay, thank you, bye bye. Okay, sure, sure, okay, bye bye. अच्छा जी, तो अ, विपुल बहुत शुक्रिया और डैश इंडियो ने एक सुपर स्टिकर भेज दिया, बहुत शुक्रिया। आगे हम चलते हैं भाई। कल्चरली मुस्लिम, हेलो।
अस्सलाम वालेकुम गालिब भाई, क्या हाल है? ठीक ठाक है?
वालेकुम सलाम, क्या हाल है? आप कैसे हैं?
बिल्कुल ठीक हूँ। मैं आपकी ना।
आपकी आवाज़ ठीक नहीं है यार। हेलो। यार आपकी आवाज़ ठीक नहीं है भाई। Nothing, hello. Hello. Nothing unmute करें यार। हेलो।
हेलो।
हाँ जी, क्या हाल है? कैसे हैं आप?
अ, जी मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
ज़बरदस्त। हाँ जी, क्या बात करेंगे?
अ, गालिब अ, अ, वैसे आप अगर इसका आंसर करना चाहें तो आप अ, कर सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्जी। आपसे पूछना चाहता हूँ कि मैं ना अभी अ, हारिस और आप दोनों की पुरानी वीडियो देख रहा था, आप में क्या कोई इख्तलाफ बना है, कोई मसला बना है क्या? अगर आप नहीं आंसर करना चाहते तो आप ना करें।
यार देखें अ, जब किसी से आपकी लाइन टोटली डिफरेंट हो जाए, कोई बंदा उन असूलों को तोड़ दे जिन पे वो कभी चलता था, ठीक है? तो फिर आप उसके साथ चल सकते हैं? अगर आप उन असूलों पे चल रहे हो तो आप उसके साथ चल सकते हैं? फिर नहीं चल सकते ना। जब एक बंदे ने ये सोच लिया कि उसने बस एंटी ह्यूमन और राइट विंगर हिंदुत्व और क्रिश्चियंस की वो करनी है, तो फिर आप उसके साथ तो नहीं चल सकते। और मेरा ये इख्तलाफ तो पिछले तीन साल से, दो- ढाई साल से उस बंदे के साथ चल ही रहा था। वो सामने नहीं था लोगों के, और कुछ सामने था भी। ऐसा नहीं है कि आप मेरी और उसकी पुरानी वीडियोस देखें तो कई जगहों पे आपको अंदाजा हो जाएगा कि मेरा और उसका नजरियाती इख्तलाफ है, ठीक है? क्योंकि वो सामने भी बात कई बार ढके छुपे अल्फाज में या फिर इस तरह से हो जाती थी।
ठीक है? मगर मसला ये है कि देखें नज़रियाती इख्तलाफ अपनी जगह हो, मगर जब कोई इंसान इतना बेवकूफ़ हो ना कि उसे पर्सनल लेवल पे ले जाए और जानबूझ के उसे इसलिए पर्सनल बनाए क्योंकि उसे पता है कि नज़रियाती लेवल पे जो उसने पोजीशन ली है वो इतनी गलत है, फिर वो उसे पर्सनल बनाता है, ठीक है? और धमकियाँ दे, ब्लैकमेल करे, तो फिर मसले ख़राब होते हैं, ठीक है? तो ये इश्यूज़ हैं सारे के सारे और इश्यूज़ बड़े सारे हैं अभी, बातें पता चलेंगी आप लोगों को, ठीक है? तो मैं सिर्फ ना मुझे ब्लैकमेल करे बल्कि औरतों को धमकियाँ दे, इतना कावड़ बन जाए कि औरतों को धमकियाँ दे, फिर बातें तो होती हैं ना। देखें एक बंदा बड़ा मुल्हिद बना हुआ है जी, मैं बड़ा मॉरल ज़बरदस्त हूँ और अपने ही दोस्तों को ब्लैकमेल कर रहा है, यानी जब दोस्त डिसएग्री करे तो वो आपको ब्लैकमेल शुरू कर दे, तो फिर बातें तो ख़राब होती हैं ना, ठीक है। और दूसरी बात है कि जितना इंसान चीप होता है वो उसी लेवल की घटिया बातें करता है, ये भी बातें साफ जाहिर हो रही हैं, ठीक है, कि जो जितना चीप है ना उसके जहन में वैसी घटिया बातें ही सिर्फ आ सकती हैं। तो ये बातें भी बड़े अच्छे तरीके से साफ तरीके से नज़र आ रही हैं कि उस बंदे को सिर्फ घटिया लेवल की बातें ही आती हैं, वो नज़रियाती लेवल की क्योंकि जंग नहीं लड़ सकता, वो उसे पता है कि लॉजिक उसकी कमज़ोर है और वो किसी लॉजिकल स्टैंडिंग पर खड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि उसने ज़ाहिर बात है इवन कि वो अपनी बातों के सामने नहीं खड़ा हो सकता। जो बातें वो पास्ट में खुद करता था और जिन लोगों को पास्ट में वो डंके की चोट पे गाली देता था, जिनके लिए बड़े बड़े गलत अल्फाज इस्तेमाल करता था, आज वो उन लोगों से ज्यादा घटिया काम कर रहा है, ठीक है। अगर फर्ज करें ना कि उस बंदे की तीन साल पुरानी वीडियोस आप निकाल के ले आए और देखें आपके वो किसी ऐसे बंदे को जज कर रहा है जो प्रो हिंदुत्व है या राइट विंगर क्रिश्चियन है, और वो बातें सारी आप आज जो वो खुद वीडियोस बना रहे हैं, जो बातें कर रहे हैं, उस पर लगा दें, तो फिर आप उससे पूछें कि यार तू पहले फारग था या अब फारग है। आप लोग खुद से क्वेश्चन कर लें, आप लिटरली जाएं, तीन साल पुरानी उस बंदे की वीडियोस निकाल लें, आप उनको लगाएं, एक तरफ उसकी पुरानी वीडियो निकालें, एक तरफ उसकी नई निकालें, जो उसने उस टाइम संजय दीक्षित को, ठीक है, और वो कालीदासी को और बहुत से लोगों को क्रिटिसाइज किया है, लिटरली वो वीडियोस उठाएं और आज जो वो खुद कर रहा है उसके मुकाबले पे उसे लगाएं और उससे पूछें कि तू तब हिपोक्रेट था या आज है। वो शायद आपको ये जवाब ना दे पाए कि वो तब हिपोक्रेट था या आज था, मगर एक बात याद रखिएगा, जब बंदा पहले कुछ कह रहा होता है और फिर बाद में खुद उसके खिलाफ काम शुरू कर देता है तो वो हिपोक्रेट तो होता है फिर, ठीक है। और घटियापन क्या होता है वो डेफिनेटली हमें नजर ही आ रहा है, ठीक है, ये बातें।
तो ये चीज़ें मैं ऐसे लोगों के साथ नहीं चलता।
चलो सही है जी।
मैं तो शुरू से सच बोलता हूँ, डं डंके की चोट पे जो बात होती है, जो गलत बात होती है वो मैं करता हूँ। जब दूसरे Tunni एक्स मुस्लिम सारे के सारे, सारी की सारी 2 नंबर चीज़ें कर रहे थे, तो जो बातें मैं तब कर रहा था, मैं अब भी वो कर रहा हूँ। तब रिसीविंग एंड पे कोई और था, आज रिसीविंग एंड पे ये हज़रत आ गया तो इसको अब बड़ी तकलीफ़ हो रही है, ठीक है? तो वो बात ये है कि भाई आप जितना मर्ज़ी बकवास कर लो, जो बात सच है वो तो सामने आएगी और आएगी सामने। ये नहीं है कि नहीं आएगी। सामने तो वो आएगी और वो कहीं नहीं जा रही, ठीक है? और मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ कि आप लोग ख़ास तौर पे देखें, हिंदुस्तान में हिंदुत्वा और हिंदुत्वा के लिए वीडियोस बनाना बड़ी दुनिया बना रही है। पाकिस्तान में पाकिस्तानियों को अकल सिखाने के लिए वीडियोस बनाने वाले चंद लोग हैं, ठीक है? और हमारा काम ख़राब करने वाले इस तरह के घटिया लोग जब बात करेंगे तो हम उनके खिलाफ बात करेंगे, ठीक है? क्योंकि ये असल में हमारा मसला पाकिस्तान है। पाकिस्तान में एक्सट्रीमिज़्म कैसे बढ़ रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, वो है। हिंदुस्तान के लोग हैं जो अपनी फाइट बहुत अच्छी लड़ रहे हैं, हमारे पास कोई नहीं है। लिटरली इस टाइम मैं आपको ये बता देता हूँ कि मुझे आप मेरे अलावा दूसरा नाम बताएँ जो अब प्योरली पाकिस्तान के लिए या जो हर गलत को गलत कह रहा है, जो कि ह्यूमन राइट्स की बात कर रहा है, कोई भी नहीं है, ठीक है? जो मुल्हिदों की तरफ से चलें, हम जानते हैं और बहुत से लोग हैं जो कि पाकिस्तान में मुस्लिम होते हुए या सेकुलर बेसिस पे करते हैं, जो इल्हाद का पर्सपेक्टिव है वो तो ख़त्म हो गया ना, वो तो हम ही कर रहे थे ना। तो अब एक बंदा जो है वो जानबूझ के जाके घटिया लेवल के ऊपर बैठ जाए तो फिर आप क्या कर सकते हैं? फिर आपको सच तो बोलना पड़ेगा। सच तो यही है कि हिपोक्रेसी चल रही है, सिर्फ और सिर्फ जो घटिया चीज़ें हैं उनको जानबूझ के सपोर्ट किया जा रहा है ताकि उनको किया जाए। या फिर दूसरी बात यह है कि मुझे समझने में बहुत बड़ी गलती हुई है, ये बंदा पहले ही ऐसा था। हाँ, मुझे पता तो था कि बहुत से लेवल्स पे ये आदमी जो है इसके कंसेप्ट कमज़ोर हैं, चीज़ों को समझता नहीं है, ठीक है? ये मैं अच्छे तरीके से समझाने में मैंने बहुत टाइम ज़ाया किया है, एक एक दिन में आठ आठ घंटे ज़ाया किए हैं समझाने पे, ठीक है? चीज़ें समझाने पे, चाहे वो एवोल्यूशन हो, चाहे वो ह्यूमन राइट्स हो, होमोसेक्सुअल्स के राइट्स हो, ट्रांसजेंडर्स के राइट्स हो, वुमेन राइट्स हो, बाकायदा ट्यूशन दी है, ठीक है? मगर प्रॉब्लम वही है एंड पे कि इसका मतलब है कि या तो बंदे में काबिलियत नहीं है या बंदा बहुत बड़ा दो नंबर है। और बात यह है कि ये दूसरी जो बात है ना, मुझे वो ज़्यादा सही लगती है, ठीक है? क्योंकि एक इंसान का पता तब नहीं लगता जब वो आपका दोस्त हो, जब वो आपका दुश्मन बने ना तब पता लगता है कि वो कितना घटिया है।
जी।
और आपको पता लग रहा है कि जिस लेवल की घटिया बातें एक बंदा कर रहा है उससे आपको अच्छे तरीके से पता लग रहा है कि यार इतनी घटिया बात करने की जरूरत किसी को पड़ती क्यों है, क्योंकि वो बंदा घटिया होता है। वो ये जाहिर करता है कि यार मैं घटिया हूँ।
ठीक है, ये बातें हैं।
जी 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 इस पर अगर हो सकता है आपकी बात है।
यार मुसलमान हम पे मुसलमान पाकिस्तानी मुल्हिदों पे हँस रहे हैं और यार तुम इस बंदे को करते थे।
जी मैं मैं बिल्कुल यही बात करने लगा था कि अगर आपकी बात सच है उनका मौक़िफ़ जानेंगे लेकिन यार ये हमारे पाकिस्तानी वो एथियस्ट हो गए भी वैसे के वैसे ही हैं।
ये तो वो इसलिए कि वो एथियस्ट बस एथियस्ट भी ऐसे ही बने हैं ना फैशन में। अगर कुछ समझ के या देख के बने होते तो फिर उनको पता होता ना। तो बात ये है, ठीक है? ये मसले हैं।
चलो।
नज़रियात के ऊपर नज़रियात में जो नज़रियात की डिबेट है उसके अंदर किसी की बख्शिश नहीं होगी। ठीक है? वो चाहे जितना मर्ज़ी फिर बकवास करे, चींक करे, पी करे, रोए, जो मर्ज़ी करे, बख्शिश तो नहीं होगी, ठीक है? तो ये मसला है। और वो बात ये है कि ये बड़ी लंबी जंग है। ये ऐसे ही ख़त्म नहीं हो जानी कि आज कोई आप बकवास कर लेंगे और आपको हिंदुत्व की जाके टीसी कर लेंगे, मुँह में डाल लेंगे तो कुछ हो जाएगा। नहीं भाई, कुछ नहीं होगा। This is a decades long war और ये जीती ऐसे नहीं जाएगी और ज़रूरी भी नहीं है कि हमारी ज़िंदगी में दी। तारिक फ़तेह को क्या है? तारिक फ़तेह मतलब कोई तारिक फ़तेह की औकात क्या है? कोई दूसरा तारिक फ़तेह बन जाएगा तो क्या होगा? कुछ होगा? कुछ भी नहीं होगा। हाँ, ये बात है कि आप नफ़रत फैला रहे हैं, वो इसलिए फैला रहे हैं कि आप उस अपोस्टेट प्रॉफिट को देखें, वो बंदा मुझे तो अच्छे तरीके से अंदाज़ा था कि वो चवल है, मगर वो इतना घटिया ये मुझे अंदाज़ा नहीं था। कि यानी ये लोग इतने घटिया इतने घटिया लोग हैं कि ये पैलेस्टाइन में लोग मर रहे हैं, 6-6 महीने के बच्चे मर रहे हैं और इन लोगों को इस बात की फ़िक्र नहीं है, ये उसको मॉक कर रहे हैं। मतलब ये ये याद रखें कि ये इस तरह का इंसान अगर कोई मुसलमान होता ना, तो ये मुल्हिदों ने सिर ते बांह रखी होनी सी। इन्होंने ऊपर नीचे से बोल रहे होना था। ये कोई मुसलमान ऐसे बयान देता तो। क्योंकि वो बैठ के दे रहा है और क्रिश्चियन और यहूदियों को खुश कर रहा है, तो सारी वाह वाह हो रही है। जितनी घटिया बातें उस बंदे ने कर दी हैं अपोस्टेट प्रॉफिट ने, और ये हजरत भी उसी लेवल पे है। ये उर्दू में करता रहता है इसलिए पता नहीं लगता लोगों को, ठीक है, वरना है तो यही बात नहीं। तो ये ये ड्रामेबाजी है सारी, ये फ्रॉड है असल में, फ्रॉडिये हैं ये लोग, ठीक है। तो ये आप लोग अपना थोड़ा सा अकल लड़ाएं, आप देखें इनकी पुरानी बातों को सिर्फ आज की बातों से इसकी आप कंपेयर करके देखें तो आप मुझे बताएं कि इससे बड़ा मुनाफिक आपने देखा है कोई, जो पहले लोगों को ऐसी ऐसी घटिया तरीके से उनकी मौकरी करता था कि तुम Tunni हो, आज खुद बना हुआ है, आज मोदी की तारीफें कर रहा होता है, ठीक है। तो आप मुझे बताएं कि पहले ठीक था कि अब ठीक था, आप मुझे ये बताएं खुद।
ठीक है?
चलो जी जी वो
नथिंग। आप बताएँ ना मुझे, ये पहले ठीक था कि अब ठीक है?
जी अगर ऐसी बात पहले की हुई है मैंने क्योंकि सुनी नहीं है तो मैं मैं भी फिर अगर ऐसे ही कह दूं तो मेरे में और उसमें फिर क्या फ़र्क हुआ? तो मैंने सुनी नहीं, अगर कही है तो फिर फिर आपकी बात ठीक है, अगर उसने कही है तो।
वही बात है ना। वो तो आप देख लें तो आपको मिल जाएगी आराम से, कोई मसला नहीं।
जी जी।
ठीक है? हाँ।
जी असल में तो मैं ये क्वेश्चन नहीं करने आया था, मैंने वैसे पूछ लिया, मैंने और सवाल पूछना था आपसे।
तो वो बात है कि हम मुल्हिद हैं ना, इससे पहले कि मुसलमान ये कहें कि देखो फलां बंदा मुनाफ़िक है, हम खुद ही कहेंगे। ठीक है? कि हम गलत को गलत कहते हैं, हम खुद कहेंगे पहले। समझ गए आप? ये बात है।
जी जी। जी ये बात ठीक है। अ- अच्छा मैंने ये सवाल करना था कि जब हम वो कुरान की जो इंटरप्रिटेशंस और एक्सप्लेनेशंस बहुत सारे लोग दे रहे होते हैं, अब तो उलमा नहीं आम लोग भी दे रहे होते हैं, तो उसमें हमें कि कहीं ना कहीं एंगल लग रहा होता है कि इसकी हम दो तरह से इंटरप्रेट कर रहे हैं, या तो इसको हम उस तरफ लेकर जाएं जिस तरफ वो कह रहे हैं, या जिस तरफ हमें समझ आ रही है हम उस तरफ जाएं, तो क्या क्या करें हम इसमें? मे भी कोई भी ठीक हो सकती है, फिफ्टी फिफ्टी है।
देखें असल में न्यूटन की प्रिंसिपिका मैथमेटिका की कोई दो इंटरप्रिटेशंस कर सकता है?
अ, नहीं न्यूटन क्या है, बहुत सारे और भी लोग हैं, उनकी नहीं कर सकते हम। तो वो तो बात
तो फिर मुझे एक बात बताएँ कि एक इंटरप्रिटेशन एक शख्स अब एक बात है, मैं आपसे एक बात कर रहा हूँ। आपको मेरी बात का एक क्लियर मतलब समझ आता है और दूसरे शख्स को भी वही क्लियर मतलब समझ आता है। तो मैं एक अच्छा कम्युनिकेटर हूँ या मैं एक बात करूँ और आपको मेरी बात का कुछ मतलब समझ आ रहा है, दूसरे को कुछ आ रहा है, तीसरा कोई खुद चौथा मतलब भी निकाल सकता है खुद। मुझे बताएँ कि मैं एक अच्छा हूँ कि नहीं हूँ कम्युनिकेटर?
नहीं, अगर अगर एक ही टाइम के अंदर ऐसा हो रहा है तो फिर गलत है, लेकिन अगर देखें ना कि एक टाइम में लोग नहीं समझ पा रहे, फिर आगे वाले कुछ और निकाल लेंगे तो वो समझ जाएंगे, उससे आगे वाले कुछ और निकाल लेंगे तो वो भी समझ जाएंगे, तो ये बात इस तरह से नहीं हो सकती।
नहीं, मगर मुसलमानों में ये तो नहीं है कि आगे वाले वक्तों वाले डिफरेंट निकाल रहे हैं, वो तो उसी वक्त के लोग दो डिफरेंट निकाल रहे हैं इंटरप्रिटेशंस। देखें, ये बात समझें, आम तौर पे जब कोई शख्स एम्बिगुअस बातें करता है तो वो लोगों को लड़ाने के लिए काफ़ी होती हैं। समझ रहे हैं मेरी बात आप? लड़ाने के लिए आप और मुझे एक बंदा एक ऐसी मुबहिम सी बात कर दे जिसके बाद में आप और मैं बहस करते रह जाएंगे, वो ये कह के गया या ये कह के गया।
जी जी।
और एक बात याद रखें कि कुरान खुद ये कहता है कि ये खुली किताब है, हम आयतें खोल खोल के बयान करते हैं, कहता है कि नहीं कहता? और ये कुरान हमने तुम्हारे लिए समझने में आसान बना दिया, ये भी कहता है कुरान। असल में ये आयतें खुद कुरान को झूठा साबित करती हैं, क्योंकि कुरान समझने में आसान नहीं है। यानी दुनिया की वो किताब है जिसकी तफसीरें जो है ना इस किताब के हजम से सौ गुना बड़ी हैं। इब्ने कसीर उठा लें, जलालैन उठा लें, जितना कुरान की एक आयत होती है ना, उस आयत से बीस गुना ज्यादा उसकी तफसीर की जाती है। अब आप मुझे बताएं कि ये किताब फिर पहले तो कह रही है मैं समझने में आसान हूं और समझने में आसान नहीं है, झूठा दावा है इस किताब का पहला। दूसरी बात यह है कि एक शख्स को एक मतलब समझ आ रहा है, दूसरे को दूसरा मतलब समझ आ रहा है, इख्तलाफ है आपस में, तो यहां भी क्लैरिटी नहीं है। आज दुनिया में चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स जो है ना, उसकी दुनिया की हर जुबान में ट्रांसलेशन की जा चुकी है, और इस तरह ट्रांसलेट किया गया कि दुनिया के हर शख्स को वो हिंदी में चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स पढ़ेगा ना, उसे वही मतलब समझ आएगा जो उर्दू में पढ़ेगा, जो अरबी में समझ पढ़ेगा वही आएगा, उसकी इंटरप्रिटेशन एक ही की जाएगी सब जगह। यानी एक नाकिसुल अकल इंसान अगर एक डॉक्यूमेंट इतना क्लैरिटी से लिख सकता है कि उसमें सब बातें सही वो कर रहा है या सबको एक ही बात समझ आ रही है, तो खुदा जो उससे इन्फिनिटली ज्यादा अकल रखता है वो ऐसी किताब क्यों नहीं लिख सकता था? दोहरे मीनिंग वाली किताब तो लिखना एक स्टूपिडिटी की बात है ना। तो इसका मतलब है कि ये किसी खुदा की किताब नहीं है, क्योंकि ये बात याद रखिएगा कि आप पुराने हज़रत मोहम्मद के वक्त की, और दूसरी बात है, आप एक बात याद रखें, आप अर्दा विराह नमांग उठाएं, आप वेदास उठाएं, आप बाइबल उठाएं, आप और किसी मज़हब की किताब उठाएं, कहने को इस्लाम के मुताबिक वो सब झूठी किताबें हैं, मगर उनके मतलब पे भी उतना ही इख्तलाफ है जितना कुरान के मतलब पे है। यानी अगर झूठे झूठे खुदाओं की किताबें इंसानों ने खुद लिखी हैं और उनके अंदर वो सब मसले हैं जो कुरान के अंदर भी पाए जाते हैं, तो यहां तो फिर वो सब किताबें भी सच्ची हैं या कुरान भी झूठा है। तो मसला यह है कि कुरान भी झूठा है इसलिए है कि सब दूसरे मजहब भी इंसानों के बनाए हुए हैं और कुरान खुद इंसानों का बनाया हुआ है, क्योंकि वो भी वही मुबहम और सेम गलतियां करता है। ठीक है, ये बात है।
अ, जी। अ, और दूसरा ये जितनी भी साइंटिफिक बातें जो निकाली जाती हैं कुरान से, आपने भी वीडियो बनाई, बहुत सारी और भी वीडियो बनी हुई हैं। तो एक तरफ वो मतलब आता है और दूसरी तरफ किसी तरह उसके मानी जो हैं वो नए-नए निकाल के वो डिक्शनरी से, तो उसको फिर किसी न किसी तरह वो जस्टिफाई तो कर देते हैं।
दोबारा बोलें।
अ, मैंने कहा जितनी जो साइंटिफिक बातें निकालते हैं ना कुरान से, तो उसके सिर्फ वो डिक्शनरी में मानी जो है ना उनको चेंज कर कर के सारा उसको सही वो जस्टिफाई कर रहे होते हैं। लेकिन बहुत सारे आप लोगों की वीडियोस वगैरह मौजूद हैं जिसमें आप लोग बताते हैं, लेकिन वो भी तो कुछ ना कुछ उसका और मानी लेके उसको जस्टिफाई तो कर देते हैं ना।
देखें, प्रॉब्लम ये है कि कुरान के लफ्ज़ों का मतलब बदलने की ज़रूरत तब पड़ेगी जब अल्लाह असल मतलब कन्वे करने में फेल हो गया। अल्लाह अगर चाहता ना तो न्यूटन के लॉज ऑफ ग्रेविटी जो है ना, ग्रेविटेशन का लॉ या लॉज ऑफ मोशन या फिर सॉरी वो इक्वेशंस ऑफ मोशन और सारा कुछ laws of motion, law of gravity, inertia, ये सब कुछ कुरान में बता सकता था। इन सब पे चंद लाइनें लगती हैं, बता वो सकता था, मगर बता नहीं पाया। और अगर कोई ये समझे कि अब कुरान में इशारे हैं, इसमें कोई हिडन वर्ड्स हैं जो इन चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं, तो जब छः छः हज़ार आयतों वाली किताब हो तो उसमें से कोई ना कोई आयत तो आप ऐसी निकाल सकते हैं ना जो किसी ना किसी बात से जाके वेगली मिले और आप उस पर, क्योंकि आप कंफर्मेशन बायस में है आपकी, आप कहेंगे कि नहीं नहीं ये वो बात हुई है। ऐसे नहीं होता भाई, ठीक है, समझ गए मेरी बात?
जी और दूसरा ये बताएं कि जो चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट है अगर ये सेम टू सेम इसको अरबी में आप कर दें और सेवन्थ सेंचुरी में ले जाएं या सिक्स सेंचुरी में तो क्या लोगों को समझ आ जाएंगे?
देखें, लोगों को समझा समझाए तो मतलब ये हम इस पे ये दावा नहीं है ना कि वो लाजमी जब छवीं सदी में जाएंगे तो उनके लोगों को भी समझ आ जाएंगे, इस पे दावा नहीं है। और दूसरी बात है कि चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स के बारे में क्लैरिटी का भी दावा नहीं है। हालांकि वो मैं ये कह रहा हूं कि वो बड़े क्लियर हैं कि जब उनकी ट्रांसलेशन की जाती है तो वो बड़े सेल्फ एविडेंट होते हैं, सबको एक ही मतलब समझ आता है। मगर मसला यह है कि उस पर क्लैरिटी का दावा थोड़ी है। हाँ, हम ये मान रहे हैं कि उसको समझाना पड़ेगा लोगों को, क्योंकि उसका कोई खुदाई दावा तो है नहीं है। ठीक है, समझ गए?
जी जी तो फिर ऐसा पॉसिबल कैसे होता कि जो बात सेवन्थ सेंचुरी के लोगों को समझ आ रही है वो आज के भी सेम आती, आज से हजार करोड़ साल बाद भी समझ आती। तो फिर ऐसा क्या खुदा करता कि जिनको समझ आती?
यार खुदा के लिए ये इम्पॉसिबल है बात। खुदा जब ये कह रहा है कि सारी बातें मैंने क्लियर की हैं, मगर क्लैरिटी फिर भी नहीं है। अगर खुदा हो तो खुदा के लिए ये इम्पॉसिबल नहीं है कि वो एक बात करे और मुझे भी समझ आ जाए और आपको भी आ जाए, क्योंकि उसके लिए तो ये बहुत आसान बात है। हमारे लिए इम्पॉसिबल नजर आ रहा है ना, खुदा के लिए तो नहीं है। ठीक है, ये बात है। चलें फिर, सही है।
जी और ला, जी जी लास्ट एक बात करना चाहता हूँ।
हम्म।
अच्छा आ, तो कभी ये उनकी जस्टिफिकेशंस वगैरह सुनते हैं स्कॉलर्स की और इधर आप लोगों की सुनते हैं, कभी आप लोग सही नज़र आ रहे होते हैं, कभी वो ठीक नज़र आ रहे होते हैं, तो क्या किया जाए इसमें?
अपने रैशनल माइंड को एम्प्लॉय करें, आपको सब कुछ ठीक नजर आएगा। चीज़ों को सोचें, उनकी गहराई को देखें, समझ आ जाएगा आपको। ये फिक्र ना करेंगे आपको नहीं आएगा समझ, आ जाएगा। चीज़ों को समझने में टाइम भी लगता है, ये नहीं समझना चाहिए कि सब कुछ ओवरनाइट समझ आ जाएगा। एक दिन में किसी को कुछ समझ नहीं आता कभी भी। ठीक है,
अ, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया।
पढ़ें आप। चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया, thank you.
Thank you.
अच्छा जी, तो विपुल Rational ने कहा, गालिब सर ऐसा क्या होता है कि इंसान में इतना वेरिएशन है, brown, fair, dark, dwarf, tall, जबकि सबका ओरिजिन सेम एंसेस्ट्री से हुआ। देखें वो ना आपकी एपिजेनेटिक और जेनेटिक चेंजेस की वजह से कलर्स चेंज होते हैं और जो बालों का कलर चेंज होता है वो जंपिंग जीन्स की वजह से होता है, ठीक है? ये बात रिसर्च से साबित हो चुका है। जंपिंग जीन्स ऐसे होते हैं कि कुछ जीन्स ऐसे होते हैं वो डीएनए के अंदर से एक जगह में पड़े होते हैं, वहां से निकल के दूसरी जगह जाके इंसर्ट हो जाते हैं। तो black, brown, red, blonde इन हेयर्स के सब की वजह वो जंपिंग जीन्स होते हैं। आंखों के कलर की वजह जंपिंग जीन्स होते हैं, ठीक है? इसको मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, फिर इसको कुछ दिन डिटेल में एक्सप्लेन कर देंगे, आप फिक्र ना करें, करेंगे इसे एक्सप्लेन किसी दिन, ठीक है? और ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ एक्सप्लेन कितनी बार, ठीक है? तो आप जंपिंग जीन पे थोड़ा सा रिसर्च करें कि कैसे वो हेयर कलर और आई कलर में कंट्रीब्यूट करते हैं। स्किन कलर जो है उसका ताल्लुक जो है वो मेलानिन से है कि कितनी आपकी स्किन में है, ठीक है? और उसकी वेरिएशन जो है उसके मैकेनिज्म को भी आप कर सकते हैं स्टडी। ये भी एट बेस्ट एपिजेनेटिक है, ठीक है, जेनेटिक नहीं है। एपिजेनेटिक का मतलब होता है कि जीन्स के अलावा जो जो जीन्स प्रोटीन कोड इनकोड करते हैं उनके अलावा जेनेटिक्स में कुछ चेंजेस होती हैं जो कि एपिजेनेटिक चेंजेस कहलाती हैं, उनकी वजह से होता है, ठीक है विपुल? तो इसके ऊपर आप थोड़ी सी रिसर्च करें, ठीक है? अच्छा जी, तो एक सेकेंड। एमजी ने कहा लव you Ghalib भाई, लव you to MG, बहुत शुक्रिया, thank you. और सफ़ा ने कहा भाई, one reason that is often overlooked about golden age Islam, age of Islam is that most of the scholars are Persians who did not Islam accept Islam like the Arabs. Exactly यार, बहुत सी बातें मैंने कहा ना कि मुसलमानों की गोल्डन एज में बहुत बड़ा रोल तो नॉन मुस्लिम्स का था भाई, ठीक है, ये बात है। अच्छा जी, मैं आपको ये बात बता दूं कि हम तकरीबन 40 मिनट्स में स्ट्रीम एंड कर देंगे, तो जो कोई रह गया है वो आ जाए अभी, ताकि अभी उससे बात हो जाए, ठीक है? तो ये दो तीन कॉलर बस और हैं, ठीक है, जिनसे बात होगी, उससे ज़्यादा से नहीं हो रही। तो चलो जी, हिंदू से बात कर लेते हैं। हेलो
हेलो।
हेलो, हाँ जी, क्या हाल है, कैसे हैं आप?
हेलो। बढ़िया जी, गालिब जी, आप कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ भाई, क्या बात करोगे?
अ, देखिए अभी चैट पे भी मेरी बात चल रही थी, जो आप ठीक है, आप जो बातें करते हैं, मैं समझता हूँ आपकी बातें। लेकिन आपने जैसे अभी बोला कि मैं मानता हूँ कि अ, जो मोहम्मद थे वो राम से अच्छे थे। तो ये कुछ बात आपको नहीं लगता आप इमोशंस में कुछ ज़्यादा कह जाते हैं? फैक्चुअली गलत बातें कह जाते हैं।
मुझे ये बताएं कि ये बात इमोशनल कैसे है, Rational क्यों नहीं है?
नहीं, इस बात ये लॉजिकली आपने बात इसको कभी आपने सोचा है कभी राम की लाइफ को टोटल कंपेयर किया है मोहम्मद?
तो हाँ, मुझे बताएं कि राम ने तो देखें, चले मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने किस बेसिस पे ये कहा था ना, आपने वो बात सुनी है ना आपको पता है। राम ने सीता से अग्नि परीक्षा ली थी।
बोलिए।
अ, जी।
तो मोहम्मद ने तो आयशा से नहीं ली थी।
अ, ठीक है, मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा तो हिंदू धर्म के हिसाब से अगर मैं बताऊँ बात, तो अ, राम को पता था कि अगर
नहीं, नहीं, आप मुझे हिंदू धर्म के सामने से ना ना बताएँ, आप मुझे इस्लाम समझाने आ जाते हैं आप लोग। ठीक है?
नहीं, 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 मैं आपको इस्लाम समझाने नहीं आया हूँ।
और उसके ऊपर आप नहीं ठहर जाए ना, 1 मिनट ठहर जाओ भाई। उसके ऊपर आप अपनी मर्ज़ी का क्रिटिसिज़्म करते हैं, मगर जब आपके religion के ऊपर भी उसी तरह बात की जाए तो आप आगे से डिफेंसिव होते हैं। ये आप लोगों का डबल स्टैंडर्ड है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने किस लिहाज़ से ये कहा था कि मोहम्मद उससे बेहतर है। क्यों? क्योंकि राम ने अग्नि परीक्षा ली। ठीक है? और राम ने इस बात पे एतबार ही नहीं किया कि रावण ने हाथ नहीं लगाया सीता को। मगर दूसरी तरफ मोहम्मद एक्टिवली इस कोशिश में था कि वो किसी तरीके से आयशा को बचा ले। जब आयशा के खिलाफ 3 गवाह आ गए ना आयशा के खिलाफ, तो मोहम्मद ने क्या किया, उसने उस कंडीशन को ही बदल दिया। उसने कहा कि 4 गवाह चाहिए। ठीक है? और उसने आयशा को दूध में से बाल की तरह निकाल लिया, खुद कंडीशन चेंज करके। तो वो इस हिसाब से राम से अच्छा था। फिर सेकेंडली मोहम्मद की लौंडी पे ये इल्ज़ाम लग गया कि जी आपका जो बेटा पैदा हुआ है, मोहम्मद के जो बेटा इब्राहिम पैदा हुआ है, उसके बारे में ये कहा गया कि ये तो वो दू-, दूसरे गुलाम का जो है वो बेटा है, आपका बेटा नहीं है। तो मोहम्मद ने ये नहीं किया कि लौंडी को मरवा दे, मोहम्मद ने इवन के अली को उस गुलाम को मारने को भेजा, लौंडी को मारने के लिए फिर भी नहीं भेजा, गुलाम को मारने के लिए भेजा। ठीक है? तो मोहम्मद जो था, दो औरतों की मिसाल हमारे सामने है कि जिनके ऊपर ज़िना का इल्जाम लगा, मगर मोहम्मद जो था वो उन दोनों औरतों को मारना नहीं चाहता था, और वो एक के लिए उसने एक्टिवली कोशिश की और दूसरी के ऊपर भी वो नहीं इस बात पे माना कि उस औरत को मारा जाए, बल्कि उस बच्चे को भी ओन कर रहा था जो उस औरत ने उसके लिए पैदा किया। तो राम में ये क्वालिटी तो मेरे भाई नहीं थी। ठीक है, आप जितना मर्जी कान को इधर से पकड़ लें या उधर से पकड़ लें, I am sorry to से ये क्वालिटी मोहम्मद में थी कि वो उन औरतों को बचाने की कोशिश कर रहा था, मगर राम में नहीं थी।
अ
मोहम्मद में 100 और फॉल्ट्स हैं, हम मानते हैं इस बात को, मगर यहाँ पे Rama falls really short of Muhammad.
अ, ठीक है गालिब जी, मैं आपको आपकी बात समझता हूँ और मुझे लगता है आप यहाँ पे एक बेसिक जो प्रॉब्लम आपकी बात में आ रही है, वो ये है कि जो मोहम्मद की लाइफ है वो एक रियल इवेंट है। वो एक हिस्टोरिकल इवेंट है अकॉर्डिंग टू मुस्लिम जो सच में हुआ है। लेकिन हिंदू हिंदू जो है इन कहानियों को एकदम हिस्टोरिक सच नहीं मानते। कुछ मानते हैं, पर ये इस इसको असली का सच नहीं मानते।
आप नहीं मानते ना, जो मानते हैं उनकी बात कर रहे हैं।
नहीं।
देखिए, लेकिन हम भी इसको अलग तरीके से मानते हैं, पर हमारी फ- हमारी जो फ़ेथ है वो अलग तरीके की है। मतलब हम उसे फैक्ट नहीं मानते, हम उसको माइथोलॉजी मानते हैं और उसके थ्रू कुछ लेसन्स को हम सीखते हैं। तो हम अम, तो आप लेकिन आप जब हिंदू बोल देते हैं या Tunni बोल देते हैं।
मुझे आप एक बात बताएँ कि एक बात मिथोलॉजी में ज़्यादा घटिया हो रियलिटी से, तो फिर मिथोलॉजी को आप क्या कहेंगे? क्योंकि मिथोलॉजी में तो आप अच्छी-अच्छी बातें लिख सकते हैं, मगर आप उसमें भी ना लिखें, तो फिर ज़ाहिर-सी बात है कि आप ही ज़्यादा बुरे हुए ना।
देखिए, अगर आप रामायण पढ़ते हैं, उस माइथोलॉजी का मतलब समझते हैं, तो आपको पता होगा कि उसमें पता है कि सीता जो है वो असल में देवी है, वो तो इंसान है ही नहीं। तो उनको पता है, राम जी को पता है कि वो सी अग्नि परीक्षा में नहीं मरेंगी क्योंकि उनको वो सब कुछ जानते हैं, वो नहीं जलेंगी। तो आप माइथोलॉजी के हिसाब से देखो तो इसमें कुछ उनका अम, देखा जाए तो उन्होंने मॉरली मॉरली
जो एग्ज़ाम्पल रामा ने सेट की हिंदुओं के लिए कि अपनी औरतों की अग्नि परीक्षा लो, आप समझते हैं वो अच्छी है?
ये सेट कहाँ करी और ये कब हुआ ऐसा अग्नि परीक्षा लेने का एग्ज़ाम्पल आप बताएँगे? ये सेट हुई, कभी सेट की गई?
यानी अब आप लोग ऐसे चलें आपसे फिर बहस का क्या फ़ायदा है यार, छोड़ दें। ये हालात हैं इन लोगों के कि अपने religion को डिफेंड करने के लिए अपनी कहानी को खुद ही झूठ कह रहे हैं। ठीक है, आप कह सकते हैं, मगर बात यह है कि जो एग्ज़ाम्पल राम ने सेट की ना आज के हिंदुओं के लिए, वो बड़ी गंदी है। कि हाँ जी, अपनी बीवी की अग्नि परीक्षा लो अगर किसी बंदे पे तुम्हें शक हो जाए। ठीक है, तो वो जल के मर गई तो ठीक है, चले वो तो देवी थी, वो नहीं मरेगी, मगर आपकी बीवी तो मर जाएगी ना। भाई मसला ये है, मसला वो नहीं है। तो यहाँ पे आप लोगों को फिर ये मानना पड़ेगा कि मोहम्मद ने तो अग्नि परीक्षा नहीं ली थी ना, तो आपके राम से इस मामले में वो बेहतर था। ठीक है, किसी और मामले में राम आप मोहम्मद से बेहतर होगा, मगर यहाँ पे तो मैं कहूँगा कि मोहम्मद में बड़ी हिम्मत थी भाई। लोग उसे बातें भी कर रहे थे कि तेरी बीवी जो है वो अच्छी औरत नहीं है, वो फिर भी वो उस बात को नहीं मान रहा था। उसने जब तक खुद पूरी तसल्ली नहीं कर ली और वो बचा रहा था उस औरत को। ये तो आपको मानना पड़ेगा फिर भाई, ये ऐसे तो नहीं है। आप अगर समझते हैं, कम से कम मेरे जैसा एथियस्ट तो ये नहीं कह सकता कि यहाँ पे, ठीक है, कि यहाँ पे जी राम बेहतर है, सिर्फ आप हिंदुओं को खुश करने के लिए। वो जाएँ आप दूसरे, मतलब वो जो फ्राडिया आजकल फिर रहे हैं ना, उससे जाके जरूर पूछें, वो आपको कहेगा कि बहुत अच्छा था वो, ठीक है। हालांकि पास में वो खुद भी कहता रहा है, वो आपको कहेगा। तो जब आपने अपने हिंदू religion के लिए सेटिस्फेक्शन ली हो, लेनी हो ना, तो आप Ghalib Kamal atheist के पास ना आए, आप पाकिस्तानी एक्स मुस्लिम के पास जाएं, ठीक है, एक्स मुल्हिद के पास जाएं और उससे जाके पूछें, वो आपको बिल्कुल चाट के दिखाएगा। तो आप उधर ही जाया करें यार, मेरे पास ना आया करें, मुझे आप लोगों के व्यूज की कोई जरूरत भी नहीं है, ठीक है। हाँ अच्छा जी, चलें आगे चलते हैं हम लोग। चलें एम जी से बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो हेलो।
हाँ जी, क्या हाल है, कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ गालिब भाई, आप कैसे हैं?
मैं भी ठीक हूँ। आप माइक ना थोड़ा मुंह से दूर करें, ज्यादा करीब होने की वजह से आवाज कुछ खराब हो रही है।
अभी ठीक है?
आवाज तो ठीक है, मुझे लग रहा है आपकी हैंड फ्री।
हेलो।
हाँ अब ठीक है। हाँ जी, और क्या बात करेंगे?
फोन के चलो, हाँ, गालिब भाई वो एक बहुत पुरानी वीडियो का हवाला दूंगा।
हाँ जी।
अ, उसमें वो भी बैठा होता था।
अच्छा।
तो उसमें क्या हुआ, कोई रोशेश करके आया था, कोई Tunni आया था।
हम्म हम्म।
If you remember. तो अमित तिवारी भी आ गया। हाँ, अमित तिवारी ने सही पेला उसको। फिर एंड में जब वो वीडियो खत्म हुई जाते जाते, तो हमारे जो वो हैं, वो कहते हैं यार तू भी, मुझे पता नहीं था, मतलब out of his sheer arrogance he said यार तू भी है ना, मतलब मेरा ही वर्जन ऑफ इंडिया है।
अच्छा।
आप समझ रहे हैं?
हाँ।
तो मैंने कहा यार बड़ा यार कोई तोप चीज होगा भाई, हाँ, बड़ा मतलब एरोगेंटली he said, है ना। तो मैं बड़ा हिल गया और ये बात मुझे याद रही। मैंने कहा यार ऐसे कोई किसी को कोई ना कहता है कि तू तू मेरा ही।
और अमित तिवारी को कोई ऐसे ना ले। अमित तिवारी बड़ा वेल रेड और बड़ा इंटेलेक्चुअल बंदा है।
हाँ, वेल रेड है, बिल्कुल।
वो ये वो, वो कहाँ और ये कहाँ, <laughs> कोई कंपैरिजन ही नहीं।
<laughs> वो ही तो, वो ही मैं सोच रहा था।
हाँ।
मैंने कहा, यार मैं मैं मुझे नहीं पता था, मैं तो नया नया शुरू किया था, 2019 या 20 की बात है।
हाँ। वही है ना, अमित तो भाई अपनी कन्विक्शन में, अपनी पोजीशन में, वो तो भाई पॉपुलर बात तो नहीं वो करता ना, वो तो सीधा जो सच है सच उसको कहता है।
मैं याद किया।
ठीक है, और मैंने अब मेरा वादा है आप लोगों से, मैंने अमित को, आजाद को, उन लोगों को बुलाना है।
यार।
मेरी कुछ ज्यादा बात काफी दिनों से नहीं हुई क्योंकि टाइम डिफरेंस बहुत ज्यादा है और मैं खुद इतना बिजी हूँ कि मेरी हर बंदे से बात आजकल हो नहीं पाती।
हेलो।
ठीक है, तो उनको मैंने बुलाना है, ठीक है, जल्दी बुलाऊंगा। हाँ जी, जी एम जी, आपको आवाज आ रही है?
हेलो।
आपको आवाज नहीं आ रही? एम जी का को जो है ना मेरी आवाज़ नहीं जा रही, तो एम जी आप ऐसा करें, आप दोबारा एंटर करें, ठीक है। एम जी को मेरी आवाज़ नहीं जा रही भाई। अच्छा जी, चलें बस अब एक आधे बंदे से, दो बंदों से और बात करेंगे, ज़्यादा अब नहीं हो सकती बात। हम बात करते हैं चांद जी से। हेलो, ये शायद पहली बार आए हैं।
जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम, क्या हाल है, कैसे हैं आप?
ਠੀਕ ਹੈ, ਸ਼ੁਕਰ ਗੱਲ ਹੈ। ਗਾਲਿਬ ਭਾਈ ਆਪਸੇ ਇੱਕ ਗਾਲਿਬ ਭਾਈ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਸਵਾਲ ਕਰ ਲਈ।
हाँ जी।
ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਸਵਾਲ ਕਰ ਲਈ।
ਯਾਰ ਕਰ ਤੇ ਲਓ, ਫਿਰ ਜਵਾਬ ਉਰਦੂ ਚ ਮਿਲੇਗਾ।
ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਰਦੂ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਗਾਲਿਬ ਭਾਈ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ ਕਿ ਅਹ, ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਕੁਰਬੇ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਸੂਰਜ ਮਗਰਬ ਤੋਂ ਨਿਕਲੇਗਾ, ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਸਾਇੰਸ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਬਤ ਕਰਦੀ ਹੈ।
नहीं कहा दी, किसने कहा?
ਮੈਂ ਅਹ, ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਕਿਤੇ ਕਿ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਸੂਰਜ ਮਗਰਬ ਤੋਂ ਨਿਕਲੇਗਾ।
भाई नहीं, स- आ, सूरज मगरिब से निकलने के लिए ना आप और मैं पहले मर गए होंगे तो उसके बाद ही निकलेगा, उससे पहले नहीं निकल सकता।
ਹਾਂ, तो ਸਾਇੰਸ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਬਤ ਤਾਂ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਇਹੀ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ ਇਹਦੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ?
नहीं, नहीं, साइंस से ਗੱਲ साबित नहीं करती भाई। इंसान जमीन पे एक भी नहीं बचेगा। टेक्टोनिक प्लेट्स उछल के ना स्पेस में चली जाएंगी तो तब सूरज वेस्ट से निकलेगा, वैसे नहीं निकल सकता।
ਸਹੀ।
ठीक है, ये बात है।
ਠੀਕ।
ठीक है, चलें फिर, सही है, चलें फिर मैं चलता हूँ अब आगे।
ਠੀਕ ਹੈ।
ओके।
ਓਕੇ, ਅੱਲਾ।
चलें, एमजी दोबारा आ गए हैं, एमजी से बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो।
आपकी आवाज आपको मेरी आवाज नहीं जा रही थी आपको।
सॉरी वो हाँ, वो कनेक्टिविटी इशू हो गया था। I don't know why. कुछ प्रॉब्लम था।
हाँ हाँ।
हाँ, तो वही अ, जो मैं बात कह रहा था। एरोगेंटली उसने कहा, फिर उसके बाद चीजें चलती गई, आपको ही पता है क्या सिलसिला हुआ पिछले एक डेढ़ साल से, है ना? तो अ, पहले बीच में सुनता रहा, फिर वो बोर होने लगा मैं उससे। फिर उसके बाद वो इतनी घुलमिल-घुलमिल बातें करता है ना, गोल, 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 क्लैरिटी नहीं है थॉट में। मेरे को पल्ले ही नहीं पड़ती बातें उसकी ना। तो मैंने अनसब्सक्राइब ही कर दिया हाँ यार, खत्म करो।
छोड़ें छोड़ें, दफा करें, आप अपनी बात करें, दफा करें परे, काफी होगी बात।
हाँ। हाँ, मैं मैं आपको उसको अनसब्सक्राइब कर दिया आपको।
हाँ।
ऐसे ही है। पल्ले ही नहीं पड़ती, क्या बोल रहा है वो, स्टील मैन, स्ट्रॉ मैन, पता नहीं क्या-क्या बोलता रहता है। भाई साफ-साफ बताओ ना, कहना क्या चाहते हो?
हम्म।
फिर कहता है जी ज़ायनिस्ट का मतलब ये होता है जी, Israel has a right to exist, like Pakistan has a right to exist. और तो तू उसको भी डिफेंड कर देगा, कल को पाकिस्तान इंडिया पे हमला कर दे, हैं, उसको भी डिफेंड कर दोगे तुम?
पैसे मिलेंगे तो उसको भी करेंगे।
यार ये क्या बात, वॉर को जस्टिफाई कर रहा है, बच्चों की किलिंग भी जस्टिफाई करने लगा है। यार लानत है।
यही तो बातें हैं ना।
वो हिंदी में कहते हैं थू है, थू ना।
हम्म।
चलो कोई नहीं गालिब भाई।
चलें ठीक है, बस मैंने एंड करना है थोड़ी देर को, ठीक है, फिर करेंगे बात।
ओके alright.
सही है, हाँ जी, okay, thank you, bye bye. अच्छा जी, डैक्स इंडियो ने कहा, डैक्स इंडियो ने कहा thanks and salute to you Ghalib भाई for staying true to your core convictions, much respect to you Haji भाई एंड ऑल योर फ्रेंड्स। बहुत शुक्रिया, थैंक यू डैक्स इंडियो, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और बिटर ट्रूथ आ गए हैं जी, बिटर ट्रूथ बड़े दिनों बाद आए हैं, क्या हाल है बिटर ट्रूथ?
जी, अस्सलाम वालेकुम, रमज़ान मुबारक हो आपको।
<laughs> आपको मुझे लग रहा है कि दबा के रोजे रखने पड़ रहे हैं, इसलिए आते मुझे रमजान की मुबारक।
उम्मीद है रोज़े वालों ने <laughs> <laughs>
मुझे लग रहा है भाभी आपसे डंडे के ज़ोर पे रोज़े रखवा रही है, मुझे तो कुछ ऐसा लग रहा है।
<laughs> वैसे वैसे भाई और आप सुनाएँ कैसे हैं?
और क्या हाल है? मैं ठीक हूँ, आप गायब ही गायब हैं आजकल, आपकी गैर-हाज़िरियाँ बढ़ती जा रही हैं।
यार पता है हाँ।
आपको ना आपको मैं मुझे लगता है कोई जुर्माना डालना पड़ना है।
<laughs> मैं मैं यकीन करें इतना बिज़ी हूँ आजकल बस अभी मौका लगा तो मैं आ गया।
फिर आपने सीधे होना है।
पहले तो वो बीमारी की वज़ह से मैं था उसके बाद जो है काम में लग गया।
हाँ, हाँ। हाँ। अच्छा क्या हुआ था आपको?
हाँ, मुझे इन्फ्लुएंज़ा हो गया था ना।
वो वो फैला हुआ है भाई, मुझे भी कल का डर लगा हुआ है, मेरा गला थोड़ा ख़राब है।
ओए! हाँ भाई ख़्याल करो यार।
हाँ। नहीं, मैंने वैक्सीन तो लगवाई हुई है, मुझे रिसेंटली लगी है, बट मुझे पता नहीं है।
वो कोई फ़ायदा नहीं वैक्सीन का, वो फिर भी हो जाता है यार। मैंने लगवाई भी है वैक्सीन फिर भी मुझे हुआ।
हाँ।
मुझे लैब से हुआ है। हाँ, मुझे लैब क्योंकि मैं जहाँ गया था ना मैंने शायद हो सकता है वहाँ कोई गलती की जिसकी वज़ह से हो गया।
हाँ।
तो बहुत सारे मोमिन भाइयों को जो है मैं चाह रहा था कि रमज़ान की मुबारकबाद दूँ और जो मोमिन भाई
तो आप सैटरडे को आएँ ना ज़रा ढो ढ ढोल की थाप के ऊपर आपसे हम दिलवाएँगे मुबारकबाद, हैं? <laughs> हाँ, तो आप आएँ सैटरडे को।
यार अभी रिसेंटली जो है ना मेरे एक रिलेटिव की डेथ हो गई है, सडन डेथ हुई है।
ओह हो, हो! I am really sorry to
वो इसी वो नहीं it's okay वो वो कार्डियक पेशेंट थे और उन्हें इतना मना किया था कि आप रोज़ा ना रखें, लेकिन रोज़ा रखा उन्होंने।
हाँ। ओए होए होए होए!
और उसी की वजह से उनकी डेथ हो गई।
हुँ। हुँ।
अब वो आपको पता है मुसलमानों में तो ये ब एक म उसकी खूबी है कि भई अब वो तो जन्नत में चले गए।
हाँ।
अब वो रियलिटी को मानना ही नहीं चाहते कि भई इस रोज़े ही की वजह से डेथ हुई है उनकी। क्योंकि हो जब ब्लड थिक होता है तो दिल को जो है ना ज़्यादा मुश्किल होती है पंप करने में, ब्लड को।
एग्ज़ैक्टली।
तो वो जिसका ऑलरेडी 60% 70% दिल काम कर रहा हो या 30% हो तो उसके तो डेथ होने के चांसेज़ ज़्यादा होते हैं, ऐसी सिचुएशन में। जिस तरह किडनी अ अ, किसी के अगर ऑर्गन वीक हैं, किडनी का नहीं पता कि कितने परसेंट काम कर रही है, तो किडनी फेलियर के जिस तरह चांसेज़ है, उससे डबल चांसेज़ जो है ये सडन डेथ के होते हैं। और अक्सर जो है ना रमज़ानों ही में आप देखेंगे कि मौलवी हज़रात जो खुतबा पढ़ रहे होते हैं, जो अ, तकरीरें कर रहे होते हैं, उनकी भी ड सडन डेथ हो जाती है, वो अचानक से डेथ हो जाती है और लोग कहते हैं देखो जी माशाअल्लाह वो सजदे में गया और देखो उसकी डेथ हो गई।
सजदे में गया और अल्लाह ने उधर से पकड़ लिया, ओहो! अब नहीं उठने देना तुझे।
<laughs>
चल, चल निकल अब।
अच्छा अभी वो जो एक भाई आए थे ना जो अ, वो कह रहे थे कि वो मग़रिब से निकलेगा सूरज। अच्छा वैसे भी ये बिल्कुल गलत बात है क्योंकि अब अर्थ की रोटेशन होती है। अर्थ अर्थ एक तो ऑर्बिटिंग कर रहा है सन की, दूसरा रोटेशन भी हो रही है। वो अपने एक्सिस पे टिल्ट भी है और एक्सिस पे अपने जो है रोटेट भी हो रही है और अच्छी खासी स्पीड से हो रही है। अब आप ये सोचें कि अगर तेज़ स्पीड से कोई बस जा रही है और अगर अचानक से ब्रेक लगेगा तो पैसेंजर्स का क्या होता है?
स्पेस में चले जाएँगे पैसेंजर सारे हम लोग पता चले लो अर्थ ऑर्बिट तो को कम ही बात होगी, मुझे लगता है चाहे फ हाई अर्थ ऑर्बिट में आप और मैं घूम रहे हो ऊपर।
<laughs> <laughs> हाँ।
ठीक है? तो फिर फिर उस जो सारा कुछ ज़मीन से उछल के ऊपर पहुँचेगा ना, वो सारा चाँद पे लैंड करेगा जाके।
<laughs> उसके अलावा बड़े-बड़े समुद्री बड़े-बड़े समुद्री तूफ़ान आएँगे कि हम बच ही नहीं सकते, नामुमकिन है कि हम बच
किसी को समझ नहीं आ रही। हाँ। हाँ। कोई चांस 0% चांस है आपके, माइक्रो ऑर्गेनिज़्म लाइफ बच जाए तो बच जाए।
वो तो बच जाएगी, लेकिन हम नहीं बचेंगे।
ठीक है? हाँ। हाँ।
तो ये ये वो चीज़ अब इसीलिए जो है ना अब वो मोहम्मद साहब को पता नहीं था जिस तरह वो प्यूबिक हेयर का आपने एक दफ़ा बात की थी, कि जिसकी वजह से इन्फेक्शन होता है और जो वल्वा को गर्म रखता है।
ये बात है। हाँ।
तो ठीक उसी तरह से अर्थ की रोटेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है और वो अपने एक्सिस पे रोटेट कर रही है, इसी वजह से पूरी दुनिया में टेम्परेचर जो है मेंटेन है। ए, सूरज की रोशनी आती है, चली जाती है, आती है, चली जाती है। मोहम्मद साहब समझते थे सूरज खुद चलता है ज़मीन के चारों तरफ, तो ये था।
हुँ।
और सुनाएँ गालिब भाई सब खैरियत?
बस ज़बरदस्त, आप बस गायब हैं, आपसे मसला ये है।
अरे सर जी, मैं बिल्कुल आऊँगा अ, मैं बहुत बिज़ी था और अ, ये वीक तो मैं नहीं आ सकूँगा क्योंकि अ, मेरी फिर कल की फ्लाइट है। हाँ, लेकिन मैं नेक्स्ट वीक में बिल्कुल आऊँगा, जैसे ही मुझे मौका लगेगा।
अच्छा। हाँ। तो कोई नहीं फिर आपसे आपको जुर्माना पड़ जाना है फिर ये बात याद रखना।
<laughs> सर जी, कोई मसला ही नहीं है, आप जुर्माना जो है
हाँ। हाँ, आपको हमने कोई भारी सा जुर्माना डाल देना है कि आप जो है ना बस आजकल हमें कहानियाँ करा रहे हैं, आते नहीं हैं।
<laughs>
ठीक है?
<laughs> नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है यार, I love you मैं यकीन करें
आपके बारे में 1-2 लोगों ने पूछा भी है आके।
अच्छा, नहीं मुझे नहीं पता।
हाँ, वो वो आपसे आपके बारे में पूछ रहे थे कि भाई बिटर ट्रुथ किधर है? मैंने कहा बिटर ट्रुथ आजकल किसी काम से काम पे गए हुए हैं। ठीक है?
बस क्या करूँ, एक मुस एक परेशानी से निकला हूँ तो फिर जॉब, जॉब से निकला हूँ तो फिर इतना बुरी तरह फँसा हुआ हूँ।
हुँ। हाँ, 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 हाँ।
सबसेंशा भाई को कुछ बताया भी था मैंने कि कुछ प्रॉब्लम हो गई मेरे साथ, वो जानते हैं <laughs> अच्छी तरह।
अच्छा। अच्छा, अच्छा, अच्छा।
हाँ, तो इसलिए ना कोई मैं वीडियो डाल पा रहा हूँ ना कुछ।
ठीक है, ठीक है।
लेकिन यकीन करें बस मेरा बड़ा दिल करता है कि आके बात करूँ, लेकिन मौका नहीं लग पा रहा।
हाँ, ये तो है, मगर आप ऐसा करें ना आप फिर ज़रा बातचीत शुरू करें, मैं एक किताब इनको दिखाने के चक्कर में था, किसी ने मुझसे पूछा कि मुतज़िला वाली किताब जो है ना वो दिखाएँ मु- मुझे। मैं हाँ, इनको ये बुक दिखाने लगा था।
जी, जी, बिल्कुल।
ये देखो भाई, ये ये नज़र नहीं आएगी यार।
नहीं नज़र आ रही गालिब भाई क्या?
किंडल उसने गायब ही कर दिए हैं। इसका नाम है Mu'tazila use of reason in Islamic theology, ठीक है? इन अर्ली इस्लामिक थियोलॉजी। ये मैथ्यू मार्टिन की बुक है, ये बहुत अच्छी बुक नहीं है, ठीक है ये? और ये एक ऐसे पर्सपेक्टिव से लिखी है जिसमें इस्लाम को ये इस्लामिक क्रिटिसिज्म की किताब नहीं है, ठीक है? तो ये मैं किंडल दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ ना, तो ये रिजेक्ट कर रहा है उसको। ये देखो इसने गायब ही कर दी है टोटली ना। ये किंडल के ऊपर अब नहीं नज़र आएगी ना आप लोगों को, मैं दिखाने की कोशिश कर रहा था, मगर ये नहीं नज़र आएगी। तो ये आप लोग क्या कर सकते हैं, इस बुक का नाम है मुतज़िला, ठीक है? और मैंने अभी पीछे बता दिया नाम, तो उसको जाके आप देख लें ज़रूर, ठीक है? तो पढ़ सकते हैं आप इसको, आपको एटलीस्ट ये पता लग जाएगा कि मुतज़िला का बेसिक इस्लाम से इख्तिलाफ क्या था, ये बात है, ठीक है? और बिटर ट्रुथ क्या गपशप है?
ये मुत- मुतज़िला क्या चीज़ होती है? मुझे तो यही नहीं समझ आ रही, मैं काफ़ी
यार ये इस्लाम का एक सेक्ट था शुरू में जो कि कुरान को अल्लाह की किताब नहीं मानते थे, वो समझते थे कि इंसानी कलाम है, ठीक है।
अच्छा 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 अच्छा।
फिर वो रैशनैलिटी को ज़्यादा इम्पोर्टेंट समझते थे और ये समझते थे कि कुरान से अच्छा कलाम भी प्रोड्यूस किया जा सकता है और कुरान की अगर करनी चाहिए इंटरप्रिटेशन तो वो करनी चाहिए सिर्फ और सिर्फ किस बेसिस के ऊपर, रैशनैलिटी की बेसिस पे, ना कि किसी और बेसिस पे, ठीक है।
वाह! बड़े समझदार लोग थे।
हाँ। समझदार लोग थे वाक़ई।
वाक़ई, ये तो बहुत ही अच्छा है।
ठीक है।
तो ये वो
और इनको और आज के जो इमाम ग़ज़ाली ने उन्हें दायरा इस्लाम से ख़ारिज कर दिया था, तकफ़ीरी था ना वो भी, उसने उन्हें कहा था कि तुम काफ़िर हो, हम नहीं मानते, ठीक है।
हम्म।
तो ये अभी सुपर चैट भेजी थी स- अ, शाह जी ने, please mention book name about Mutazila lots of respect. तो मुतज़िला किताब है एंड मैंने आपको अभी बता <laughs> बता के साथ ही भूल गया हूँ यार।
ये बुक का नाम क्या है गालिब भाई?
बुक का नाम है भाई Mutazila use of reason in early Islamic theology. मैं देखता हूँ यहाँ पे निकाल देते हैं, मैं यहाँ पे निकालता हूँ, फिक्र ना करें, एक मिनट। ठीक है, तो ये किंडल पे है और अ, किसी ने खरीदनी हो तो बिल्कुल सस्ती है, दो डॉलर की थी, तो मैंने ले ली थी एक वक्त में। अ, मैं देख रहा था कि इसको पढ़े, मैं ये कोई बहुत अच्छी बुक नहीं है, अगर किसी को इससे अच्छी बुक पता हो तो डेफिनेटली जो है ना वो मुझे आप करें, ठीक है, ये बात है, समझ गए आप? सही है, ये है।
अच्छा बिल्कुल। दो डॉलर तो यार ये तो फ्री है समझ में कुछ भी नहीं है ये तो।
हाँ हाँ ठीक है, तो ये आप लोग कर सकते हैं, समझ गए। तो यहाँ से आप कर सकते हैं, आप आके वो कर सकते हैं, इसे देख सकते हैं, ठीक है। तो ये हाँ, और बिटर ट्रूथ कोई और बात?
बस कुछ नहीं यार गालिब भाई, आपसे बात करने का काफी दिनों से मो- कोशिश कर रहा था।
तो आपने मुझे कॉल कर लेनी थी, आप ऐसे कर रहे हैं जैसे मैंने आपको कोई मना किया हुआ है।
नहीं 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 यार, आप तो शर्मिंदा ही कर रहे हैं, ऐसे ऐसा कुछ नहीं। असल में बस
नहीं, शर्मिंदा मैं आपको करूंगा तो तब नेक्स्ट टाइम आपको पता होगा ना कि यार अब हाँ ये क्या बात है।
अच्छा। <laughs> नहीं नहीं, बिल्कुल मैं आऊंगा गालिब भाई।
हाँ।
आ, कोशिश करूंगा इसी सैटरडे में, अगर थोड़ा अर्ली हुआ ना मेरा अम, तो मैं अर्ली आ जाऊंगा, जैसे ग्यारह बारह बजे यहाँ के सेंट्रल स्टैंडर्ड टाइम के, और अगर लेट हुआ तो फिर जो है नहीं आ सकूंगा।
हाँ हाँ हाँ।
आ, लेकिन बिल्कुल कोशिश करूंगा कि आऊं मैं। और यार वो अपने डॉक्टर साहब कहाँ हैं, एमएचएस?
डॉक्टर साहब भी आपकी तरह ही हैं। मुझे लगता है आप दोनों ने ना कोई वो तो ख़ैर स शायद स्पेसेस में गायब हो गए हैं।
वो भी भागे हैं।
डॉक्टर साहब भी आपकी तरह ही हैं। थोड़ी-सी हाज़िरी लगवाते हैं फिर गायब हो जाते हैं। ठीक है?
हाँ, वो वो तो बिल्कुल ही नजर नहीं आ रहे काफी दिनों से।
हाँ। नहीं, नहीं, आपसे ज़्यादा ही नज़र आ रहे हैं वो।
अच्छा, रियली?
<laughs> हाँ। हाँ जी, आपसे तो ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। ईद का असली चाँद आप हुए हैं।
रियली ओह I am sorry यार <laughs> मैं मैं आऊंगा बिल्कुल <laughs> आपकी
नहीं, नहीं, डॉक्टर साहब आपसे ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। डॉक्टर साहब पिछली से पिछली स्ट्रीम में आए रहे हैं, बैठे रहे हैं, फिर हाजी भाई की स्ट्रीम पे आए हैं, बैठे रहे हैं। ठीक है?
अच्छा, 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 जबरदस्त।
हाँ। और टीनू कह रहा है डॉक्टर साहब मिराज पे हैं, स्पेस में ही रहते हैं।
<laughs> मिराज पे गए हुए हैं।
<laughs> हाँ, मुझे लगता है कि मुझे ना एआई से एक जनरेट करना पड़ेगा। एक गधा उड़ता जा रहा है स्पेस में परों वाला, उसके ऊपर आगे बिटर ट्रुथ बैठा है, पीछे डॉक्टर एमएचएस। तो मैं जनरेट करके लगा दूँ कम्युनिटी टैब में कि ये 2 बंदे स्पेस में जा चुके हैं, दो दोनों जा चुके हैं, ठीक है?
हम्म।
ये उड़ते ही रहते हैं। हाँ।
मैं तो अल्लाह से मिल के आया हूँ अभी, मिराज पे गया था ना तो वहां अल्लाह से मिल के आया हूँ बगैर स्पेस सूट के।
अच्छा। तो आपने अल्लाह को क्या कहा फिर?
अल्लाह से ये कहा कि यार बोंगियां मारना कम कर दो भाई।
वो तो 1400 साल पहले मारता था ना, आजकल तो मुसलमान मारते हैं और बाकी लोग मारते हैं।
इतनी बोंगी, इतनी बोंगी। हाँ, मैंने ये कहा कि हिदायत दें आप इनको भी कि बोंगी मारने से बेइज्जती होती है बहुत, पब्लिक पकड़ती है बातें।
<chuckles> हाँ, सही है, ठीक है।
हम्म, चलें।
चलें बिटर ट्रुथ मैं बस एक कॉलर से और बात करूँगा, आप सैटरडे को आएँ, नहीं तो अगले सैटरडे को आएँ, ठीक है?
बिल्कुल।
हाँ।
चलें ठीक है गालिब भाई, okay.
Okay, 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 bye bye.
Bye.
अच्छा भाई, एक आधे कॉलर से और बात अब होगी, ज़्यादा से नहीं होगी। मैं इधर देख लेता हूँ, ये वन अबव ऑल बड़ी देर के बैठे हैं। हेलो। हाँ जी।
हेलो।
हाँ जी, क्या हाल है? कैसे हैं आप?
बढ़िया गालिब भाई, आप कैसे हैं?
मैं भी ठीक हूँ भाई, क्या बात करेंगे?
Thank you thank you आपने मुझे बुला मुझको दिया एंड
आवाज़ नहीं आ रही आपकी।
एम आई ऑडिबल? सुन पा रहे हैं आप मुझे?
आपकी आवाज़ फट-फट के आ रही है।
एक सेकंड। बेटर है आप? एम आई ऑडिबल?
आ तो रही है, ख़ैर चलें बात करें।
जी जी जी, thank you आपने मुझे लिया, बट मेरे दो ही क्वेश्चन है आपसे। I know कि आप बहुत जल्दी है। स्पेसिफिकली फर्स्ट ये कि आप स्पेसिफिकली इंडिया के अगेंस्ट हैं या हिंदुइज्म के अगेंस्ट हैं?
यार मैं हर religion के अगेंस्ट हूँ और इंडिया के अगेंस्ट मैं क्यों हूँ? मैंने कब इंडिया के खिलाफ बात की है?
नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आई I don't know कि आप
नहीं तो आप देखें ना, मैं आपको वही कह रहा हूँ कि मैंने भाई कभी इंडिया के खिलाफ तो बात नहीं की। मैं तो हिंदुइज़्म के खिलाफ बात करता हूँ, जैसे मैं इस्लाम के खिलाफ या क्रिश्चियनिटी के खिलाफ या जुडाइज़्म के खिलाफ या दुनिया के किसी भी religion के खिलाफ बात करता हूँ। ठीक है, मेरे चैनल पे दुनिया के हर religion के बारे में बात हुई है। ठीक है?
समझ गए?
ओके।
तो आप अपनी इस मिसकंसेप्शन को क्लियर करें कि भाई मैं ना पाकिस्तान के खिलाफ हूँ, ना इंडिया के खिलाफ हूँ, ना यूएस के खिलाफ हूँ, ना यूरोप के खिलाफ हूँ, ना बांग्लादेश के खिलाफ हूँ, किसी के खिलाफ नहीं हूँ।
तो
मैं लोगों के खिलाफ नहीं होता, लोगों की कलेक्शंस के खिलाफ भी नहीं होता। जैसे लोगों का एक ग्रुप है इंडियंस, मैं उनके खिलाफ नहीं हूँ। मैं उनके नज़रियात के खिलाफ हूँ। जैसे मुसलमानों के खिलाफ मैं नहीं हूँ, मैं मुसलमानों के नज़रियात या उनकी आइडियोलॉजी के खिलाफ हूँ, उनके बिलीफ्स के खिलाफ हूँ, उनके डॉगमा के खिलाफ हूँ, उनके रेसिज्म के खिलाफ हूँ, उनकी रिलीजियस बिगटरी के खिलाफ हूँ। और इसी तरह मैं हिंदूज की भी रिलीजियस बिगटरी, उनके बिहेवियर, उनके रेसिज्म, उनके कास्टिज्म, उसके खिलाफ हूँ। सिंपल सी बात है। इसी तरह मैं क्रिश्चियंस के कॉलोनिज्म के खिलाफ हूँ। मैं हर उस चीज़ के खिलाफ हूँ जो क्रिश्चियंस ने भी दुनिया में बुरी की है, उनके बिलीफ्स के होते हुए, उनको फॉलो करते हुए या उनके बिलीफ्स के बगैर भी जो उन्होंने की।
राइट। सो सेम वे आप I guess जैसे आपने कहा कि आप हर religion के खिलाफ हैं, तो आप जैनिज़्म, बुद्धिज़्म और, और जो भी आप नाम नहीं ले रहे हैं उनके भी
डेफिनेटली। हाँ जी, डेफिनेटली।
तो I guess आप सब कॉन्टिनेंट में क्योंकि आपकी I guess ज़्यादा व्यूअरशिप होगी, maybe I am wrong, so कुछ इंक्लूडिंग मी जो लोग हैं उनको हर्ट फीलिंग होता है जब आप specific religion for example Hinduism के बारे में बात करते हैं उनके बारे में। I agree कि कुछ लोग एक्सट्रीम व्यू पॉइंट रखते हैं, बट उस उसको आप लेके सबके ऊपर you know picturisation करना, आई डिसएग्री। जो भी एक्सट्रीम विजन है अ, एक स्पेसिफिक religion में, फॉर एग्जांपल हिंदुइज्म, वो तो गलत है, बट ओवरऑल सब गलत है। आई I don't think कि आपका ये व्यू पॉइंट ठीक रह है या होगा।
ये व्यू पॉइंट मैंने कब एक्सप्रेस किया बताएं ज़रा? या आपने लोगों से सुना है कि सिर्फ गालिब ऐसा कहता है? आपने मुझे सुना है?
मैंने मैंने आपकी एक दो
कौन सी बताएं?
वीडियो देखी, मैं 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 स्पेसिफिक नाम नहीं ले सकता क्योंकि मुझे याद भी नहीं।
नहीं, नहीं तो आप बता देना उस वीडियो में मैंने कहा क्या था जो आपने देखी थी?
नहीं, मैं आप मैं मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। मैं काफ़ी देर से यहाँ पे बैठा हूँ और आप बोल रहे हैं कि you know Hinduism में India this way and that way जा रहा है। फॉर फॉर Hinduism
अच्छा, तो मैंने आज की स्ट्रीम में कब ये बोला है?
सर अगेन मैं वो स्पेसिफिक टाइम फ्रेम नहीं बता सकता।
आपने आप देखें, एक तो बात ये है कि आज की स्ट्रीम में तो इंडिया की बात नहीं हुई कि इंडिया फलां जगह जा रहा है कि नहीं।
हम्म,
हाँ, मैं करता हूँ ये बात और वो मैं बात ठीक करता हूँ।
हम्म,
देखें, मैं आपको बताता हूँ, अभी आपकी होली गुजरी तो क्या हो रहा था?
जी।
कल एक वीडियो ऐसी देखी, अगर वो हरकत मुसलमान करें तो वो बहुत बड़ा इशू बनता है, मगर आपके यहाँ भी वही हरकत हो रही है। वहां पे मुसलमानों को आप कहेंगे कि जहादी, एक आदमी है मुसलमान, उसने पीछे अपनी माँ और अपनी बीवी या अपनी माँ और अपनी बहन बाइक पे बिठा रखी और लड़कों ने घेर के उन औरतों के ऊपर सर से लेके पांव तक पानी डाला है, ठीक है? सही है? और जय श्री राम के नारे लगाए हैं, उनको हरास किया प्रॉपर, ये हिंदुओं ने किया।
हाँ जी, डाला हुआ। हुँ,
ठीक है? तो आप मुझे बताएँ कि जब हिंदू ऐसा करें, तो तब तो कोई उन्हें नहीं कहता ना कि तुम जिहादी हो।
हुँ,
मुसलमान ये करते तो आपको पता है कि आपके मेन स्ट्रीम न्यूज़ चैनल्स ने ये काम कर रहे होना था। ठीक है? वो इतनी घटिया वीडियो है देख के लिटरली ऐसा ही लग रहा है कि ये अभी इन्हें मॉब लिंच करेंगे या इन औरतों के कपड़े खींचेंगे या कुछ भी करेंगे।
हुँ, हुँ।
भैया ये ये क्या पाकिस्तान वाली हरकतें नहीं है?
ठीक है सर, इसमें मैं कुछ
मैं तो कहता हूँ ना कि आप और हम एक लोग हैं भाई। आप लोग जो है ना, आप लोगों का नार्सिसिज्म है जो आप ये कहते हो कि हम नहीं हैं। जैसे इंसान जो है ना, वो ये कहता है ना कि बाकी जानवरों से हमारा कोई रिलेशन नहीं है, हालाँकि खुद भी जानवर ही है। आप लोगों का ये हाल है। अभी आपने सात बंदों ने मिलकर स्पेनिश टूरिस्ट का रेप किया, ठीक है? ये वो पाकिस्तान में जब ये होती हैं चीजें तो आ, इंडिया वाले बहुत चीखें, वो देखो पाकिस्तानियों ने ये कर दिया। ओ भाई तुम खुद वो करते हो, ठीक है? तो ये मत कहें कि आप हिंदू पाकिस्तान नहीं है। मेरे ख्याल में तो आप ऑलरेडी हिंदू पाकिस्तान बन चुके हैं। अब आपने बिल्कुल हिंदू जो है ना, जिसको कहते हैं कि क्रेजी पाकिस्तान बनने में थोड़ा टाइम है, और वो भी ज्यादा नहीं है टाइम। अगर इसी लाइन पे चलते रहे, आपकी राइट विंग गवर्नमेंट जिस तरह आई हुई है वही चलता रहा, तो यार आप और हम भाई एक ही जगह पे बैठेंगे और एक ही लड्डू खाएंगे और एक ही गालियां खाएंगे दुनिया से, एक जैसी बात करेंगे, ठीक है? सोच में भी कोई फर्क नहीं है, एक जैसी घटिया बातें पाकिस्तानी और इंडियंस करते हैं, एक जैसी हरकतें करते हैं, हरासमेंट करते हैं, रेप कल्चर आपका भी उतना प्रेवलेंट है जितना हमारा है, ठीक है? ये मजहब का भी फर्क नहीं है भाई। मजहब का मतलब सिर्फ कहने को मजहब का फर्क है, है हम एक हैं। क्यों? क्योंकि हमारा सब कॉन्टिनेंट का खमीर ऐसा है। हम जो है ना, ये सब कॉन्टिनेंट का एक कल्चर है। तो कल्चर ये है कि बच्चा जब पैदा होता है ना, हम उसे उसी वक्त से बुलिंग सिखाना शुरू करते हैं। हम पता क्या सोचते हैं कि फलां गरीब आदमी है, उसने बाइक कैसे ले ली, आओ इसकी अकड़ निकालते हैं, बाइक पे बड़ा पी पी करता फिरता है ना, हम इसकी अकड़ निकालते हैं। वो लड़की ने, हमारे गांव की लड़की ने जीन्स कैसे पहन ली, आओ इसका रेप करते हैं। ये हमें बचपन से सिखाया जाता है कि गरीब के बच्चे ने एक अमीरों वाली हरकत, इसकी जुर्रत कैसे हुई, कर कैसे ली, इसकी अकड़ निकालते हैं। चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो कोई भी हो, हमारी मेंटालिटी, हमारे तुखम में जिसको कहते हैं ना, ये घटिया चीज शामिल है कि हम बुलीज हैं और हम ये समझते हैं कि हमने फलां कमजोर शख्स ने अगर अपनी सीढ़ी से एक जगह ऊपर कदम रखा है तो हमने इसकी बदमाशी निकाल, वो हमने इसको सीधा करना है, इसकी अकड़ निकालनी है हमने। इसने मूछ कैसे रख ली शूदर ने, हमने इसकी मूछ काटनी है।
ठीक है? इसने बाल कैसे रख लिया, हमने इसकी टिंड करनी है। इसने फलां कैसे कर लिया, इसका मुंह काला करना है हमने। ये हमारी मेंटालिटी है भाई। आप में और हम में कोई फर्क नहीं, पाकिस्तानी और इंडियंस में। Literally we are the same people. एक बॉर्डर की लकीर खिंच गई है, कंट्रीज का नाम डिफरेंट हो गया। आप क्या समझते हैं कि पचास साल में तीन हजार साल की जहालत खत्म हो जाती है? I am sorry to say, ऐसा कभी नहीं होता। चलें, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. अच्छा जी, तो जेंजो ने कहा गालिब भाई मैं come sorry for late. जेंजो अब टाइम नहीं है, सिर्फ दस मिनट है, तो मैं एक उस बंदे से बात करूंगा जो देर से बैठा हुआ है और बस उसके बाद मैं एंड करूंगा। हबीबुल्लाह से बात करते हैं। वेलकरी ने कहा can't there be Hinduism without caste discrimination? नहीं हो सकता जी। हिंदुइज्म तो देखें, और ये बात याद रखें कि इसकी मूंछ काटते हैं, इसने बाइक कैसे खरीद ली, इस लड़की ने जीन्स कैसे पहन ली, इसने फलां कैसे कर, ये सब कुछ कास्ट सिस्टम से जाके जुड़ता है। क्योंकि कास्ट सिस्टम ये कहता है कि शूदर जूती नहीं पहन सकता, शूदर मूंछ नहीं रख सकता, शूदर घोड़ी पे नहीं चढ़ सकता। इसने अपनी औकात से बाहर काम कैसे किया, हम इसकी अकड़ निकालेंगे। ये गांव में, शहरों में ये चलता है। ये मत समझेंगे सिर्फ इधर ही चलता है पाकिस्तान में, ये इंडिया में भी चलता है, ये सिंध में चलता है, ये पंजाब में चलता है, ये केपी में चलता है, ये बलोचिस्तान में चलता है, ये हरियाणा में चलता है, ये दिल्ली में चलता है, ये हैदराबाद में चलता है, ये सब जगह चलता है। हम लोगों को, और ये हम बुलीज हैं जो कुत्तों के गैंग्स बना के कोई औरत किसी बाइक पे जा रही है उसको छेड़ते हैं। मैं आपको बताता हूँ, मेरा कुलीग होता था, इतनी को शर्म आती थी मुझे, और मैं इतना वो होता था कि एक दो बार ऐसा हो गया कि उसने मुझे गाड़ी में बिठाया और उसने मुझे ड्रॉप किया किसी जगह। एक लड़की बाइक के ऊपर बैठी जा रही थी, पीछे बैठी हुई, और उसकी चादर हटी हुई थी, उसने उसके पीछे बाइक लगा दी। वो अगला तीस पे बाइक चला रहा है या बीस पे कोरोला जो है ना टू पॉइंट ओ डी चला रहा है। ठीक है, ये ये लेवल है हमारे लोगों का। और मैंने उसे कहा भी यार मैंने जल्दी पहुंचना, नहीं पांच मिनट उसने उस औरत के पीछे चलाई है, वाह वाह क्या लग रही है, पीछे से जुमले अपनी गाड़ी में बैठा बोल रहे हैं।
हम्म,
ये हालात हैं। ठीक है, हबीबुल्लाह क्या हाल है, कैसे हैं आप?
ठीक हूँ सर, आप सुनाए कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ। हाँ जी, क्या बात करेंगे?
आज तो आज तो आपके बाल बहुत प्यारे लग रहे हैं।
अच्छा,
हम्म।
क्या प्यारा लगा आपको?
नहीं वाकई मैं झूठ नहीं बोल रहा, अच्छे लग रहे हैं जो साइडों से बनाए हुए हैं ना आपने।
यार आज मैंने बाल काट दिए ना असल में।
वह, वह, वही तो मैं कह रहा हूँ ना।
ठीक है, अब मैंने कुछ चार साल बाद बाल काट दिए इसलिए।
<laughs> हम्म वही तो मैं गलत तो नहीं था ना फिर?
नहीं नहीं, आपने पॉइंट आउट कर दिया, कई लोग पहले भी पॉइंट आउट करे बैठे थे चैट में, मुझे एक दो नजर पड़ी है।
<laughs> सही है।
हाँ
<clears throat> अच्छा सर, माशाअल्लाह से माह रमज़ान चल रहा है सर और लोगों लोगों की तकलीफ़ें भी बहुत है।
अच्छा। ये जैसी आपकी माशाअल्लाह लगी है ना मुझे लगता है आप रोज़ों से अक्के पड़े हैं बिल्कुल, है ना? <laughs> हुँ।
वही सर। <clears throat> मैं मेरे जो दोस्त हैं वो भी अ, मतलब ऐसे कोड वर्ड्स में मुझ पे मतलब बातें कसते रहते हैं। जब मैं उनके सामने होता तो फिर वो मुझे कह देते हैं।
हाँ।
अ, मतलब मज़ाक-मज़ाक में पता तो चल जाता है ना बंदे को।
हाँ।
<clears throat>
चलें सही है और क्या बात करेंगे आप?
और सर वही बात कर रहा था कि आजकल सर वो उम, फ़ालिज के और अ, हार्ट के मसले भी हो रहे हैं।
अच्छा।
अ, अच्छा सर क्या high blood pressure high blood pressure भी हो जाता है सर?
ज़ाहिर बात है फ्लाई हाई ब्लड प्रेशर आपको पता है कि फ़ालिज तक भी पहुँचा देता है।
बिल्कुल सर।
ये बात याद रखिएगा।
हुँ।
ठीक है?
<clears throat> सही जी।
और कोई बात करेंगे आप? मैं बस बिल्कुल एंड पे हूँ, तो मैं इसलिए लंबी बात नहीं कर रहा। आपने अगर कोई क्वेश्चन करना है तो कर दें क्योंकि मैंने 5 मिनट में एंड करना है बस।
हाँ, बिल नहीं बस क्वेश्चन नहीं करना था वैसे मैं सुन रहा था काफ़ी देर से मैंने कहा कि चलो इंटर हो जाऊँ मैं भी।
चलें सही है फिर ठीक है।
जी।
चलें फिर ठीक है, ओके फिर करेंगे बात।
सही सही है सर, ओके।
ओके, ओके, बाय बाय। चलें दोस्तों एंड करते हैं यहाँ पे, ठीक है? तो जाने से पहले लाइक कर दें। वेलकरी ने कहा agree with your with your GK my question was for the caller. मुझे पता था मगर ज़ाहिर बात है आंसर एक्सप्लेन करना मैंने ही एक्सप्लेन करना था ना, ठीक है? तो वेलकरी बहुत शुक्रिया आपकी सुपर चैट के लिए। जेंजो ने कहा I have two questions about Christian fasting. जेंजो आप सैटरडे को आएँ, आप जिस टाइम भी आएंगे मैं आपको ले लूंगा, ठीक है? तो आप सैटरडे को ज़रूर आएँ, तो मैं आपसे सैटरडे को इस बारे में बात करूंगा। अभी मुझे घर से निकलना है तो मैं ज़्यादा लंबी बात नहीं कर सकता। अब ठीक है, इसको यहाँ पे एंड करते हैं, ठीक है? सब दोस्तों का शुक्रिया जिन्होंने देखा। कुछ दोस्त रह गए हैं, ताज हैं एक रह गए, जॉन जैक्सन है, मुन्ना भाई, हबीबुल्ला, पीसफुल ह्यूमनिस्ट और जेंजो। तो मुझे लगता है पीसफुल ह्यूमनिस्ट इनमें से कोई शायद नए आए हैं, बाकी सब लोगों से मेरी पिछली दो तीन स्ट्रीम्स में बारी बारी बात हुई है। तो मैं आपसे सैटरडे को फिर लाजमी बात करूंगा, आप ज़रूर आएँ, ठीक है? अपने क्वेश्चंस क्लियरली लेके आएँ तो मैं आपसे ज़रूर बात करूंगा। तो जाने से पहले लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। इसके साथ साथ आप इस चैनल को Patreon पे सपोर्ट कर सकते हैं, पेपाल पे सपोर्ट कर सकते हैं, आप बाय मी अ कॉफ़ी के थ्रू इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तीनों की जो लिंक है वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, ठीक है? उस पर क्लिक करें, जाएं, देखें कि आप किस तरह से सपोर्ट कर सकते हैं, किस कितनी आप लोगों की सपोर्ट जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है इस चैनल के लिए। इसके साथ साथ शेयर कर दें इसे सोशल मीडिया पे। स्ट्रीम छोटी है, इतनी को लंबी भी नहीं है, दो घंटे पचपन मिनट पे हम इसे एंड कर रहे हैं, ठीक है? तो आप लोग इसे ज़रूर सोशल मीडिया पे शेयर करें ताकि और लोग भी देखें। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगा सैटरडे को, ठीक है? तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। गुड नाइट मेरी तरफ से।